हेलो स्टुदेंट्स, मैसेल्फ योगेंद्र भगडिया, टीम बोटनी, CLC सिकर बचो स्वागत है आपका दंगल एपिसोड के अंदर I hope आपका पेपर बहुत अच्छा गया होगा और आपने मेग्जिमम क्यूस्टिन जो है वो राइट की होंगे अब अगर जो भी क्यूस्टिन रोंग रहा है तो अभी भी अपने पास बचो टाइम है उसको अपन अच्छे से राइट कर सके पेपर जो अपना है वो पूरा NCIT बेस्ट है और न्यू पेटरन बेस्ट है इसके लिए अपने यहां पर वन बाइ वन कर के एक क्यूस्टिन जो है वो टील करते है तो स्टार गरते है बचो अपन किश्टिन नंबर 151 यहां पर कुछ स्टेटमेंट्स दे रखे हैं और वो स्टेटमेंट्स कया कै वो अपन देख लेते हैं keys is taxonomical ad used for identification of plant and animals is called the lead, third number statement, keys are generally anatically in nature, ठीक है, वर्गी की सादन जिसका उप्योग पोदोव प्राणियों की पहचान में किया जाता है, कुझी वीप्रियाई लक्षणों के आधार पर नहीं होती है, कुझी में प्रते कथन मार्ग दर्शन का कारिय करता है, कुझी सामनेत विशलेशन आत्मक प राइट है, तो NCIT के अंदर जो है, वो क्लिरली मेंशन कर रखा है, कि जो की होती है, वो टेक्सोनॉमिकल एड है, जिसका उप्योग अपन प्लांट और एनिमल्स के आइडेंटिफिकेशन के लिए लेते हैं, तो ये राइट स्टेटमेंट हो गया, सेकिंड स्टेटमेंट ह की are not based on, देको not based on है यहां पर, बड़ ऐसा नहीं होता है, ये based होती है कि इस पर contrasting character पर क्या होती है, best होती है, तो ये statement अपना क्या हो गया, wrong हो गया, each statement in key is called a lead, सही बात है, जो भी statement होता है, अगर आपन कहें जैसे कोई organism है, उसके अंदर similarities और dissimilities है, तो जो similarities होगी, उस को अपना अलग divide कर देंगे, और similarities के basis पर अपना इसको आगे carry forward करेंगे, तो ये statement भी आपके क्या हो जाएगा, right हो जाएगा, next है, keys are generally analytically in nature, विशलेशन आपमक जो है, वो आपके key होती है, जिसी के आधार पर अपन जो taxon जो होता है, उसमें अपना अलग अलग जो है, organism को या categorize करते हैं, तो ये भी statement क्या हो जाएगा, right हो जाएगा, तो यहाँ पर ये पुछा है, true statement पुछा गया है, तो 1, 2, 3, तो यहाँ पर अपना answer जो जाएगा, वो answer चला जाएगा, second option क्या हो जाएगा, right हो जाएगा, ठीक है, next अपन बढ़ते हैं, फिर आगे, जो next question है, आर्की bacteria present in which habitat, ठीक है, आर्की bacteria या आदे जिवानु जो है, वो किस आवास में पाया जाता है, तो यहाँ पर कुछ option दे रखे हैं, NCRT based है, ठीक है, extreme salty area, marshy area, cool spring area, तो NCRT के अंदर जो है, वो clearly mention कर रखा है, कि जो आर्की bacteria होते हैं, वो extreme salty area में, या hellophiles होते हैं, इसके मार्शी area के अंदर जो है, वो present होते हैं, मिथेनोजन्स वगेरा, but cool spring area में present नहीं होते हैं, वो किसमें present होते हैं, hot spring area के अंदर जो होते हैं, तो यहाँ पर अपना third option जो है, वो wrong हो जाएगा, और first or second right हो जाएगा, इसका मतलब अपना answer जाएगा, वो जाएगा, fourth option क्या हो right हो जाएगा, clear है यहाँ पर, next अपन, बढ़ते हैं आगे, ठीक है, next अपन, देखते हैं यहाँ पर, next is, यहाँ पर कुछ statement दे रखे हैं, coprophilus mycelium is accepted, asexual spore are conidia, sexual spore is endogenous, many members are used as edible, शलब रागी, कवक जाल, एपटी है, ए लेंगिक भी जानू, कौन इडिया, लेंगिक भी जानू, अंतरजाद, बहुत से सदश्य, खाने योगी, अब यह पुछा गया है, कि इसके अंदर, asco mycities से related, कौन कौन से statement जो है, वो देखने को मिल दे अपने को, तो NCRT के अंद है, जो coprophyllis है, है ना, शलब रागी, वो asco mycities के अंदर है, बहुत यह cow dunk पे जो है, वो अच्छे से growth कर सकते हैं, mycelium is accepted, है ना, तो जो mycelium होता है, वो कैसा structure होता है, इसके अंदर अगर आपने बात करें, accepted नहीं होता है, student, यह कैसा होता है, accepted होता है, तो यह wrong हो गया, asex sexual spore are conidia, तो conidia जो होता है, वो इस तरीके से, अगर यह इसका जैसे mycelium structure है, ठीक है, यह mycelium structure हो गया, तो इस पे आपके एक क्या बनेगी, outer growth structure का क्या हो जाएगा, formation हो जाएगा, और यह इसके चारों तरफ क्या बन जाएगी, hard coating, जो इसको unfavorable condition से क्या करेगी, protect करेगी, तो यह भी सही बात है, sexual spore is endogenous, यहाँ पे जो है, क्या बनते है, asco spore का क्या होता है, formation होता है, ascomycetis के अंदर, तो यह भी सही बात है, ठीक है, इसके अलावा, many members are used as edible, तो इस में morals and truffles जो होते हैं, वो edible जो होते हैं, वो fungi के रूप में जो है, वो use होते हैं, तो यहाँ पे 1, 2, 3 and 4 जो है, वो आपके क्या होंगे, ascomycetis से related है, तो अगर अपनी यहाँ पे टिक करें, तो एक हो गया, second number हो गया, third number हो गया, fourth number हो गया, इसका मलब, अपना जो answer है, वो answer जाएगा, कुन सा, third option क्या हो जाएगा, right हो जाएगा, ठीक है, next अपन बढ़ते हैं, ठीक है, next देखते हैं अपन, यहाँ पे, एक सो चोवन नमबर, यहाँ पे कुछ एग्जाम्पल्स दे रखे हैं, लाइकेन्स, वाइरस, वाइरियोड, प्रियोन, बैक्टिरियोफेज, बैक्टिरिया, हाना, लाइकेन है, विशानू है, वाइरियोड है, प्रियोन है, है, जो रह विटेकर का जो क्लासिफिकेशन है, उसमें कौन सा, नहीं है, तो रह विटेकर का जो फाइव क्लासिफिकेशन, उसमें क्लियर ली दे रखे है, लाइकेन, नहीं होंगे, वाइरस, नहीं होंगे, वाइरियोड भी नहीं होंगे, प्रियोन भी नहीं होंगे, बैक हो जाएगा इसके regarding में आरेच विटेकर का जो फाइफ इंगडम है उसके अंदर क्या consider नहीं हो रहा है clear है यहां पर next अपन बढ़ते हैं ठीक है next अपन 155 की बात करें kelp and sargassum filamentous belong to kelp और sargassum जो है वो किस से सम्बन दिते हैं तो clearly NCRT के अंदर जो है वो mention कर रखा है कि यह किस से सम्बन दिते है brown algae या phyophysis से या जो भूरे शेवाल है उससे सम्बन दिते है तो यह answer क्या चला जाएगा third option क्या हो जाएगा right हो जाएगा clear है यहां पर next बढ़ते है NCRT based statement है सारे के सारे ठीक है next अपन देखते हैं यहां पर 156 इन bryophytes the sex organ are male sex organ और female sex organ को क्या बोलते है तो जो bryophytes होते हैं student वो क्या होते हैं आपके multi cellular organism होते हैं और इनके अंदर जो है वो male sex organ होता है enthidium और female sex organ होता है वो क्या होता है archegonium क्या होगा enthidium and archegonium हो जाएगा और enthidium के अंदर क्या बनेंगे anthrozoid का formation होगा या pumnu का निर्वान होगा और archegonium के अंदर आपके क्या बनेगा अंड कोश का या egg cell का क्या होगा formation हो जाएगा तो यहां पर अपना answer जो जाएगा वो क्या चला जाएगा second option क्या हो जाएगा right हो जाएगा next अपन देखते हैं ठीक है next है 157 number many algae have haplontic life cycle except मुखे ते शेवाल एगुनित जीवन चक्र परदर्शित करते हैं केवल देखो जो algae होते हैं वो no doubt haploid body होती है उसमें N body होती है है ना एगुनित होते हैं तो most of जितने भी algae है वो सारे के सारे haploid होंगे बट कई ऐसे अफवाद सुरूप है जिनके अंदर life cycle जो है वो haploidiplontic type की होगी वो एगुनित परकार का PDA content जो है वो देखने को मिलेगा ठीक है तो यहाँ पर ectocarpus NCIT के अंदर दे रखा है statement ectocarpus होगा spirogyra नहीं होगा polysiphonia होगा तो इसका मतलब यहाँ पर दोनों ही होगी first और third यहाँ पर अपना option क्या हो जाएगा fourth option क्या हो जाएगा right हो जाएगा next अपन यहाँ पर बढ़ते हैं ठीक है ठीक है बच्चो अपन आगे बढ़ते हैं अब next question पर 108 number match column first and column second match column 1 second match column first and second यहाँ भी अपने को जो है वो कुछ examples दे रखें और उनके जो है वो modification दे रखें ठीक है देखो underground stem underground stem जो है वो potato के अंदर आएगा stem tendril stem tendril किस के अंदरा जाएगा cucumber के अंदरा जाएगा stem thorn किस के अंदरा जाएगा citrus के अंदरा जाएगा flattened stem flattened stem किस के अंदरा जाएगा open shear के अंदरा जाएगा और flashy cylindrical stem किस के अंदरा जाएगा u4BI के अंदरा जाएगा तो यहाँ भी अपने को direct examples दे रखें और उनका modification जो है अपने को पता होना चाहिए तो अपन जो है इसका answer यहाँ पर क्या match कर जाएगा तो first option क्या करेगा इसमें match कर जाएगा तो यहाँ पर अपना answer कर जाएगा first option right हो जाएगा next अपन देखते हैं यहाँ पर ठीक है 159 select the mismatch pair of following nimd में से ऐ सुमेलित यूगम का चुनाव कीजिए ठीक है यहाँ पर दे रखा है NCIT के अंदर clearly mention कर रखा है कि जो marginal placentation है वो P के अंदर present होता है सही बात है exile placentation जो है वो mustard के अंदर present नहीं होता है तो यह अपना wrong हो गया अगर आप दो को छोड़ना चाओ तो छोड़ सकते हैं क्योंकि एक यह option जो है वो आपके क्या होगा गलत होगा ठीक है यह सही है और यह भी सही है बट यह वाला जो है वो statement आपके क्या हो जाएगा 159 का आपके क्या हो जाएगा wrong हो जाएगा यहाँ पर अपना answer क्या जाएगा second statement क्या हो जाएगा मिला mismatch pair के respect में ठीक है अब next अपन बढ़ते हैं 160 के अंदर देखते हैं अब देखो represent symbol hypogynus, epipetalus actinomorphic, bisexual condition अधो जायांगिता दल लगने, तरिज्य सम्मीत द्विलिंगी अवस्था को परदर्शित करने के लिए क्या symbol यूज लेते हैं तो hypogynus, या अधो जायांगिता उसमें अपन क्या बोलते हैं कि जो gynoceum होता है उस gynoceum की जो position है है ना, जो pistol है या जो carpel है, या जो अंडप है उसकी जो position है वो क्या होती है, superior ovary होती है, इस के अंदर, क्या होती है भई superior क्या होगी ovary, क्या होगी भई, superior ovary तो इसका symbol क्या जाएगा ये वाला चला जाएगा अब epipetalus, जो दे रहा है petals, जो corolla होता है उसका single unit होता है, petal या dal होता है, वो endosium के साथ में जुड़ा हुआ है, इस condition को क्या बोलते हैं, epipetalus बोलते है actinomorphic का मतलब क्या होता है कि अगर अपन flower को cut करें तो वो two parts के अंदर any plane से cut करें, तो two parts के अंदर क्या हो जाएगा, वो divided हो जाएगा तो उस condition को क्या बोलते है, actinomorphic और last जो condition होती हो, कौन सी होती है bisexual condition कौन सी होगी, bisexual condition तो bisexual condition के लिए अपने पास में जो symbol आएगा, वो कौन सा आजाएगा यह आजाएगा, तो यहाँ पर जो है, इसमें अगर अगर आपन देखें तो यह fulfill हो रही है, यह वाला भी हो रही हो रही है यह वाला भी हो रही है, अब आप इसको अगर check करो और तीन को छोड़ना जाओ, तो छोड़ सकते हो यहाँ पर देखो, इससे match नहीं कर रहा इसके अंदर जो है, वो आपके यह से match नहीं कर रहा, इसके अंदर जो है, यह match नहीं कर रहा, तो इसका मतलब अपना answer जो जाएगा, वो क्या चला जाएगा फास्ट ऑप्शन क्या हो जाएगा, राइट हो जाएगा ठीक है, आई वाज समझे, नेक्स्ट अपन बढ़ते हैं 161 के अंदर, एपिकल मेरिस्टेम आर प्रेजेंट एर्दा, शीर्श्विब जो तक पाया जाता है, ठीक है ना, तो इसको अगर आपन कहें, जैसे यहां पर मेरिस्टेम टिश्व है और यहां पर भी आपके क्या है, मेरिस्टेम टिश्व है तो इसको आपन क्या बोलते हैं, शूट टिप ठीक है, और इसको क्या बोलेंगे आपन, रूट टिप क्या बोलेंगे root tip और shoot tip बोलेंगे तो यह tip of root के अंदर present होगा tip of shoot के अंदर present होगा और lateral side of shoot यह नहीं होगा क्यों नहीं होगा प्योंकि lateral side में आपके कौन सा marriage time होता है lateral marriage time होता है कौन सा होता है lateral marriage time होता है लिए इसका जो answer है वो क्या चला जाएगा fourth option क्या हो जाएगा right हो जाएगा इसके अंदर आई के बास समझ में fourth option हो जाएगा one sixty one का next अपन देखते हैं one sixty two early wood is formed in plant during paadpo में agra daru का निर्मान होता है देखो NCRT के अंदर जो है वो clearly दे रखा है कि दो season यहाँ पे NCRT के अंदर mention कर रखें springwood और spring season यह winter season ठीक है ना तो जो spring season होता है उसके अंदर no doubt है जो xylem होता है और उस xylem के अंदर specially जो vessels होती है उसके अंदर आपको क्या देखने को मिलेगा जैसे यह vessels है ठीक है ना इस vessels की जो lumen होती है वो आपके क्या होती है broad होती है यह जैसे lumen होगे इसकी तो यह है इसका क्या lumen ठीक है यह broad होगी किस season में spring season में तो spring season में आपके कौन सी wood बनेगी early wood बनेगी बट अगर अगर अपन winter season की बात करें ठीक है तो उसके अंदर आपके क्या होता है metabolically क्या होता है slow हो जाता है और वहाँ पे उसका जो lumen जो होता है वो narrow हो जाता है क्योंकि यहाँ पे deposition आपके क्या होता है ज्यादा हो जाता है तो यहाँ पे winter season के अंदर late wood बनती है बट spring season के अंदर आपके क्या बनती है, earlywood का क्या होता है, formation होता है, तो यहाँ पे जो answer जाएगा, इसके respect में, first option क्या हो जाएगा, right हो जाएगा, ठीक है, आईए क्या बस समझें, next अपन, बढ़ते हैं, ठीक है, next अपन, 163, middle lemela is, मद्य पटली का है, ठीक है न, middle lemela is, या, मद्य पटली का, जो है, वो क्या है, इसमें अपन देखते हैं, plasma membrane covering the two cells together, कोशिका जिली, जो दो कोशिकाओं को आवर्थित करती है, पहला option, a layer between two neighbor cells, एक परज जो दो आस-पास की कोशिकाओं के मद्य उपस्तित होती है, तीसरा option, a poroplasm membrane of cell, कोशिका जिली में उपस्तित छिद्र, चोथा option, a cell wall between two adjacent cells, एक कोशिका बित्ती, जो दो समिपस्त कोशिका में मद्य पाई जाती है, जैको यहाँ पे, clearly, जो है, वो NCRT में दे भी रखा है, कि जैसे ये दो plant cell है, ठीक है, ये क्या हो गई आपके, दो plant cell हो गई, इसके अंदर, ये वाला, जो हो वेक्यूल वाला पार्ट हो गया, और इसके अंदर की तरफ, ये cell membrane हो गया, ठीक है, और ये हो गया बाहर की तरफ, cell wall हो गया, इसके अंदर, ठीक है, यह हो गया आपके क्या cell wall और यह हो गया cell membrane ठीक है अब इनके अंदर क्या होता है कि एक cementing like structure का क्या होता है formation होता है जिसको अपन क्या बोलते हैं middle lamela बोलते है और इसके अंदर calcium और magnesium pectate पाया जाता है और calcium pectate जो होता है वो high amount में होता है compare to magnesium pectate के clear है यहाँ पर तो यह एक जो layer होती है जो two neighbor cells के बीच में क्या होती है present होती है तो इसलिए यहाँ पर option जो होगा second हो जाएगा ठीक है तो right answer क्या हो जाएगा second option हो जाएगा next अपन बढ़ते हैं यहाँ पर 164 में in prokaryotic cell ribosome subunities तो prokaryotic cell के अंदर अपन जानते है जो ribosome होता है वो 70s type का होता है और इसके अंदर जो है वो small unit होती है 30s और यह large unit होती है कौन सी 40s और 50s होती है 30s और 50s होती है तो यहाँ पर option क्या चला जाएगा third option चला जाएगा ठीक है next अपन बढ़ते हैं 165 के अंदर ठीक है the nucleus is separated from surrounding cytoplasm by a nuclear membrane which is केंद्रकोष का दर्वे से केंद्रक जिली द्वारा प्रतक रहता है जो है हाना तो यहाँ पर अगर अपन देखें तो जैसे अगर अपन यहाँ पर एक cell को draw करें और यहाँ पर अगर अपन देखें एक second यह तो हो गई cell और यह हो गई इसकी इस तरीके से अपन समझने के लिए draw कर लेते हैं यहाँ पर तो इस तरीके से यह nucleus हो गया तो यह तो हो गई इसकी nuclear membrane हा ना और यह content जो है वो सारा का सारा क्या हो गया cytoplasm है तो cytoplasm और nuclear plasma को differentiate करने के लिए nuclear membrane होती है और इसमें दो layers होती है outer layer और inner layer होती है और साथ इसाथ इनके अंदर pore होते हैं और pore के अंदर आपके क्या होता है exchange होता है किसका protein का और RNA का क्या होता है exchange होता है तो जो differentiate करने के लिए या separate करने के लिए जो structure होती है nuclear membrane हो कैसी होती है double layer with pore होती है तो यहाँ पे second option आजाएगा right हो जाएगा 165 के respect में जो है वो आपके second option क्या हो जाएगा right हो जाएगा ठीक है next अपन बढ़ते है 166 की तरफ series of changes in which cell duplicate its genome and synthesis the other constitute and divided into two daughter cells गटलाओं का वहकरम जिसमें कोशका अपने genome का द्विगुणन अन्य संगटओं का संसलेशन दो पुतरी कोशका उमें विभाजित हो जाती है ठीक है उसको अपन क्या बोलते हैं तो NCRT में जो है वो clearly mention कर रखा है इस event को अपन क्या बोलते हैं cell cycle बोलते हैं कैसे कि जैसे ये एक cell है इस cell के अंदर जो है वो ही nucleus हो गया और यहाँ पे इसका genetic material हो गया अब जब cell cycle चलेगा तो उसमें interface भी होगा cytokine app जो है M phase भी होगा ठीक है तो interface के अंदर G1 phase S phase, G2 phase होगा वहाँ पे DNA का duplication होगा cell organelle का duplication होगा other activities भी होगी ठीक है और cell cycle में जो है वो आपके complete आ गया M phase की बात करें तो उसमें karyokinesis और cytokinesis भी है है ना यह सब पता अपने को अच्छे से nucleoplasm content जो है DNA duplicate होगा cytoplasm content भी क्या होगा increase होगा cell organelle का number भी क्या होगा increase हो जाएगा और finally जो है एक cell जो है वो आपके 2 cell के अंदर क्या हो जाएगी क्या हो जाएगी भई divided हो जाएगी इस तरीके से 2 daughter cell के अंदर क्या हो जाएगी तो यह सारा event जो है किस में देखने को मिलेगा cell cycle के अंदर जो है वो देखने को मिलेगा इसलिए यहाँ पर जो answer है वो आपके क्या जाएगा second option जो है वो आपके क्या हो जाएगा right हो जाएगा clear है यहाँ पर ठीक है next बढ़ते हैं अपन 167 formation of new cell wall in plant by which method पादपो पे नई कोशी का भित्ती का निर्मान किस विधी द्वारा होता है तो clearly अपने को पता है कि plants के अंदर जो cell wall formation of new cell wall in plant by which method ठीक है cytokinesis process होगा ठीक है और cytokinesis process के अंदर अपने को पता है कि यहाँ पर क्या होगा cell plate का क्या होगा हो गया इसके अंदर है ना दो nucleus हो गए और यह इसका आपके क्या हो गया cell wall बाहर की तरफ ठीक है और यह इसके अंदर क्या बनेंगे इस तरीके से vesicles like structure का क्या होगा formation होगा और इनका जो direction होगा वो direction कौन सा होगा अंदर से बाहर की तरफ होगा centrifugal है ना मैनर के अंदर होगा तो plants के अंदर जो cell wall का formation होता है cell plate के तरफ होता है और animals के अंदर किस में होता है cell for row method के अंदर होता है तो इसका right answer जो है वो आपकी कहा जाएगा first option आ जाएगा देखो यह NCRT के अंदर जो है वो आपके clearly mention कर रखा है है की नहीं है यह वो cell plate उसमें क्या होगा आपके fragments बनेंगे और यह fragment जो है वो आपके center से peripheral चलेंगी और ultimately cell wall, middle lamella का क्या कर दिया जाएगा formation कर दिया जाएगा तो इसका answer क्या जाएगा first option right हो जाएगा ठीक है आगे बढ़ते हैं अपन 168 की तरफ ठीक है which is not the purpose of transpiration ठीक है वास्पो सर्जन का निम्न में से कौन सा उदेश्य नहीं है ठीक है NCRT के अंदर दे रखे हैं कुछ statement दे रखे हैं क्या transpiration का उदेश्य cool leaf surface करना नहीं है yes है पैंड सतर को ठंडा रखना temperature को ये down करता है दूसरा maintenance, shape and structure of plant हाँ ये भी होता है क्यों होता है क्योंकि एक term अपन पढ़ते हैं turgidity, sfitita ठीक है तो वो sfitita भी जो है वो transpiration का ही जो है वो part है कैसे कि water loss होगा तो new water आएगा root के थूँ soil के थूँ जो है वो absorb किया जाएगा root absorb करेगी और वो जैसे transfer होगा cells के अंदर तो turgidity जो है वहाँ पे देखने को मिलेगा all over जो cell है जो plant है plant का जो shape है जो structure है वो आपके देखने को मिलेगा उसके अंदर supply water for photosynthesis yes water loss होगा तो new water absorb होगा again और वो leaf में जाएगा xylem tissue के थूँ और वहाँ पे जो है वो leaf के अंदर आपके क्या होगा photosynthesis होगा help in translocation of sugar from source to sink यह नहीं होगा यह basically transpiration के थूँ नहीं होता है यह phloem tissue के थूँ होता है जब आप photosynthesis देखते हैं उसमें food बनता है sugar बनता है तो वो शुक्रोज disaccharide form के अंदर जो है वो आपके क्या होता है phloem से जो है root की तरफ यह leaf से जो है वो root की तरफ क्या कर दिया जाता है transfer कर दिया जाता है या source to sink जो है वो transfer कर दिया जाता है तो इसलिए इसका answer जो है वो आपके क्या हो जाएगा fourth option क्या हो जाएगा आपके right हो जाएगा clear है यहाँ पे next अपन बढ़ते 169 की तरफ बढ़ते a special type which occur when water is absorbed by solid colloidal causing them to the increase in volume is called एक vicious प्रकार जिसमे thos colloidal द्वारा पानी को अवशोशित किये जाने पर इसके आयतन में व्रद्धी होती है क्या कहलाता है ठीक है NCRT के अंदर clearly mention कर रखा है ठीक है इस process को अपन क्या बोलते हैं बई imbibition क्या बोलेंगे imbibition है ना क्या बोलेंगे imbibition osmosis नहीं होगा imbibition no doubt एक type है किसका diffusion का ही type है बट इसको अपन imbibition osmosis consider नहीं करेंगे translocation नहीं होगा transpiration नहीं होगा imbibition हो जाएगा इसका मतलब इसका option क्या जाएगा third option देखो paper जो है उसका main जो मकसद है जो उदेश्य है जो motive है वो आपके ये है कि आप इस time के अंदर जो है अब जो exam होने वाला उससे पहले आप पूरा का पूरा जो है वो syllabus summarize करो और सबसे बड़ी बात NCRT based जो है वो आपके summarize करो क्योंकि NCRT based पूरा paper जो है वो frame किया गया है और new neat pattern को देखते विए जो है वो पूरा paper फिर उसके बाद में अपन आगे बढ़ते हैं कौन सा 170 ठीक है अब देखो यहाँ पर दे रखा है essential elements perform many function which include अनिवार ये तत्व विभिन्य कारिये करते हैं जो निम्न है देखो permeability of cell membrane yes ये करते हैं कोश्का जिल्ली की पारगम्मेता को बनाई रखते हैं वाई mineral nutrition वाला जो chapter है उसके अंदर clearly mention कर रखा है जो macro nutrients है जो micro nutrients है ठीक है ना और उनमें essential elements जो है वो ये function करेंगे तो वो permeability of cell membrane maintain करके रखेंगे maintenance of osmotic concentration of cell sap no doubt इसके अंदर भी ये होगा कि जो essential elements है वो osmotic concentration को क्या करके रखते हैं maintain करके रखते हैं तीसरा buffering action तो buffering action भी आपके show करते हैं जिससे all over pH जो होता है cytoplasm का या all over cell का जो है वो maintain रहता है चोथा act as a major constitute of micro molecules and coenzyme देखो micro molecules नहीं होते हैं ये होते हैं macro molecules जो होते हैं उनके जो है वो part होते हैं लगू अनू तता सैं जैं के मुख्य संगतन तो लगू अनू नहीं होंगे व्रहद अनू होंगे तो ये statement अपना क्या चला जाएगा wrong हो जाएगा तो how many statement is true तो first, second or third तो यहाँ पे अगर अपन 170 के अंदर अगर देखें तो यहाँ पे अपना answer जो है वो क्या जाएगा second option क्या हो जाएगा right हो जाएगा तीन statement अपने क्या है right है ठीक है next बढ़ते हैं अपन next बढ़ते हैं 172 के अंदर biosynthesis phase of photosynthesis is formed of परकास संसलेशन की जेव संसलेशन चरण में बनता है हना तो यहाँ पे जो biosynthesis की बात हो रही है वो बात हो रही है किसकी dark reaction की NCRT के अंदर dark reaction को बोला गया है biosynthesis phase बोला गया है ठीक है तो यह अपने अच्छे से जानते है chloroplast के अंदर light reaction भी होती है और dark reaction भी होती है ठीक है light reaction जो है वो light पे dependent होती है directly और dark reaction जो होती है वो light पे indirectly का होती है dependent होती है सही बात है light reaction के अंदर जो है वो energy product बनते ATP और NADPS2 का formation होता है और वो ही ATP और NADPS2 जो है वो dark reaction के अंदर क्या होते है use किये जाते है और उसके थूद जो है वो आपके क्या बनता है student sugar का क्या होता है formation होता है तो यहाँ पर answer जो है वो क्या जाएगा second option चला जाएगा lipid नहीं होगा protein नहीं होगा fat भी नहीं होगा dark reaction के अंदर क्या बनेगा sugar का क्या हो जाएगा formation हो जाएगा तो यहाँ पे 122 के अंदर जो है वो आपके क्या होगा second option क्या हो जाएगा right हो जाएगा next अपन बढ़ते हैं और 172 के अंदर ठीक है अब देखो if a chemical process is affected by more than one factor then its rate will be determined by यदि कोई रासाइनिक परक्रिया एक से अधिक कार को द्वारा परभावित होती है तो दर का निधान होता है तो एक limiting factor जो है photosynthesis का जो chapter है उसके अंदर last में दे रखा है black man limiting factor ठीक है ना और उसमें clearly यह बोला गया है कि अगर कोई reaction है और उसमें एक से ज़्यादा factor काम कर रहे हैं तो उसमें से अगर एक जो factor कम हो जाता है तो वो all or पूरी reaction को क्या कर सकता है effect कर सकता है अगर उसकी value जो है वो minimum हो जाती है close to its minimum value अगर उसकी जो value है वो minimum हो जाती है जो normal range है उस normal range से क्या हो जाए minimum हो जाए तो वो all or reaction को क्या कर सकता है effect कर सकता है तो closely related factor नहीं होगा factor which is close to its minimum minimal value तो अगर आप इसको tick करके आगे बढ़ना चाहो तो बढ़ सकते हो क्योंकि यहीं पर अपना answer आ गया और NCIT के अंदर जो हो clearly statement mention कर रखा है फिर भी अपन देख लेते हैं factors which is close to its maximum value नहीं होगा factors which is close to its जाएगा second option क्या हो जाएगा right हो जाएगा तो 172 के अंदर अगर अगर अपन देखें तो second option अपना क्या होगा right हो जाएगा ठीक है next बढ़ते हैं अपन next question की तरफ 133 bulbil is a structure of asexual reproduction bulbil sorry एक second हाँ bulbil is a structure of asexual reproduction which found in analogic journal में पत्र प्रकली का सरचना पाई जाती है देखो NCRT के अंदर clearly mention कर रखा है डाइग्राम भी दे रखा है और वो डाइग्राम आपको पता होना चाहिए क्योंकि अब ये जो टाइम है इसमें तो आप फटा फट जो है वो रिकॉल कर सकते हो रिकॉल करना भी चाहिए और आपको जो है वो सारे याद है examples याद है modification के नाम भी आपको पता है तो इसका answer potato होगा क्या नहीं होगा क्योंकि potato जो होता है वो underground stamp होता है tuber again होगा क्या yes again होगा इसके अंदर ginger होगा क्या नहीं होगा यह भी आपके क्या है modified stamp है और underground stamp है water high synth offset होगा तो यह भी नहीं होगा तो bulbil के respect में आपके क्या चला जाएगा option section option हो जायए गा रैइट गो जाएगा तो यहां पे second option क्या हो जाएगा भई राइट हो जाएगा इसके अंदर हाना तो 173 के अंदर अगर अपन देखें तो second option अपना क्या होगा राइट हो जाएगा ठीक है next अपन देखते हैं 174 की बात करते हैं number of seeds is equal to the beach की संख्या समान होती है तो NCRT के अंदर clearly mention कर रखा है कि after fertilization, initiation के पस्चाप जो बीजांड होते हैं है ना जो ovule होते हैं वो seed के अंदर या beach के अंदर क्या हो जाते हैं परिवर्थिते हो जाते हैं तो number of seeds is equal to number of ovule सही बात है और देख लेते हैं number of stamen नहीं होगा both first and second ये भी नहीं होगा number of pistil ये भी नहीं होगा तो अपना answer, ncrt statement के according क्या जाएगा first option क्या हो जाएगा student right हो जाएगा तो 174 का अपना first option right रहेगा clearly दे रखा है देखो निशेचन के पस्चाप बीजांड बीज में परिवर्थित हो जाता है और अंडा शे ओविरी जो होता है वो फल के अंदर क्या हो जाता है परिवर्थित हो जाता है ठीक है तो अपन आगे बढ़ते हैं 104 का first अपन ने option कर दिया है ठीक है आगे बढ़े चलो 175 की बात करें 170 in amorphophallus and yucca the mouth lay egg into the amorphophallus और yucca में शलब द्वारा अंडे दिये जाते हैं हना तो NCRT के अंदर clearly mention कर रखा है कि जो amorphophallus है जिसका flower अप्रोक्स जो है वो 6 फिट तक का देखने को मिलता है हना और yucca दोनों के अंदर जो मोत जो होते हैं जो कीडे जो होते हैं शलब जो होते हैं हना वो अपने अंडे जो है जो एग जो है वो किस के अंदर देते हैं ओवेरी के अंदर देते हैं और ओवेरी में जैसे आपके अगर अपन बात करें ठीक है ओवेरी में अगर अपन देखें तो यहाँ पे क्या होगा locule of ovary on stigma into the fruit wall in style तो यहाँ पे अपना option क्या जाएगा first option क्या हो जाएगा right हो जाएगा अंडा शेक के कोस्टक में कैसे किस तरीके से देख लो इदर एक बार ठीक है जैसे यह आपके pistil हो गया है या कारपल हो गया इसके अंदर तो यहाँ पे क्या किया जाएंगे यह मोथ आएंगे flower के अंदर थोड़ा जाएंगे deeply और यहाँ पे छेद बना देंगे और छेद बना करके क्या करेंगे साथ यह साथ आपके क्या करेंगे यह यहाँ पे क्या करेंगे अपने अंडे देंगे ठीक है और इनको क्या benefit मिलेगा pollination के point of view से क्या मिलेगा benefit मिलेगा इसके अंदर ठीक है तो यहाँ पे अपन locule of ovary तो first option अपना क्या हो जाएगा right हो जाएगा 175 के अंदर अपना जो option जाएगा वो option क्या होगा 175 के अंदर first option अपना क्या हो जाएगा right हो जाएगा नेक्स्ट अपन बढ़ते हैं इसके अंदर चलो आगे बढ़ते हैं 176 सोमा क्लोनल अप्टेंट भाई सोमा क्लोनल प्राप्त किया जाता है ठीक है जो प्लांट ब्रीडिंग वाला जो चेप्टर एंस यार्टे के अंदर उसमें सोमा क्लोनल का मीनिंग क्या होता है सोमा क्लोनल का मीनिंग होता है कि जैसे यह एक सैल है इस सैल के अंदर कंटिनियूसली डिवीजन हो रहा है और डिवीजन होकर कि आपके क्या बन रही है सैल्स बन रही है हाना सैल्स जो है वो आपके बन रही है यहापर एक सेकेंड जैसे य से나라 है इसके अंदर continuous division हो रहा है, division होकर क्या बन रहा है पूसेज्य काई कहा पूसेज्य का क्या हो रहा है formation हो रहा है और यहीं tissue आगे चल करके जो है वह है embryo like structure का formation और अपने यह क्या सकते हैं किसका formation कर रहा है plant का formation कर रहा है पादब का क्या कर रहा है निर्मान कर रहा है यह मना तो plant का निर्मान हो गया तो soma मतलब somatic cell काई कोशिका और clone जैसी clone का मतलब क्या होता है जो आनुवांची की और आकारी की रूप से अपने प्र्यतक के क्या हो समान हो, genetically or morphology क्या हो, similar हो तो यहाँ पे tissue culture जो है वो first option animal breeding नहीं होगा mutation नहीं होगा ठीक है और recombination तो tissue culture जो है वो right option रहेगा तो मतलब अपना option जो है वो first option जो है इसके respect में क्या हो जाएगा आपके right हो जाएगा clear है यहाँ पे दे रखा है इसके अंदर tissue culture के अंदर soma clonal obtained किया जा सकता है मतलब new plant का क्या किया जा सकता है single cell से भी जो है form किया जा सकता है अब क्यों किया जा सकता है क्योंकि इसके अंदर merist dramatic property है या इसको आप थोड़ा और better समझना चाहो तो totipotency है जिससे एक cell से पूरे की पूरे new plant का क्या हो जाता है formation हो जाता है तो 176 के अंदर अपना answer जो जाएगा वो first चला जाएगा tissue culture ठीक है आगे बढ़ते है अपन next है 177 cyclosporine A an immunosuppressive drug is produced by the fungus dेखो cyclosporine A एक परतिरक्षक निरोदक रसाइन कौन से कवक द्वारा जो है प्राप्त किया जाता है तो इसके अंदर देखो aspergillus nigar no doubt कवक है monascus purpurus कवक है और यह penicillium notatum यह भी कवक है trichoderma polysporum यह भी कवक है इससे citric acid प्राप्त किया जाता है इससे जो है वो statin जो है वो आपके flaming जिसने first of all antivitic extract किया था जिसका नाम है penicilline और trichoderma polysporum से प्राप्त किया जाता है क्या cyclosporine A और यह जो है immunosuppressive drugs होती है it means इसका उप्योग या इसका use जो है जब organ transplant किया जाता है जो अंगदान किया जाता है तो उस अंगदान के दोरान जो है उस person के अंदर जिसमे organ transplant किया जा रहा है उसको यह drug दी जाती है जिससे उस organ के प्रती जो है जो उस अंग के प्रती जो है वो पर्तिरक्षी तंत्र उस particular organ के लिए जो है वो पर्तिरक्षी तंत्र का निर्मान ना हो ठीक है ना तो यहाँ पर जो option अपना जाएगा वो option क्या चला जाएगा cyclosporine यह जो है उसके लिए option क्या चला जाएगा fourth option क्या हो जाएगा right हो जाएगा यह NCRT के अंदर clearly statement दे रखे हैं ठीक है इनको याद रखना है हना इनकी आप अलग से index भी देखते हो तो उनको आप diet cushion आते हैं NEET के अंदर भी जो है वो आपके direct cushion आते हैं next अपन बढ़े आगे और आगे बढ़ते हैं 178 के अंदर एक plasmid is एक plasmid है हना अब देखो यहाँ पे जो bio technology वाला जो chapter है उसके अंदर bio technology जो chapter है उसके अंदर एक cell दे रखी है और वो cell कौन सी है E. coli इस चिरीकिया coli ठीक है और उस इस चिरीकिया coli के अंदर अपन जानते हैं उसका main DNA तो होता है जिसको nucleoid बोलते हैं या kendra काब बोलते हैं इसके अलावा इसके अंदर जो है वो आपके क्या देखने को मिलेगा self-replicating और extra chromosomal structure जिसको अपन क्या बोलेंगे plasmid क्या बोलेंगे भई plasmid बोलेंगे self-replicating and extra chromosomal structure जो है वो देखने को मिलेगा हना cannot replicate ये गलत है can replicate autonomously सही बात है extra chromosomal structure सही बात है और तो इसका मतलब second or third दोनों सही बात है तो इसका लिए अपना option जो है वो fourth option हो जाएगा ठीक है अब जो plasmid है उसका use बायो technology के अंदर अपन करते है ये अपने को अच्छे से पढ़ता है है ना और पूरा बायो technology ये मान के चलो आप कही ना कही plasmid पर ठीक है जैसे अपन बढ़ते है PBR 322 वो जो plasmid होता है वो artificially बनाए जाता है ठीक है ना और उस plasmid का use अपन foreigner DNA को जो है वो multiply करने के लिए भी use लेते है और genetic engineering में जो है as a tool जो है इसका क्या किया जाता है use किया जाता है इसका option क्या हो जाएगा student fourth option क्या हो जाएगा right हो जाएगा next बढ़ते है अपन 100 उनेशी के अंदर या 179 के अंदर in plant biotechnology tumor are induced in plant using the bacterium पादब जे प्रोद्व के के में पादब में अबुर्द कौन से जिवानों द्वारा प्रेजित किया जाता है ठीक है फ्रेंकिया agrobacterium tumifacians rhizobium bacillus ठीक है तो अब देखो clearly biotechnology बारे chapter के अंदर NCRT के अंदर mention कर रखा है कि जो tumor है वो किया जाता है किसके थू agrobacterium tumifacian और उसके लिए कौन responsible होता है TI plasmid और TI plasmid के अंदर कौन responsible होता है T DNA कौन responsible होगा T DNA responsible होगा फ्रेंकिया nitrogen fixation करने में काम है आता है और वो nodules का formation करता है rhizobium भी legume plants वे non legume plants के अंदर है bacillus जो है वो इस तरीके से tumor का formation नहीं करेगा तो agrobacterium tumifacian जो है वो आपके क्या किया जाता है use किया जाता है हना तो biotechnology काफी interesting जो है वो chapter है और इसमें जो है वो बिलकुल concept best question आते है तो अगर अपन इस T-DNA की अगर अपन बात करें तो T-DNA जो tumor कोस करेगा अगर अपन T-DNA से replace कर दे किसको desirable DNA या alien DNA से या वाहक जो DNA उससे कर दे हना तो अपन इसका use जो है वो genetic engineering के अंदर ले सकते हैं पट naturally ये plant की root के अंदर जो है क्या कोस करता है tumor कोस करता है तो इसका जो option हो क्या हो जाएगा second option क्या हो जाएगा right हो जाएगा ठीक है तो 179 का student क्या answer आएगा second option आजाएगा next बढ़ते हैं अपन 180 RNAi gene are silenced using RNA में gene निश्करिये किया जाता है ठीक है ना RNA gene are silencing used देखो इसके अंदर जो biotechnology वाला जो chapter है उसके अंदर आपके दे रखा है RNA interference है ना आई का मतलब यह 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 यहाँ पर RNA interference तो यहाँ पर जो है वो क्या किया जाता है कि जो complementary जो है वो RNA का क्या किया जाता है formation किया जाता है complementary complementary निर्मांद किया जता है जिससे MRNA को क्या किया जता है stop कर दिया जता है जिससे वह express न कर सके और यह complementary RNA जो है complementary RNA और MRNA के साथ में प्लिखर करके double strand RNA को क्या करता है formation करता है ठीक है, तो वह use किया जाएगा किसके अंदर RNA gene silencing के अंदर किया जाएगा और इसके अंदर use जोगा वो किसका use होगा 180 के अंदर अगर अपन बात करें तो जो है RNA का use होगा complementary RNA का क्या किया जाएगा use किया जाएगा तो ये नहीं होगा ये भी नहीं होगा ये भी नहीं होगा ठीक है फिर उसके बाद में 181 में बढ़ते है The expanding pyramid of as indicate IU का बढ़ता हुआ pyramid परदर्शित करता है देखो यहाँ पे जो NCRT के नदर जो दे रखे हैं तीन टाइप की pyramid दे रखे हैं ठीक है ठीक है तीन टाइप के pyramid जो है वो mention कर रखे हैं और यहाँ पे जो है वो basically यह pyramid जो है इसको बोलते हैं बढ़ता हुआ pyramid ठीक है अब बढ़ता हुआ pyramid क्यों बोलते हैं बढ़ता हुआ pyramid इसलिए बोल रहे हैं क्योंकि यहाँ पे तीन stages दे रखी है एक तो दे रखी है कौन सी pre re productive stage और एक दे रखी है कौन सी re productive stage और एक दे रखी है कौन सी post re productive stage है कि नहीं है तो बढ़ते है पिरामीड का जो आधार होता है वो क्या होता है बढ़ता है अगर pre reproductive stage का नंबर क्या हो जादा हो बेस जो है जो आधार जो है वो आधार किसको माना जाएगा high percentage of pre reproductive indies well किसके respect में expanding pyramid के respect में low percentage of pre reproductive नहीं माना जाएगा high percentage of old indies well यह भी नहीं होगा more than one option यह भी नहीं होगा इसका अमला अपना answer क्या जाएगा first option चला जाएगा तीन दे रखें ठीक है ना उसी के basis पे जो है वो question जो है वो आपको देखने को मिल रहा है इसमें आधार जो है जो बेज जो है उसके अंदर क्या होना चाहिए pre reproductive phase जो है वो देखने को मिलना चाहिए तो यहां पर answer क्या चला जाएगा student फर्स्ट ऑप्शन राइट हो जाएगा नेक्स्ट बढ़ते हैं एक सो बियासी नंबर क्यूश्टन अपन देखते हैं एनर्जी एंटर इन एन एको सिस्टम थू पारिय तंत्र में उर्जा का परवेश होता है सघ्ट जो फूडि चेन है इको सिस्टम के इंदर उसके अंदर अगरा पर आथीन तो जो एनर्जी आंटर होती है पनजान ios जानते हें उस Soulर अपके ऑंपन और रॉस और और हो जो चैमिकल अनर्जी होती है वो फिर वढ़ीज के आगए ये एंटर करती है तो by hervivirus नहीं होगा ये ये यह नहीं होगा इसके अंदर by producer ये हो जाएगा इसके नहीं होगा तो इसका answer जो है थर्ड का अगर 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 आपन 182 का अगर आपन देखें तो यहां पे जो एंसर है 180 2 का जो है वो आपके 3rd option हो जाएगा ठीक है next अपन आगे बढ़ते हैं इसके अंदर ठीक है next अपन आगे देखते हैं इसके अंदर तो next अपन आगे बढ़ते हैं एक सो एक सेकेंड हां 183 नंबर ट्रोपीकल है इस्पीसीज एज कंपेर टू टेंपरेट और पॉलरीज़ उष्ट कटी बंदिये चेत्र में जातियों की संख्या सितोशन या दूरी परदेश्यों की तुल्ला में होती है तो यहां पर क्या ओप्शन जाएगा 183 का फर्स्ट ऑप्शन जो है आपके क्या हो जाएगा राइट हो जाएगा पर आगे बढ़ते हैं इसके अंदर सब्सक्राइट हें 184 कंजरवेशन इन डा नेचर हैबिटेट प्राकर्तिक आवास का सरक्षन किया जाता है गिर्डवी प्राकरतिक आवास का सरक्षण खरेकित अपन किस तरीके कर सकते एक सीटू नहीं होगा इसके अंदर तो के अंदर वह वह एक-सीटू का पार्ट हो गया और बोट निकल गार्टन यह भी वोट आपके क्या हो गया एक सिटू का एक्जाम्पल हो गया यहाँ पर अपना जो गाएगा वो फिर्स्ट में अपन चलें इन इंडिया बायो स्पियर रिजर 185 में अगर अपन देखें 185 में 185 में 185 में ठीक है 185 में अगर अपन देखें इन इंडिया बायो स्पियर रिजर नेशनल पार्क एंड वाइल लाइफ सेंचुरी दंबरी भारत में जीव मंडल सरक्षी चेतर राश्टी उद्यान वर वन्ने जीव अभ्यारन की संक्या है तो देखो जो बायो डाइवर्सिटी वाले चेप्टर के अंदर क्लियरली जो है वो मेंशन कर रखा इसका डाटा 14 क्या है बायो स्पेर रिजर्व है 19 जो है वो नेशनल पार्क है और वाइल लाइफ सेंचुरी कितनी है 448 है 448 है यहाँ पर जो फस्ट ऑप्शन है तो आपकी क्या हो जाएगा राइट हो जाएगा इसके अदर ठीक है और देखें तो यह डाटा सही नहीं है अकोडिंग एंसी आटी यह डाटा सही नहीं है यह डाटा सही नहीं है तो फस्ट ऑप्शन अपना क्या हो जाएगा राइट हो जाएगा फिर अपन आगे बढ़ते हैं इसके अंदर ठीक है 186 हना अब देखो यहाँ पे जो इस साल जो है नीट का जो पेटर है उस पे अपन बात करें तो अपने 35 कुश्चन जो है वो section A के अंदर आएंगे और section B के अंदर जो है वो आपके कितने 15 कुश्चन आएंगे अब इस 15 कुश्चन में से जो आपको वो 10 जो है एनी 10 कुश्चन जो है आपको अटेंट खरने है बट अपन अगर अगर आपन देखें तो 15 कुश्चन ही आएंगे नीट पेपर के अंदर भी ठीक है तो उसी को अपन सारा देखेंगे या पर वो डील करेंगे ठीक है तो अपन आगे बढ़ते हैं इसके अंदर 186 नंबर विच स्टेट्मेंट इस ट्रू कौन सा कथन सत्ते है ठीक है है गृठ रीपरजेंट्ट केटेगरी इन टैक्सोनमी वर्ग दात है और हार एक गृट्ष को कौन छह सोँ ऑन दे करेंगा तो यह सइसा स्टेटमेंट इस ए बोटनिकल गार्डन है जोनऑन लिविंग होता है just विदिपाट्पोंगों का संग्रेंड मॉनोग्राफ में सभी वर्गों की जानकरी ओती नहीं पर उसकते हैं इनफोमेशन दी जबी जोन हो जाएगा देयर गलाकरी इसमें धर क्या है राइट है और मार circum suggesting तो अगर अगरब देखे 186 तो 166 अधर आपना जो राइट एंसू जाए जाएगा वह आपकेवन सानुम साँ जाएगा स्टिटेंट 186 के अपना वह सब्सक्राइब यह घाएगा फस्त आские यहां पर आप देखिएगा यहां पर कुछ फेजेज दे रहे कि प्रो फेज मेटा फेज एना फेज टिलो फेज ठीक है पूर्व अवस्था मद्य आवस्था पश्च आवस्था और अंत्या आवस्था इसके अंदर ठीक है आई बास समझ वें आई बास समझ वेंगा टीलो फेज ठीक है अब इसमें यह बोला गया है कि इसमें डिफरेंट स्टेजेजेज है यह प्रो फेज के अंदर आपके क्या देखने को मिलेगा क्रोमोजोम मेटेरियल कंदंस्टू फॉर्म ओंपेक्ट माइटोटिक क्रोमोजोम सही बात है chromosome material condensed to form compact mitotic chromosome ठीक है यह होगा meta phase की अगर अपन बात करें तो meta phase के अंदर क्या होगा spindle fibers attached to kinetopore of chromosome सही बात है C में अगर अगर अपन देखे anaphase तो anaphase के अंदर क्या होगा centromer split and chromated क्या हो जाएगा separated सही बात है D के अगर अगर अपन देखें तो telophase के अंदर क्या होगा chromosome cluster at opposite spindle तो अपना option जो है वो first option हो जाएगा इसके अंदर आप इसमें देखेंगा जो second, third और fourth option है उसमें match कर रहे हैं क्या first तक match कर रहे है पर second जो भी है वो match नहीं कर रहे है तो आप time को बचाते हुए जो है वो 187 का जो है वो answer आप क्या करोगे first option है कर दोगे इसके अंदर ठीक है next अपन आगे बढ़ते है 188 अब देखो यहाँ पर कुछ statements दिये गए है polysaccharide are long chain एक second polysaccharide are long chain of sugar सही बात है नाइट स्टेट्मेंट है inulin is a polymer of fructose यह भी सही बात है inulin जो होता है जैसे insulin होता है वैसी inulin का formation किया जाता है और वो polymer होता है कि इसका fructose sugar का होता है protein are homo polymer of amino acid नहीं hetero polymer होता है 20 types के amino acids 10 essential and 10 non essential तो वैसे 10 essential होते हैं वो body के लिए requireable होते है और जो आपके non essential होते हैं body के लिए requireable नहीं है ठीक है अगर अपने इसको बाहर से essential elements के बात करें तो अपन बाहर से इसको gain करते हैं non essential को अपन body के अंदर synthesize करते हैं ठीक है तो यहाँ पर proteins होते हैं वो hetero polymer होता है तो यह भी नहीं होगा nucleic acid exhibiting secondary structure सही बात है according Watson Creek जो है उसके अंदर one strand parallel और दूसरा strand आपके क्या होता है anti-parallel होता है और वो secondary structure के अंदर क्या होता है present होता है तो यह भी सही बात है ठीक है amino acid आ linked by glycosidic bond नहीं amino acids जो होते हैं peptide bond के तूँ क्या होते हैं जुड़े होगे रहते है तो यह statement भी क्या हो गया रोंग हो गया अपना first second और जो fourth है वो right हो जाएगा मतलब अपना जो option जाएगा वो क्या तला जाएगा second option क्या हो जाएगा student right हो जाएगा तो 188 का आपने क्या हो जाएगा second option right हो जाएगा ठीक है next अपन बढ़ते हैं सही ना तीन statement अपने सही और दो statement आपके क्या है wrong हो गए next अपन देखते हैं यह आपे 189 ठीक है 189 mg plus is an activator of mg सक्रियक है देखो alcohol dehydrogenase इसके लिए जो है वह आपके अगर अपन बात करें तो जेडन प्लस टू होता है nitrogenase के लिए अगर अपन देखें तो molybladidum होता है riblose by phosphate या bisphosphate carboxylase oxygenase और phosphoenol pyruvate carboxylase ठीक है यह है तो दोलों के लिए ही आपके जो है वह एक्टिवेटर क्या होगा mg plus 2 होगा क्या होगा वही mg plus 2 हो जाएगा एक्टिवेटर तो इसमें से अपने को select करना है कि जो mg plus 2 एक्टिवेटर के लिए है तो इसमें क्या हो जाएगा आपके third and fourth तो अपना answer क्या जाएगा fourth option क्या हो जाएगा write हो जाएगा है ना यह सारे ncrt based है अगर आप इसको सही से बढ़ा होगा आपने श्रिगें steady go column first and second ठीक है तो एक्सो नवए में अपनाते हैं microbes पर सटेंड सेकंट के रफैक्ट तू कार्बन नबन ठीक कार्बन संक्राब में संदर्व में स्टसेकंड का क्या किसी है मिलान की चीजए खो एस टूकौइन जबन हर और सक्षेनिक एसीड एलफा कीटो ग्लूटारीक एसीड पायरीक एसीड पायरीक एसीड जो कितने होता है तीन कार्बन स्ट्रक्चर होता है तो अब यहां पर एक बार चीज़ कर सकते हो जैसे एंदर तो इसका मतलब सेकंड और फॉर्ट होगा नहीं ठीक है फिर उसके बाद में सब्सक्राइब तो आप देख लो इसके अंदर डी को मेच कर लो एक बार ठीक है ना दी के अंदर आपके क्या फॉर्ट आना चाहिए तो वह इसके अंदर नहीं आ रहा है इसका मतलब यह हो गया ठीक है अब देखो एक बार बी जो है एलफा किटो ग्लूटारीक एसीड के आ पेंधर आपे कितंधे कार्बन ओतें फाइफ कार्बन होते है ठीक है कितने होंगे फाईफ ऐप यह तो आपके क्या है डाटा यह के हैं तो 190 के अंदर आपके क्या जाएगा फास्ट ऑप्शन आ जाएगा इसके अंदर ठीक है नेक्स्ट अपन देखें एक्सो एक्राण में PGR of which of the following chemical nature is helpful and behaving industry ठीक है निम्ड में से PGR जो आसव शराब उद्योग में उपियोगी का रासाइनिक संगतन है है ना तो यह बात किसके लिए बोली गई है यह बात बोली गई है जिब्रेलीन के लिए ठीक है करता है तो यहां पर अपना एंसर जो है वह एंसर क्या हो जाएगा राइट हो जाएगा तो 191 का जो एंसर है है 191 का आपके एंसर क्या हो जाएगा एड ऑप्शन हो जाएगा इसके अंदर ठीक है नेक्स्ट अपन देखें तो यहां पर आपन 192 वाट्सन एंड क्रिक वाट्सन एंड क्रिक प्रोपोस्ट डबल हैलिक्स मोडल ऑफ डी अने विच वाज बैस दो जैम्स वाट्सन और फ्रैंसिस क्रिक ने डीने की सरचना का देको लिग नमुना प्रस्तुत किया अब देखो यहां पर एंसी आटी जो है वह स्टेटमेंट के अकोडिंग अगर अपन बात करें तो एक्स रे डिफ्रेक्शन ओफ डी ने प्रोड्यूस बाइं एम्विल्किन्स एंड फ्रैंकिन यह सही बात है ग्रिफित एक्सपेरिमेंट इसके थूँ कोई लेना देना नहीं इसका हरसे चेज इससे भी कोई लेना देना नहीं है बट चारगॉफ जो रूल है उससे रिलेटेड है क्योंकि यह जो बैस था यह क्यों दो ही स्टेटमेंट बेस्ट है एक तो एक्स रे डिफ्रेक्शन जो टेक्नीक काम में ले रहते को विल्किन से एंड फ्रेंकिन काम में ले रहते और सा फॉर्थ ऑप्शन क्या हो जाएगा वन नाइंटी टू का आपके जो है वो ऑप्शन क्या हो जाएगा फॉर्थ ऑप्शन हो जाएगा इसके अंदर आगे बड़े एंस याड़ी की डाटा दे रखें क्लियर है यहां पर अब आप आप जाओ नेक्स्ट कुस्ट्ट पे 193 मै अगर आपन देखें तो जो लैग जैड है वो बीटा गलेक्टोसाइडेस को कोड करता है है ना तो यहां पर देखो फॉर्थ के रेस्पेक्ट में यह दो ही दे रखें यह नहीं है ठीक है अलब यह नहीं है यह बात कतम हो गई अब फस्ट और सेगंड अपने पास में बच अबस्ट आजाएगा यह नहीं होगा क्योंकि मेच नहीं कर रहा फिर भी देख लेते मरें मरें जो हो प्रोवाइड टेंपलेट सही बात है यह देगा प्रोवाइड टेंपलेट और टी आरे ने जो है वह आपके क्या करेगा यहां पर ब्रिंग डाएमीनो एसीड तो अपन अगर अब देखें यहां पर SNP single nucleotide polymorphism is SNP single nucleotide polyform is अपन जानते हैं कि जैसे यह डिन है ठीक है यह डिन होगया तो इस डिन में एक particular DNA base जो होगा वो दूसरे DNA की base pair से क्या होगा आपके different होगा जैसे यहां पर base pair और यहां पर base pair है यह दोनों आपके क्या होंगे different होंगे उसी को अपन क्या बोलते हैं single nucleotide polymorphies में बोलते हैं तो location on RNA where single base differed नहीं होगा location on protein where single base differed नहीं होगा location on DNA where the single base differed है ना DNA का वहस्तान जहां एक छार का अंतर होता है तो यह SNP को बिल्कुल सठीक जाता है कि SNP का मतलब यह होता है कि जो DNA होता है उस पर एक जो है वो base क्या होता है differ होता है क्या होता है base differ होता है location on DNA where many bases of DNA differ यह नहीं होगा यहां पर जो answer हो क्या होगा student third option क्या हो जाएगा राइट हो जाएगा वही जो 194 है 104 में जो number है उसके अंदर आप समझे अच्छे से जो genetic code जो है उसके अंदर या जो SGP है उसके अंदर आपके clearly mention कर रखा है क्या सन्पी का मिनिंग ही होता है कि location on DNA where the single base differ third option हो गया ठीक है अब अपन आगे बढ़ जाते हैं ठीक है अब इसके बाद में एक सो पिचार में 195 for the given DNA sequence यह sequence दे रखा है अब इसमें से MRNA करम का क्या करना है चुनाव करना है तो मैं यहां पर देखो 3 प्राइम जो है वो एक बार टी ए सी ए टी जी एसे क्यूशन नीट में आते हैं इसलिए आपको जो है वो एक क्यूशन दिया गया है टी सी सी जी फाइर प्राइम अब अपन जानते हैं जो अब इसमें देखो आप MRNA बना रहे हूं तो यहां पर क्या बनेगा ए ती नहीं एगा यू आएगा आपन जानते जी यू ए सी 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 ए आ गया ठीक है और इसमें जी जी सी और यह हो गया तो यह जो सेग्मेंट है यह किसको को रिपर्जेंट कर रहा है MRNA को रिपर्जेंट कर रहा है तो अब इसमें देखो कौन सा ओप्षिन दे रखा है ए यू जी यू ए सी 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 ए जी जी सी तो इसका मतलब यहां पे 195 के अंदर जो है वो अपना ओप्षिन जो जाएगा वो ओप्षिन कौन सा चला जाएगा फस्ट ओप्षिन चला जाएगा और मेच कर लो आई यू जी यू ए जी ये नहीं है अई यू जी यू अचय है और अलब यहां पाड जी डेत हो ए घी जी A हो गया है यहाँ पर यहाँ पर आएगा क्या C आजाएगा तो first option अपना क्या होगा right हो जाएगा ठीक है next बढ़ते हैं अपन अब देखो body compensant low oxygen availability at high altitude by उच्छ तुंगता पर शरीर द्वारा कम oxygen उपलब्द पर छती पूर्ती होती है ठीक है तो यहाँ पर जो है अगर आपन देखें उच्छ तुंगता पर शरीर द्वारा oxygen उपलब्द पर छती पूर्ती होती है कम oxygen उपलब्द पर जो है वो छती पूर्ती किस तरीके से होगी ठीक है तो अब यहाँ पर आप देखिएगा increase RBC number पर वए बात है RBC number क्या हो जाता है यह नहीं होगा यह हो जाएगा इसके अंदर है ना यह है यहां पर आप देख लीजिएगा तीन जो है वो अपने सामने हैं फास्ट सेकेंड और फोर्ट है ना तो बन नाइंटी सिक्स के अंदर अगर आपन देखें तो जो फॉर्ट ऑप्शन है वो अपना क्या चला जाएग इन ग्रीन प्लांट अकोडिंग 10% एनर्जी लो लें मैंने जो दिया था हाव मच एनर्जी ट्रांसवर टू कार्णी वोरस अगर दो सो जूल सोर उर्जा हरे पाद को में उकस्तित है तो दस पर तिश्यत उर्जा नियम के नुसार माशा हरी में उर्जा इस्तानांत्री तो जाइट जाएगा क्लियर नेक्स्ट नेक्स्ट बढ़ते हैं अपन अब इसमें कुछ स्टेट्मेंट्स दे रखे हैं हना इन हेल्दी परसंदा ग्लुकोस कंसेंट्रेशन इस 4.2-6.1 मिली मोल पर लीटर सही बात है इन डिनस टेंट टर्ण इस 36 यह भी सही बात है टर्ण हो मेटाबोलाइट इस नोट यूसफुल फॉर हुमेन नहीं यूसफुल होते है हुमेन के लिए यह रोंग हो जाएगा इन हुमेन बोडी दा सोडियम कंसंट्रेशन इस 0.2 परसंट यह भी सही बात है हाव मैने स्टेटमेंट इस इंकरेक्ट यहां पर यह पुछा गया कि नि राइट हो जाएगा नेक्स्ट अपन बढ़ते हैं कि फिर अपन आते हैं एक सो निन्यान में के अंदर और इसमें क्या दे रखा है कुछ दो स्टेटमेंट दे रखें इफ्लेंट फ्रॉम्दा सेकेंडरी ट्रीटमेंट इस रिलीजड तू डैट्रल वाटर बोडी इस के अंदर रिवर के अंदर या वाटर बोडी के अंदर ट्रांसफर कर दें तो अपन आसानी से कर सकते हैं इसको पी ने लाएगा अपन नहीं गोल सकते हैं ठीक है यह स्टेटमेंट सही है मिधेनो बैक्टीरियम ओमली फांड इंदा अरोबिक स्लज्ज यह गलत बात है इसम अपना 199 अंदर अपन देखें तो जो ओप्शन जाएगा वो ओप्शन क्या तला जाएगा फस्ट ओप्शन क्या हो जाएगा स्ट्रेंट राइट हो जाएगा ठीक है फिर उसके बाद में अपनाते हैं नेक्स्ट कुश्चिन में 200 ठीक है अब इसमें स्टेटमेंट दे रखे हैं दा फर्स्ट क्लिनिकल जीन थेरेपी वाज गीवन इन 1992 और और गर्ड विट एडी डेफिसेंसी सही बात है एडिनोसीन डी अमिनेज है ना एक डेफिसेंसी होती है जिसमें आपके इम्मुनिटी के हो जाती है वीक हो जाती है ट्रांस जेनी काव यूजड इन टेस्टिंग दा सेफ्टी ओप एक्सिंग काव नहीं होता है माइस यूज लिया जाता है ठीक है तो यह गलत हो गया जीन क्राइफस्ट कंट्रोल कॉर्ण बोरर नहीं कॉटन बोरर के अंदर जो है यह स्टेटमेंट भी आपके क्या हो गया रोंग हो गया अल्ली डाइग्नोसिस मेथड इस एलाइजा सही बात है यहां पर पुछा गया हाव मैनी स्टेटमेंट इस फॉल्स यहां पर जो है वो कितने स्टेटमेंट जो है वो आपके फॉल्स है तो यहां पर आप देखो कित rness statement जो आपके क्या हुंग्ढने false होगी एक तो यह वाला cow नहीं का माइस होगा और ये किसके लिए होता है corn borer के लिए नहीं होता धों statement अपने क्या है false है तो यहां पर एंसर क्या जाएगा option तो यहां पर जो है वो क्या जाएगा NCRT-based पूरा paper है, ठीक है, इस बार जो new pattern OC के best पे जो है, मैं आप से पूरी-पूरी ये उम्मीद करता हूँ, कि आपने बहुत अच्छे से paper दिया है, और maximum tuition जो है आपके attempt किये, और maximum tuition जो है आपके right हुए है, ठीक है अब अगर एक दो question है, तर रोंग भी हो जाता है, तो अगर आप video solution देखोगे, तो आप इसको improve कर सकते हूँ, वीडियो solution का main मकसद यह उदेश्ट यही होता है, कि जो आपने गलतिया की है, वो गलतिया main exam के अंदर ना हो, उमीद है, आपने अच्छे से solution जो है, वो देखा होगा, और अच्छे से जो है, वो आप विलकुल concept based जो है, वो सारे question आपने की होगी, ठीक है, best of luck for NEET exam, Good morning friends, CLC की दंगल सीरीज में आपका स्वागत है, हम chemistry का discussion करने जा रहे है, पहला problem क्या कह रहा है, what will the molarity of the solution in which 0.365 gram of SCL gas is dissolved in 100 ml of solution, Basically, आपके पास molarity का जो formula होता है, number of moles upon volume into 1000, अगर volume ml में दे रहा है, number of moles निकाल सकते हो, 0.365 upon HCL का मुल्कुल वेड जो होगा, 36.5 upon में, ये volume जो दे रहा है, 100 ml दे रहा है, into, आप क्या करोगा, 1000 करोगी, ठीक है, इसको आप solve करोगी, इसकी value जो आएगी, 0.1 के बराबर सकते हैं, तो इसका answer जोगा, बड़ा, कौन सा है, फोर्थ वाला answer आजाएगा, ठीक है, चलो, next चलिए, second problem, second problem देखी, क्या कह रहा है, 100 ml of O2 gas is diffusion 10 second, 1000 ml of gas x diffusion T second, gas x and time, T can be, ठीक है न, तो देख, rate of diffusion जो होता है, directly proportional to PA upon root 2M के बराबर होता है, तो यहां से, R1 divided by R2 is equal to, क्या ल सकते हो, ठीक है, rate of rate का formula, हम volume upon time के terms में ले सकते, तो यहां से, V1 divided by T1, that will be equals to V2 divided by T2, यहां से आपके पास क्याएगा, root M2 divided by M1 के बराबर है, दोनों का volume आपके पास same देर का है, ठीक है, तो यहां से 100 ml और यहां पी आप पास 100 ml, तो volume आपस में cancel out हो जाएगा, तो यहां से T2 divided by T1, that will equals to M2 divided by M1 के बराबर आएगा, ठीक है, आपको निकाल है T2, is upon T1 की value कितने देर के 10 seconds के बराबर, is equal to M2 को M1, M2 मान लेते, upon में, M1, M1 अपने पास क्या है, O2, O2 का मुल्कल वेट जो होगा, वो 32 के बराबर होगा, ठीक है, अब ऐसे case में आप क्या करना है, option check कर के problem को solve काना है, देखो, सबसे पहला option, H2, H2 का मुलकुल वेट कितना है, अपने पास, H2 का मुलकुल वेट वे 2 divided by 32, 2 divided by 32 आएगा, 1 upon 16, मतलब 1 divided by 4 के बराबर आएगा, तो यह वाली value 1 divided by 4, और यहाँ पर अगर time 2.5 सेकन लेते हो, तो 2.5 divided by 10, यह भी value कितना है कि 1 divided by 4, त तो दोनों की value 1 divided by 4 के बराबर आ रही है तो इसका मतलब first of all option आपके पास correct answer की form में आ जाएगा ठीक है ना चलो next चलते है next problem द्यान दीजिए when SO2 gas is passed into acidified potassium dichromate solution oxygen number of sulfur and chromium तो basic reaction दे रहे हैं कि SO2 की अगर में K2Cr2O7 के साथ reaction कराता हूं तो यहां पर सियार प्लस 6 से किसमें आ जाता है सियार प्लस 3 में आ जाता है सेम जब यह वाला रिडू जोगत इसका मतलब यह वाला oxidize होगा तो oxidize हो कि किसमें चला जाता है SO4 minus 2 में चल जाता है और sulfur oxygen state कितनी आगी plus 6 आपको पूछा क्या गए sulfur and chromium के oxygen state पूछा है तो sulfur की जो आएगी वो कितनी है कि plus 6 and chromium में plus 3 के बरवाएग तो मतलब second answer आजाएगा ठीक है भई चलो next देखिए अगला problem next पहला problem क्या कह रहे है mole fraction of component A in vapor face is x1 and mole fraction of component A in liquid mixer is x2 आपको मालूम होना चाहिए yA जो होता है वो अपने पास क्या होता है पी नौड ए xA upon में क्या आएगा आपके पास p total के बराबर आएगा ठीक है ना अब yA की value जो दे रहे है कि vapor face के अंदर अपने पास x1 के बराबर वो वाली value किसके बराब पी नौड ए यहां पर xA की value जो दे रहे है कि x2 के बराब अपन में पी टोटल आपको निकाला पी टोटल की value तो पी टोटल जो होगा पी नौड ए x2 divided by x1 जो की answer किसे आएगा first के अंदर option में match करेंगा तो answer first आजाएगा ठीक है चलो next option देखते हैं अगला देखिए अगला problem किया कि रवीच आप फॉलोविंग ग्राप corresponding to one not one not का मतलब क्या होगा जहां पे electron के मेलने की possibility क्या होगी 0 के बराबर तो electron के मिलने की possibility 0 का पे होगी यह वाला gap infinite पे मैच कर रहा है ठीक है तो यहां पे not zero consider करेंगे ठीक है ना है सेम अगर इसके अंदर देखे यह वाला ग्राप के अंदर आपके पास यहां पर इंफानेट पे चट कर रहा है तो केवल और केवल एक सब्सक्राइब को एक जगे पर कट कर रहा है इसका मतलब इसमें नौड जो आएगा कितना एगा केवल एक आएगा तो answer second आजाएगा ठीक है वह चलो नेक्स चलिए अगला प्रॉब्रम देखे अगला प्रॉब्रम क्या कह रहा है वीच आप दी फोलोविंग केवीज लेस्ट्न केशी ठीक है नम तो देख बड़ा KP इगल टू क्या होता है के सी आटी की पोर डेल्टा एंजी के बराबर होता ठीक है नम अगर देलटा एंग की वेज़़ी उनाची का का मतलब क्यों या किकर से ज्यादा घेगी मतलब क्या होगा इसमें KP की वेल्यू जो है केसी से कम होगी तो इसका अंसर थाड़ा जागा ठीक है नेक्स देखिए अगला प्रोब्लम दपी एच ओफ 0.1 M NH4C L NH4C L solution जो है वो क्या है वीक वीक बेस प्लस इस्ट्रॉंग एसिड का सोलिषन है NH4C L जो है वो आपके पास के वीक बेस प्लस इस्ट्रॉंग एसिड का सॉल्ट दे रहका है इसमें आपको डिसेशन कॉंस्टेंट बढ़ाना किसका NH4 वह थका तो आपको पता है एक वीक बेस प्लस इस्ट्रॉंग एसिड के लिए पीएस की जो वैल्यू होती हो कितने आती seven minus half PKB minus half log C के बराबर आजाएगी ठीक है न तो यहां पर पीएस की वैल्यू कितने देर की आपको पास 5.13 और seven minus half PKB की वैल्यू आपको निकाल ने ठीक है न माइनस हाप तो यहां से लॉग ची तो लॉग C कितना देरे का पास 10 पार माइनस न मतलब 0.1 का मतलब क्या होगा 10-1 ठीक है ना इससे आपके पास PKB की वेल्याइगी 4.7 के सम्तिंग आ जाएगी ठीक है ना PKB निकालने के पाद आप पास KB की वेल्यू जो होती है आप पास इसका बेस 10 में ले लोगे तो यहां पर और में वेल्याइगी 1.8 इंटू 10-5 के बराबर आ जाए ठीक है चलो नेक्स चलते है अगला प्रॉब्लम ज्यान दीजिया आप आस रियक्शन दे रहे कि az2 az2 प्लस o2 के अंदर टू ट्रा है ठीक है आपको बताना है कि इस रियक्शन spontaneous होगी या पि non-spontaneous होगी तो किसी भी reaction की spontaneous ही पता करते है डेल्टा जी की value से डेल्टा जी जो होता है डेल्टा एच माइनस टी डेल्टा एस के बराबर होता है ठीक है न डेल्टा एस की value जे रहे कि 40.63 इंटू 10 रहे कि पौर 3 किलो जूल में माइनस temperature जो दे रहे का 353.4 के बराब इंटू 108.8 तो इसको आप calculate करोगे तो approximately value आएगे तो 1000 के आस पास ठीक है न मतलब डेल्टा जी की value जो है वो greater than 0 आएगी और डेल्टा जी की value greater than 0 आने का मतलब क्या है ये वाली reaction जो है non-spontaneous reaction मतलब क्या होगा एक तरसे non-fusible reaction हो जाएगी ठीक है चलो कि नेक्स देखिए कि अगला वाला problem क्या कह रहा है हाओ मच परसेंटेज अप एज लेंट रिमेंड अन उक्किपाइड इंद गिवन इसकोर इंट आपको स्कॉर इंट देरे कि इसमें बाइदर वे मैं एज लेंट मान ले तो एक बराबट ठीक है अब आपको ऑन उक्किपाइड लेंट तो यह वाली हो जाएगी जो कि यह वाला रूट तू एक बराबर जिसके यहां पर तू आ रहे है यहां रहा रहा रहे है इसका मतलब फोर आर के बराबर रहेगा तो यहां से एकी वैल्यू को कैल्कुलेट कर सकते हैं रूट ए डिवाड़ बैफ फोर ए ठीक है ना ए आपस में कैंसल आउट हो जाएगा त इसकी वैल्यू अप्रोक्सिमेटली 30 परसेंट के बराबर आएगी ठीक है ना थर्टी परसेंट मतलब अप्रोक्सिमेटली 29.27 परसेंट के अरूंट आंसर आजाएगा ठीक है बई चलो नेक्स्ट चलिए अगला सिक्ष्टी वाला प्रॉब्लम क्या करें बढ़ा यहां पर फोर एन आई आई सुम रहे संद रियक्शन ए से बी में जा रहा है ठीक है ना तो एलन के की वैल्यू जरीक और आपको मालूम होना चाहिए कि डेल्टा जी जो होता है वो माइनस आप पास क्या होता है आर देल्टा जी की वैल्यू तो अगर मैं यहां पर लिकू मैंनस आर्टी ऐलन के की वैल्यों एलन के की वैल्यू अपने पास for minus तू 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 थाउजन अपॉन टी के बरब वैल्यू को मल्टिप्लाइ करो तो माइनस फोर आड़ अटी प्लस साथ में आपके पास टी ती कैंसे लोट तू 2000R के बराबर आजाएगा ठीक है ना और आपको मालूम है इसको ऐसे लिख सकता हूं 2000R माइनस 4RT ठीक है अब आपको पता है कि यह वाली वेली होती है देल्टा एच माइनस टी डिल्टा स के बराब ठीक है दोनों को अगर कंपिरिजन करोगे तो देखो यहां पर ती आ रहा है तो इसका मतलब यहीं फोर आर जो आएगा वह डेल्टा स के बराबर अजाएगा ठीक है वह तो आंसर इसका क्या एक बड़ा फर्स्ट वल आजाएग चलो नेक्स्ट चलिए अगला लगा और ऑर्गनिक केमिस्टी का नॉमेंट क्लेचर का प्रोब्लम में क्या कह रहा है आपको इसका आई पेस नॉमेंट क्लेचर करना तो मेजर चैन यह वाली हो जाएगी यह वाला सब्स्टेंट के तरह भी हो करेगा तो नाम क्यों गए एन कि नेक्स्ट चलिए अगला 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 प्रोब्लम क्या अगर वीच आप दी फॉलोविंग विल नॉट अंडर को टॉटमराइज आपको क्या बताना है कि इसमें से कौन सा कंपोंड टॉटमराइज नहीं होगा तो एक बात ध्यान रखे कि डबल बॉंड पे जबी भी ह वह चाहे तो जनली टॉटमराइज होगा क्योंकि इसका टॉटमर बनाओगे तो यह वल आपके पास टॉटमराइगा ठीक है ना इसके अंदर अलफा एडोजन है तो इसका मतलब टॉटमराइज हो जाएगा इसमें भी अलफा एडोजन आ रहा है जिबकि इसके अंदर वला टॉटमराइज नहीं होगा इसका मतलब फोर्थ वाला अंसर आजाए ठीक है भई नेक्स चलिए हो या भी तीनों सील-नीचे की तो पूसीलों का मतलब एहकी या फिर दो सील उपर еक सीलНी ठीक न यहां फिर दो सील नीचे एक सील उपर दोनों का मतलब यह तो एक हैक्ए में जुर आमसी अलफा टरेसरे आजिए तो चुटोटल जायेंगे वो दो के बाडब आभार राज इसके अंदर अगर देखें कि नेगिटिव चार्ज और चला जाएगा जब कि यहां पर पोजिटिव चार्ज आज़ा तो ऑक्जिजन पर पोजिटिव चार्ज वह भी सिंगल बोर वेरी वेरी अनिस्टिबल हो जाएगा तो सबसे कम इस्टिबल आपके पास कों सो जैड वाल सबसे ज्याद इस्टिबल वाई वाला तो वाई ग्रेट देन एक्स ग्रेट देन क्या होगा जैड जो की आंस्वर थाड़ के अंदर मेंच कर लेगा ठीक है आगे चलिए कि नेक्स चलिए भई आपको मेजर पूड़क बताना है बेसिकली यह वाली रियक्शन कों सी फ्रिडल क्राप अलकाइलेशन तो फ्रिडल क्राप अलकाल इसमें जहां पर बेंजिन रिंग पर इलेक्ट्रॉन डेंसिटी सबसे ज़्याद होगी यहां पर पीएच देरे का पीएच का मतलब यहां थर के अंदर मेच करा है ठीक है तो आंसर थर हो जाएगा नेक्स देखि- baş mira CH2 CH2 देकर चीज़ ज्यान रहुक है CH डेबल बॉन्ड CH CH2 ब्र ए ठीक है भड़ा Windows यह कि यह की काम होता है Alt COP देना मेटल का क्म mejores देना है ऐलेक्ट्रों देगा तो यहां पर अटेक यहां सेत रचाएग Girjee तो यहां पर नेगटीविट्उशेज जाएगा और नेगड़ चाज यहां पर रेजनेंस में आके इस लिविंग ग्रूप को अठा देगा तो यहां पर जो कंपॉंड बनेगा सी एस टू डबल बॉंड सी एस सिंगल बॉंड सी एस टू डबल बॉंड सी एस टू तो मतलब आपके पास के अगर ब्यूटा डाइन ब अच्छ नेक्स देखिए कि आपको को और क्यों के सब्सक्राइए ठीके न तो कॉंग का सब्सक्राइचे के साथ साथ एलिमिनेशन भी स्थासो अलकीन के साथ reaction कर सकता है और दूसरे अलकीन के साथ reaction करेगा तो इसको ऐसे तोड़ दीजिए यहां पर प्लस माइनस माइनस को प्लस से जोड़ दीजिए तो यहां पर पोजिटी चार्ज फर्दर रियरेज्मेंट करा होगे तो आपके पास क्या बन जाएगा इस जगे सिंगल बॉर्ण में कनवर्ट हो जाएगा तो इसका अंसर विड़ा कौन सा आएगा सेकेंड ठीक है जाए तो कार्भो कटन की मतलब की अश्ग आपनि र्रेजिएंस की वज़र से जिया थी तो फोर्थ एसके जए साथ इसाथ बेड़ेंस में और इंडर इशा का को फ। यह यहां पर पलैस ए वाला गृर्प पीर तो सब्से जाइँ तो40 वाथ ओन लग रहा है और उसके बाद में आप पास फंस्वल उसके बाद में थर्वल आएगा तो एसन वन की रियक्टिविटी का ओडर हो जाए ठीक है नेक्स देखिए अगला प्रोब्लम क्या कर रहा है इलेक्ट्रोन एफिनिटी की तर्म में देखना है तो देखो अगर बाइद वे नाइट्रोजन देर का हो यहां पर आपके पास क्या देर का हो फॉस्परस यहां पर ऑक्सिजन सलफर यहां पर क्लोरीन स्वारी फ्लोरीन यह अबात करें एकन च्छारीन की अर्ड यह ढोगी ऑड़ि ठीक है कि फुर्वाद में arada पे अघ्वुरीन की अक्षिजन व्क वाक्षिजन की में अघ्रजिच्ट रखें यंदि ने दंख बात करें तो अगर ग्रात करें और ऑप अगर कि यह विए ने में अच्छिजण अगर देखा जाएं तो नाइट्रोजन के पास P3 और पीटरी हाफ फिल्ड हाफ फिल्ड एलेक्ट्रॉन ओले इस्टेबल उते लेक्ट्रॉन लेना पसंद नहीं करेगा और यह स्वज़े से इसकी एलेक्ट्रॉन एफिनेटी ने एलेक्ट्रॉन एफिनेटी वैल्यू कार्बन की मुकाबले में किया होगी कम इसका मतला इसका आंसर को साइगा बड़ा सेकिन वाल आजाएगा ठीक है चलो कि नेक्स देखिए कि सिंपल प्रॉब्लम में आपको बताना है कौन-कौन से कंपोंड क्या-क्या से मैच कर रहे हैं एन एन थरी को क्या कहते है सीले सॉल्ट पीटर तो एक आपके पास क्या कर सीले सॉल्ट पीटर का मतलब भी आ जाएगा ठीक है लम यह वाला जो है सोडिय इसके मैक्रो कोस्मिक सॉल्ट होता है चीसका आंसर सी सब्सक्राइगा ना-सी उत्री को क्या किकिंग क्या कहते ृधी आध्य को मैच करना चाहिए भी-c-a-dbc-a-dbc-a-dd 2 बाली जांग के समय को इसका अग्ला वाला प्रॉब्लम क्या कह रहा है कौं सा स्टेट मेंट और करक्त है मिलक औप लाइम इस सप्पेस्ट हो क्यल्टियम अइड्रोकसाइड जए अब लाइम वाटर अगया तो इसका मतलब यह समझ जाए कि वह सॉलूशने टू सोलुशने तो मेंलक आप लाइम वेटर इस क्लिए शुलुशन ऊप सीयुआ प्लाइम वोटर आगया तो वट लेजर की रूप में वर्क करता है तो चार यह ओप्षन आपके पास क्या हो जाएंगे सही हो जाएंगे, ठीक है? 42 वला प्रॉब्म, र्यक्षन बेस्ट प्रॉब्लम है, यह बड़ा, CACO3 को इतब करोगे, तो यहां पर क्या बन जाएगा? सीय एओ प्रिवर्ट कर दो सीयो प्लस साथ में फूरी निकल जाए कि शीयो का इड़िलाइस करो के वाटर के साथ रीक्षिन करो तो केल्सिम एट ऑक्सटिय बन जाए और याद करो अगर मैं इसको क्लोरीन के साथ रियक्षिन करो तो यह वाला क्लोरीन जो है विभी हग्ला विचाण दीपोलोविं एक जिस्ट इग इन लिक्विडार वों टंपरे देगो हच टू में हीड्योजेन बॉन नी कि वज़े से क्या होगा अग्निक में अग्विडारा ह martyr निद्व तो कि फोलो में अटो हुआ तो प्रॉम में पाए जाए हिए तो कि एग जनली ठीक है ना, Central atom same हो, and Terminal atom different हो, तो Size से आपको चेक, ना, Size बढ़ी होगी, तो इसका मतलब इसका बांड एंगल बढ़ जाएगा, तो सबसे ज्यादा बांड एंगल किसका होगा, Ni3 का आ जाएगा, ठीक है, तो First आवला अंसर आ जाएगा, इसका, Next चलिए, आगे, आपको बताना है क्या है, bond order बताना है, ठीक है ना, तो देखो, O2 positive का bond order, O2 positive का मतलब 8 और 8 कितना, 16 प्लस 2 मतलब 14 electron, इसका bond order 3 के बराबर आएगा, और यह वाला 15 electron मतलब 2.5 और यह वाला कितने है, 16 electron, O2 minus, O2 minus मतलब 16 और 70, 17 का मतलब approximately 1.5 का order आ जाएगा, ठीक है, तो bond order का क्रम increasing order में यह रहेगा, तो फर्स्ट वाला आंसर आजाएगा, ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है, नेक्स्ट देखिए, क्या कह रहा है, maximum conductivity बताना है, conductivity की value जो है, number of ions के उपटे बेंड करेगी, इसमें number of ions 0 बनेंगे, ठीक है, इसके अंदर number of ions 2 बनेंगे, इसमें number of ions कितने बनेंगे, तीन और इसमें number of ions कितने बनेंगे, चार, तो जिसमें number of ions ज़्याद होंगे, conductivity की value क्या होगी, ज्यादा, तो फोर्थ में सबसे ज़्यादा conductivity होगी, ठीक है, ठीक है, बई, को अगर lambda m पूछता, ठीक है, molar conductance पूछता, तो क्या था, bascl2, plus 7 में क्या करते है, h2SO4, minus 2HCl करते हैं, तो अगर lambda m की value पूछते हैं, तो x1 minus x1 plus x2 minus 2 x3 कर लेते हैं, मतलब answer 3 आ जाता, लेकिन यहाँ पे equivalent conductance पूछा है, तो equivalent conductance में एन फेक्टर अल़ड़ी इंक्लूड हो पूछाफा गा ठीक है, फ़यर फिर्ष्ट gettinater będzie पूछेगा, next problem, ढाल देखिए, आपको पूछा क्या है, when lead storage cell is charged, lead storage cell is charged, तब ये वाली reaction बाली reaction होती, PbSO4 को वाटर के साथ reaction रेक्षन करते हैं, ठीक है न, तो water के साथ reaction कराते हैं, तो यहाँ पे क्या बंजाता है PbO2, plus 7 में Pb plus 8 में H2SO4, ठीक है न, Pb plus 7 में H2SO4, मतलब इसके अंदर H2SO4 क्या होता है? फॉर्म होता है, ठीक है न? तो यहां पर आपके पास क्यों होगा है स्ट्व फॉर्मोगा सेकिंड वाला हो जाएगा ठीक है उसका मतलब a-x must be equals to 3x और a is equal to 4x मतलब x की वेल्यू एभाई 4 बाजी और x की वेल्यू एभाई 4 आने का मतलब क्या है कि वन फोर्थ पार्ट चला गया और वन फोर्थ पार्ट जाने में जो टाइम खर्च होता है इसको हम क्या कहते टी वन बई 4 एंग तो इसका आंसर जोगा क्या आएगा थर्थ टी वन बई 4 आए ठीक है भई नेक्स देखे आप 80 वाल प्रॉब्लम क्या कह रहा है सिंपल सा प्रॉब्लम में एड्जॉप्शन का केस है विच आप दी फॉलोविंग कव इस एकोडेंस विट फ्रेंड लिच एड्जॉप्शन आइसो थर्म में आपको पता है कि एक्स बई एम की वेल्यू जो होती है के लौग एक्स बई एम जो होगा वह कितना ऐगा वंग एन लौग पि प्लस लौग के बराबर आएगा थीक एंट लोब जाएगा वन बई एन तो यह वाली एक्वेशन जीगी ना आपके पास लौग एक्स बाई म वरसेस किस के बीच में लौगP के बीच में जो गड़ाप यहां पर आपके पास स्टेट लाइन का जो राफ पह थार से मैच कछलेगा इन्तरस्आप इसका कुछ आएगा यह वेला आज नहीं हो सकता क्योंकर इसमें फैलियो के बराबर दे रहे ठीड़ के आगे देखिए 81 वाला प्रोब्म देखे बड़ा, 81 वाला, the process which is catalyzed by one of the product, तो ऐसी reaction जिसके अंदर product जो है, वो catalyst की तरह भी यो करता है, इस reaction को हम क्या कहते है, auto-catalysis reaction कहते है, क्या कहते है, auto-catalysis reaction, ठीक है, अगला वाला प्रोब्म क्या कहरे है बड़ा, आपके पास product बताने, तो यह ऐसी reaction है, यहां पे आप पास क्या है, OH, H, अगर acidic medium heat up करोगे, तो पहले लॉन पर अप्रोब्म एक्ट्रोन H+, को ले लेगा, और लॉन पर अप्रोब्म एक्ट्रोन H+, को लेगा, और यह वाला living group में अट जाएगा, तो यहां पर कार्बो कट्रेन आएगा, फिर इसका अगर मैं regional structure बना हूँ, तो यहां पर क्या बन जाएगा double bond, और यहां पर आपके पास क्या हैगा double bond, इस जगे पे positive charge, इसमें आगे क्या होगा, इस वाले compound का formation हो जाएगा, जो कि आपका second के अंदर मैच कर लेगा, ठीक है, इस जगे पे आप पर सिस्टेबल कार्बो कट्रेन बनेगा, और उसके बाद में CS3 ग्रूप को क्या करोगे, migrate, तो CS3 ग्रूप को migrate करोगे, तो यहां पर PHPH और यहां पर CS3, यहां पर आप पास क्या हैगा CS3 और यहां पर OH इस जगे पर पोज़िए चाहएगा, और उसके बाद में क्या होगा, OCTATE क्या हो जाएगा, कम्प्लीट हो जाएगा, तो OCTATE कम्प्लीट हो जाएगा, तो इस जगे पर आप पास डबल बॉंट हो आएगा, तो ऐसा जो मैच कर रहा है, वो किस के अंदर मैच कर रहा है, ठीक है, नेक्स चलिए, 34 वाला प्रॉब्म, क्या कह रहा है, ज्यान दीजिए, यहां पे इसको इसमें करना है, देखो, पहले एल्डेडन कीटोन पे अगर बीटा पोजिशन पे आईड्रॉक्सी ग्रॉप आता है, तो वहां पे ऐसा कह सकते हैं, रेट्रो एल्डॉल रियक्शन हो सकती है, रेट्र जहां पे आपके पास भीटा पोईशन पे िटा पही जोड़ द Acts जोड़ देना मौन जाईख़ देखो, यह वाला सीच टू बन जाएगा, डबल बॉॉण. हो और यहां पे आपके आपके बास ओवा जागएगा, और यहां पे ल्यार से यह रियक्सान क्रायं होगी यहां इस जगे पर टेक है तो किते मेंबरिंग बनी वन टू थी फॉर फाइव और शिक्स मेंबरिंग बनी और बाद में हिट अप करोगी तो एक्जेक्ली यह वाला जो है प्रोड़क्ट मैच कर लेगा तो इसका मतलब पहले इसमें इसको इसमें करने के पहले तो रेट्रो अल्ड मैच कर लेगा ठीक अभी थर्टी फाइव अलब प्रॉबम देखिए थर्टी फाइव अलब प्रॉबम क्या कर रहे हैं आपको इसको इसमें करना है एच टू प्लस नहीं नहीं ले सकते क्योंकि दोनों को रिडूस कर लेगा यह भी दोनों को रिडूस कर लेगा इसका कोई कोई सैने ठीक है घ्लाइकॉल लेते हूं तो यहां पर ध्यान दे ग्लाइकॉल लेता है सदे के उसके बाद मैं लेअ जो की रिद्लीज बेसेंट अच्त आत इसको तो इसको sollteus इतर को इसको रेडूस करे किसमें करेंगे और फिर वापिस हाईडरोलाइसिस कराओ के blink रिख्षों तो वापिस यह एां पर रिख्ष न हो जाएगे तो वापिस यह वाला किसमें मियु ड Orig from में convert हो जाएगा तो मतलब आपका answer कौन से आगा फोर्ट वाला आ जाएगा ठीक है नेक्स देखिए कि अगला वाला problem क्या कह रहा है और reaction का sequence दे रहा है तो reaction के sequence में ध्यान दीजी यहां पर double bond है एक्सेंद के साथ reaction करो तो नुक्लोफिलिक एडिशन हो जाएगी ठीक है ना तो यहां से जो प्रोडुक्त बनेगा यहां पर और यहां पर क्या एगा सी त्रिपल बोनें ठीक है ना और अगर मैं लीथियम अलुमिनियुम हाइड्राइड लेता हूं तो इस कंडिशन में य को एक्सपेंड करा हो तो six-member ring बन जाएगा और यहां पर ओज पर पोजिटीश आ जाएगा अब देखो यहां पर लॉन परफ एक्ट्रों ने ओक्टेट को कंप्लीट करा देगा तो इस जगे पर डबल बॉंड आएगा तो इसका आंसर जो है फर्स्ट वाला मैच कर लेगा ठीक है भई नेक्स्ट देखिए अगा एटी सेउन वाला प्रॉब्लम क्या कह रहा है मैच आप दी फोल्विंग आपको बताना है फाइबर कौन कौन से जितने भी नाइलों सोते वो क्या होते फाइबर सोते इसका मतलब फोर्ट इलास्ट्रोमर में जितने भी रबर होते व बूना आ घया ठीक है ना थर्मो सेटिंग पोलीमर में बैकलाइट प्रोपुलर एग्जाम्पल थर्मो सेटिंग का और पीवीसी जो है वो थर्मो प्लास्टिक पोलीमर तर आ जाएग ठीक है ना तो आपको दू वाज 4213 4213 थर्ड के अंदर मैच करा ठीक है बई नेक्स आपको स्टेटमेंट बताना है एनलेजिस आर पैन किलिंग इफेक्ट सही बात है सेगेंड क्या किया रहा है एंटिसेप्टिक कील और एस दे ग्रोट आप माइक्रो आर्गिनिस्म की ग्रोथ को रोगते हैं थर गया करें एंटिस्टामीन इनिबीट दे एक्शन आप की मिचन तो तीन स्टेट्मेंट आपके पास क्या जाएंगे सई हो जाएंगी तो इसका आंसर थर वाल आजाएंगे ठीक है नेक्स्ट बेखिए है तो सबसे पहले हमको bromination करा देंगे देखो मेरी एक्षन के साथ बता दें तो यहां पर नो टू है यहां पर नो टू है ठीक है ना अगर बियार टू एसे डिक हो तो इस कंडिशन में आपके पास यहां पे नो2 आजाएगा और यहां पे यप यहां पर यांपर यई यां भियांच को इस ब्याय को भारण तो पहले इसका डाईियो ढ्याज करें यक्षान करें और अगर HNO2 के साथ reaction करा होगे तो यहां पर BR BR और यहां पर आपके पास क्या है का N2 positive CL minus ठीक है न उसके बाद में CU2 BR2 के साथ reaction करा होगे तो CU2 BR2 से send me reaction हो जाएगे तो इस जगे पर आपके पास क्याएगा BR आ जाएगा तो इसका मतलब पहले तो ब्रोमी निशन करा है उसके बाद में डाई जो टाइशन और लास्ट में आपके फास क्या करके सेंड मेर्स रेक्शन के साथ रेक्शन कर तो इसका आंसर जो होगा वह आपका थर्वाला मैच कर लेगा ठीक है भी 90 वाला प्रॉब्म देकी बढ़ा एकदम सिंपल प्रॉब्म में ज्यादा कोई टफ नहीं है रिच आप फॉलोंग स्टेट्मेंट टू अबूर्ट ग्लुकोज ग्लुकोज की बारे में बताने यह अल्डो एक्जोज अल्डो का मतलब क्यों एल्डेड होना ची होता है और छह कार बनी फिर बाद ने अच्छे के साथ रियक्शन करने पर एन एक्जेंट बनाते यह भी आपको पता ही है यह वाला जो है टूफोर डियनपी टेस इस वज़स नहीं देता है क्योंकि टूफोर डियनपी यहां पर विक नुकलोफाइल की तरह भी हो करता है इसलिए रि पताने इन कंपॉंड को देखो के तो यह के ओपोजिट में आ रहा है और यहां पर भी एक ओपोजिट में आ रहे है तो इसको अगर रोटेट करके दो को यह और इस्ट्रक्चर एक दूस्ते के सह में कोई डिफ्रेंस नहीं तो दोने ही जो है वह आपके पास क्योंगे आइ इतनी ज्यादा होगी इसका मतलब उसकी उसमें स्यों की बॉंड लेंज ज्यादा होगी मेटल पर इलेक्रों डेंसिट सबसे ज्यादा किसमारी सेकेंड मेर क्यों वी माइनस टू में एलेक्रों डेंसिट सब ज्यादा इस वज़े से आपके पास क्योंगी स्यों की बॉंड सबसे ज़्यादा जाएगी कि नाइंटी थर्ड वाला प्रॉब्म देगी बड़ा एने टू एफी सी एंद्वाइव एनों यह वला है सोडियम नाइट्रो पूसाइड ठीक है ना ध्यान दीजिए सोडियम नाइट्रो पूसाइड के अंदर एनों जो होता वो पोजिटिव हो नाइटी फॉर वाला प्रॉब्म घ्यान दीजिए तो इफ्यक्टिव एट्मिक नंबर ऑफ सी ओ देखो यहां पे आपके पास क्या रहे स्यों एन की वेली जो है वो कितनी आरे 35 अब इस्टिबिलिटी गैन करने यह तो इस्टिबिलिटी गैन करने के लिए एन की वेली कित ना दूसरा केसे अगर इसका डाइम रशनहा करा देते हो तो डाइमरे संसे आपके पास स्यो टूसी ओ का हॉल एट वाला कंपोड बन जाता है जिसमें आपके पास एक्स्ट्र एक डील्टा बांडा था डेल्ता बांड की वजह से आप पास इल्यक्ट वाट जाते इसके केस इसमें कोबाल्ड की एन की वेजिए 36 आजेगे तो दो तरीक एक तो डाइमरेशन करा दो और दूसरे आपके पास क्या करा दो रेडक्शन करा दीजिए ठीक है भई ओक नेक्स चलिए नाइंटी फाई वाला प्रोप्व्ण आपको क्या पूचा है ऐसली क्या पेख तो एसलीक में आपको ध्यानक में जिसकी मैटल की ऑक्षण श्टेट सीच सबसे जञदाए गे इसमें एमन प्लस-एवने तो प्लस-इवन हाइस्ट वाली ओक्षण श्टेट करें तो पहले तो कॉपर नाइट्राइट देगा भी प्लस साथ में ओटू दे देगा ठीक है लेकिन फर्दर और इटप करें तो यहां से आपके पास क्यों को पर का ऑक्साइड प्लस साथ में अटू बना देता है तो इस ट्रॉंग लीट अपका मतलब क्या हुआ यहां पर सब्सक्राइट का फॉर्मिशन हो जाएगा ठीक है नेक्स्ट देखिए है नाइंटी सेवन प्रोब्लम क्या कह रहा है रोस्टिंग प्रोस्टिज एप्लाइड फॉर्दी वीच आप दी फॉलोविंग ओर्स रोस्टिंग जो है वो सल्फाइड ओर के लिए लागू करते ग देखें अगे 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 नाइंटी वाला प्रोब्लम क्या कह रहा है और एंटू केन बी प्रिपेड बाएं अमोनियम डाइक्रोमेट को हीट अप करते हो तो यहां पे नाइट्रोजन गेस प्लस साथ में सियाट्व थी प्लस साथ में एच्टू निकलता है तो हीट अप करोगे तो प्योर नाइट्रोजन गेस अप्टेन होती है और अमोनियम नाइट्रेट को अगर आप हीट अप करोगे तो क्या बनेगे एंटू प्लस साथ में अच्टू ठीक है ना एवरेज रूल लगा दोगे कैटायन और एनन के अंदर दोनों में नाइट्रोज हो जाएगी थीग है Whenever 99 वाला प्रॉड्ल म्हा कहारा भी यहां पर लोटेन गोपी फोरोटेन केस्टक्चर के अगर बात करो तो आपको पता होना चाय ही यहां पे ऑक्सिजन यहां पर होडी ऑक्सिजन अ यहां मिझा आपके चाहिग हुए just this क्या होती जादा तो ऐसे कितने आरहें आपके पास चार आरहें इसलिए इसका अंसर क्या आएगा फोर्ट वाला जाएगा ठीक करें अंड्रेर वाला प्रॉब्लम क्या करवड़ा पी-सल 30 का है डिलाइस करा रहे हो और अगर मैं पी-सल-3 खाइड़ोलाइस करा हूं तो क्या बनता है है एस त्री प्यो थी प्लस रात में एस सेल का फॉर्मिशन हो जाता है ठीक है न इसका फर्स्ट वाला आंसर आजए ठीक है भाई थैंक यू वेरी मुच गुर्मान स्टुडेंट्स तुडे विल बी डिस्कस दे फर्स्ट टेस्ट सॉलुशन ऑफ दे सेक्शन ऑफ दंगल ठीक है डीजियम तो आज बच्चों हम यहां पर आपके नीट के सेलेबस से डिलेटेट पूरा जो कंप्लीट सेलेबस से उसको कवर अप करते हुए एक टेस्ट पैपर हम यहां पर सॉलुशन डिसक्रशन करेंगे ठीक है जो पूरा एंटी आसी बेस्ट और नीट लेवल के उपर बेस्ट है तो चलो बच्चों हम यहां पर आज का सॉलुशन स्टार्ट करते हैं तो देखते हैं बच्चों यहां पर पस्ट कोस्टिन क्या लिखा हुआ है आपको एक पार्टिकल की वेलोसिटी गीवन है ठीक है मीटर पर सेकिंड में अंडर दा होना चाहिए ठीक है तो बच्चों अगर हम शक्ति की बात करेंगे यहां पर तो सॉलुशन के अंदर देखें इटा ताक्ष्री शक्ति इटा पी बराबर क्या लिखा आता है एफ सदीश डॉट वी सदीश ठीक है यह बल और वेक का डॉट पोड़क्ट होता है अदीश वेक सदीश अगर हम यहां पर देकें तो पहले हम बल सदीश लिख देता है बल आपको दे रखा है 20 I ke 15 J K और माइनस के 5 K क इसको डॉट करेंगे हम वेक सदीश ठीक है तो आपको बेटा यहां पर वेक सदीश दे रखा है कितना है 6 I ke माइनस के 4 J K और प्लस के 3 K K क बराब तो dot product में बच्चों हम i को i के साथ, j को j के साथ और k के साथ बुना कर देते हैं, तो आप देखोगे यहाँ पर 20 को आप बुना कर देंगे, 6 से, इसी तरीके से 15 जो है, यह multiply हो जाएगा, minus 4 से, ठीके, और minus का 5 जो है, यह multiply हो जाएगा, किस से आप से, 3 से, ठीके, तो बस हमा माइनस के 60, ठीके, फिर माइनस के 15, ठीके, तो 120 माइनस 60, आपका 60 हो जाएगा, 60 माइनस 15 अगर आप करेंगे, आप पर तो 45 आएगा, ठीके, तो that will be equal to the 45 Joule per second, ठीके, जो power की unit भी होती है, जिसको आप वाट भी लिख सकते हैं, ठीके, तो आपकी इस question का data जो answer जाएगा, वो हो जाएगा बेटा आपका second option, ठीके, 45 Joule per second, clear, चलो go for the next question, ठीके, देखते हैं बेटा क्या लिखा हुआ है, the speed of a bot is 5 km per hour in the still water, ठीके, it cross the river, of the width, river की width बेटा आपको दे दिए 1 km, along the condition, आपको दे रखी है, shortest possible path in the 15 minutes, ठीके, the velocity of the river, water will be, ठीके, आपको river water की velocity बतानी है, यानि शांथ जल में एक नाव 5 km प्रती गंटे से चलती है, ठीके, एक किलो मेटर चोडी नदी को निउन्तम पत की अनुदीशे 15 मिट में पार कर लेती है, ठीके, तो नदी के जल के प अधी बना दी एटा जिसकी चुड़ाई 1 km दे दी है, अगर नाव को एक बिंदू से ये दूसरा बिंदू ले लेता है, ठीके, तो ये निउन्तम पत यह होता है, अगर इसके long movement लेना है, तो ये सरी किस से move करती है, ठीके, और ये हो जाएगा आपका river का flow, ठीके, और ये ह हमारे पास आएगी net velocity, तो इस question के अंदर अगर आप देखेंगे, तो बोट की velocity आपको दे रहे किट आप 5 km पर आर दे दी है, ठीके, सबसे पहले अगर हम net velocity calculate करें, वी net, तो that will be spelled to distance upon time, ठीके, तो distance कितना कबर होगा, 1 km है, अच्छा time बेटा आपको यहाँ पर minutes में दे यह value जो है, आपके पास आजाएगी, equal to 4 km पर आर, is it clear, ठीके, तो जो net velocity बनती है, यहाँ पर 4 का square, यह value हो जाएगी, एटा 5 का square, और आपको river की velocity जो है, वो आपको find out करनी है, कि river की velocity से flow कर रही है, ठीके, तो आप देखों, यहाँ पर river, V river square कितना आजाएगा, यह हो जाएगा, 25 minus 16 के equal, यहनि that will be equal to 9, ठीके, तो the flow of river will be equal to the 3 km पर आर, ठीके, यह आपके question का answer आजाएगा, I think beta simple question है, theory भी हमने आपर इसके अंदर cover करी है, ठीके, इस question का answer आजाएगा, आपका second option, ठीके, clear, चलो, go for the next question, तो next question देखों बच्चों यहाँ पर, यह dimension का question आगया हमारा यहाँ पर, ठीके, if the force F to length L and the time T, ठीके, are assumed to be the fundamental units, then the dimension of formula of mass will be, आपको mass का formula जो है, F L T की form में आपर derive करके देखना है, ठीके, यानि अगर हम बल को, लंबाई को और समय को मूल बोट राशिया मान लें, तो द्रेवमान की विमा क्या होनी चाहिए, ठीके, तो इसका concept देखों आप यहाँ पर, इसका अतल हम यह कह सकते हैं, की द्रेवमान जो है, mass जो है, किस पर depend कर रहा है, force पर, तो F की power A ले लेंगे, L की power B ले लेंगे, और T की power हम यहाँ पर C ले लेंगे, ठीके, तो अगर आप LHS side यहाँ पर dimension देखोंगे, यह dimension हो जाता आपका M0, M की value 1, mass से रखा है, M की value 1 हो जाएगी, L की power 0, T की power 0, ठी M1, L1, T-2 की power A, length जो है, बच्चो, L1 हो जाएगा, power B, और time यहाँ पर T1 हो जाएगा, power C, ठीके, तो सबसे पहले, बच्चो, हमको ABC यह तीनो values find out करने होगी, तो हम यहाँ पर equations बनाएंगे, तो आप देखों, M1, L0, T0, M2, M2 पर total power जो आएगी, वो A के बराबर आगई, L पर total power हो जाएगी, A plus B के equal, T के उपर total power हो जाएगी, minus का 2A plus C के equal, ठीके, अब दोनों साइट बेटा, हम MLT की powers को यहाँ पर compare करके देख लेंगे, ठीके, तो जैसे यहाँ पर M2 पर power 1 A है, यहाँ M2 पर power 1 है, तो पहली value तो हमको पता चल गई, ठीके, A square to कितना है, equal to 1 है, ठीके, अब इसी तरह के से, दूसरी question अगर हम देखना चाहें, तो हम लिख सकते है, A plus B, जो है, यह किसके बराबर है, 0 के बराबर है, ठीके, इसमें A की value रख दें, तो यह हमने 1 रख दिया है, square to 0, तो B की value निकल कर जाएगी, minus 1, ठीके, इसी तरह के से, T की power compare करोगे, तो minus का 2A plus C, square to 0 हो जाएगा, A की value 1 रख देते हम, ठीके, यहां से अगर आप C की value find out करोगे, तो यह plus का 2 आ जाएगा, ठीके, अब जैसे आपको ABC, 3-0 values मिल गई है, ठीके, हमारी basic equation के अंदर जाएगा formula, तो M का dimension जो हो हो जाएगा, F की power A, यानि 1, L की power B, यानि minus 1, और T की power C, यानि 2, ठीके, तो देखो, चेक करो, इसके अंदर कौन सा option हो गया, बच्चों, हमारा सही, पस्ट option हमारा यहां पर सही हो गया, ठीके, यह हमारी question का answer, ठीके, काफी simple question है, ठीके, जोटीकल, neat level based question है यह, ठीके, चल yes, देखते हैं एटा, इस question के अंदर क्या है, ठीके, a body is strong vertically upward, यानि इसको आप upward direction में थ्रूख कर रहे है, with the velocity U, ठीके, the distance travel by it in the fifth and the sixth second are equal, then the velocity U is equal to, ठीके, यानि एक पिंड को प्रारंबिक वेक U से उर्धवादर उपर क्यूर फेका जाता है, यदि पांच में सेकिंड में चट्मे सेकिंड में तेह की गई दूरिया, एक समान हो तो U का मान कितना होना चाहिए, ठीके, ठीके, अच्चा बच्चों, या पांच में सेकिंड के अंदर तेह की गई दूरिक अम concept यहाँ पर देखते हैं, जैसे आप एक किंड को उपर क्यों पर फेक रहे है, तो यह पि और 16 सेकंड का अतलब 5 से लेके 6 तक की दूरी, यह दोनों दूरियां जो है बेटा बराबर होंगी, यह वाली स्टेक, यानि जब 4 से 5 गए और 5 के बाद रिटन लेकर के 6 तक आए, इसका मतलब यह देखा जाए, तो पिंड जो है, जाने में उपर टोटल टाइम लगाएगा 5 सेकंड और वापस नीचा आने में टाइम लगाएगा 5 सेकंड यानि टोटल टाइम जो बनेगा, वो टोटल कितना हो जाएगा, 10 सेकंड के बराबर हो जाएगा, ठीक है, तो इसका मतलब हम टी स्कल्ट क्या लिख सकते हैं, यहां पर, ठीक है, टी स्कल्ट हो जाएगा 2U माइनस जी टी, ठीक है, तो यू स्कल्ट हो जाएगा आपका जी टी, यहां से टी वन टाइम जो लिखेंगे, वो हो जाएगा, यह तो जाने में लगने वाला टाइम निकाल लिया, ठीक, इतना ही टाइम आने में लगेगा, तो टोटल टाइम जो हो जाएगा, वो हो है ठीक है अब यह calculation बहुत simple होगी बच्चों ठीक है तो 10 को multiply कर देंगे जी से जी की value हमने ले लिए वेटा 9.8 बराबर 2 एंटु यू हो जाएगा इसका लब u is equal to आप लिख सकते हैं 98 divided by 2 इसको आप cut करेंगे तो यह value आएगी 49 मीटर पर second जो आपके इस question का answer है ठीक है यह रोगे concept हमको आप पर तो इसमें बच्चों मारा कौनसा option जाएगा second option is correct ठीक है चलो बच्चों नेस्ट कोश्चन क्या लिखा हुआ है a string breaks if the tension exceeds 10 Newton अगर 10 Newton से ज्यादा tension मनता तो string जो टूड़ जाती है a stone of the mass 250 gram is tight to the string of the length 10 centimeter is rotating in the horizontal circle the maximum angular velocity will be of rotation will be ठीक है यहनि किसी डोरी में तनाव 10 Newton से अधिक हो जाए तो डोरी टूड़ जाती है 250 gram द्रेमान का एक पत्तर 10 centimeter लंबाई कि इस जोरी से बांध करके शेतिश वरताकार पत्में गुमाया जाता है तो अधिक्तम कोणी वे क्या होना चाहिए ठीक है तो जब horizontal direction के अंदर बेटा circular motion होता है तो जैसे ही आपने एक पार्टिकल ले लिया और इसको आप इस सरीके से मूव करा रहे हैं omega square into r तो tension force आपको question है बेटा 10 newton दे दिया है mass बेटा आपको cgs में दे रखा है 250 gram इसको mks में change करेंगे तो 1000 का divide होगा तो 25 हो जाएगा kg ठीक है omega square value आपको यहाँ पर find out करनी है और radius of circle आपको question में दे रखा है 10 centimeter that will be equal to the 0.1 ठीक है अब हमारा question जो है इसके अंदर omega calculate करेंगे तो omega square हो जाएगा 10 divided by 0.25 into 0.1 या फिर लिख सकते हैं 10 into 100 into 10 divided by 25 into 1 के equal ठीक है तो यह कितनी बार cancel हो जाएगा 4 times cancel हो जाएगा आपका यह ठीक है क्लियर तो यह total value जो बनेगी omega square की value निकल करके आ जाएगी ठीक है तो आप देखोगे इसको अगर हम solve करें तो यह value आगी आपके पास 400 ठीक है तो omega that will be equal to the under root 400 यानि यह value हो जाएगी 20 radian per second के equal ठीक है तो आइधिंग बच्चो यह question clear हो गया तो कौन सा option आ जाएगा जल्दी से check करें इसके अंदर हमारा first option निकल करके आएगा that is the correct answer ठीक है चलो बच्चो next question yes देखते हैं क्या question एक कंड को किसी उचाई से गिराया जाता है और उसी उचाई से एक अन्य कंड बी को 5 meter per second वेक से शेती दिशा में फेका जाता है तो कौन सा कतन यहाँ पर सही होना चाहिए अगर आप यहाँ पर देखना चाहें तो इसके अंदर अगर हम डाइग्राम बना है यहाँ पर यह हमने डाइग्राम ले लिया है एक पार्टिकल है जिसको आप ड्रॉप कर रहे है यह सिधा सिधा नीचे आएगा और दूसरा पार्टिकल है एक यहाँ पर आप दोनों को से हाइट से ही फ्रो कर रहे है ड्रॉप कर रहे है एच की वैल्यू दोनों के लिए क्या है यहाँ पर सेम है अगर एच की वैल्यू सेम रहेगी तो तो टाइम पिरिड जो बनेगा डैट विल बी एकवर टू अंडर रूट टू एच अपां जी होगा ठीक है जो दोनों के लिए क्या होगा सेम होगा ठीक है तो इसका अतलब दोनों पार्टिकल ग्राउंड पर सेम स्पीड पर पहुंचेंगे तो वी कें से देट बोथ पार करेंगे तो दो कंपोनेंट आएंगे एक होरीजोंटल कंपोनेंट होगा और एक वर्टिकल रिजल्टन इनके बीच में होगा ठीक है तो टाइम टेकन बाइब बोथ पार्टिकल टू रीच अट दा ग्राउंड विल बी अकर एकवर टू एच अदर बट दा मैगनिटूड आप वेलोसिटी यानि दर स्पीड विल बी डिफरेंट पोर दा पार्टिकल्स अ एंड बी स्पीड डिफरेंट होगी टाइम सेम होगा ठीक है तो अच्छा कोंसेप्चिल कोश्चों होगे अच्छों ही हमारा ठीक है नेस्ट कोश्चन देखते हैं वेटा ये भी आपका प्रोजेक्टाइल कोश्चन नहीं लग रहा है ठीक है अबॉड़ी अबॉड़ी इस थ्रॉन प्रॉम पॉइंट विधर स्पीड वी नौट ठीक है अट अन एंगल थीटा दे रखा है प्रॉम दा सेम पॉइंट एट सेम इंस्टेंट अ परसन इस्टार रेनिंग विद अगॉंस्टेंट स्पीड वी नौट बाय टू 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 कैश दा पॉल इफ यस वाश्ट वी दे एंगल आप प्रोजेक्ट्शन आपके बताना एंगल आप प्रोजेक्ट्शन क्या होता है यानि किसी बिंदू से एक गेंद को ठीटा कॉन प्रोजेक्टायल करते हैं। प्रसुन्ड इस बाउल को तभी गेन कर पाएगा जबु बाॉन पर आणे में लगने वाला टाइम और यहां से यहां तक पर पोड़ तो इसका मतलब यहां पर वैलोसिटी भी यहांगी से तो इसका इस direction में जो component बनेगा ये component हो जाएगा आपका V naught cos theta के बराबर ठीक है तो इसका अतला हम यह कह सकते हैं the speed of the person will be equal to the horizontal component of projection of ball ठीक है तो आप देखोगे V naught से V naught cancel हो जाएगा तो आपके पास cos theta square किता आएगा 1 by 2 तो यहां से theta angle बच्चों हम किता लिख सकते हैं 60 degree के equal इसका अतला ball को हमें 60 degree angle के उपर ठीक है तो इसके अंदर हमारा answer चला जाएगा yes at an angle 60 degree ठीक है clear चलो next question देखते हैं तो बच्चों next question के अंदर देखो question number 8 ठीक है क्या लिखा इस question में the ratio of the weight of a man in the stationary lift ठीक है when it is moving downward ठीक है with the uniform acceleration a is 322 यानि जब lift stationary है और जब downward direction में है accelerate हो रही है ठीक है तो person के weight का ratio आपको given है find out the value of a g की value है g is the acceleration due to the gravity ठीक है तो lift में किसी व्यक्ति के भार का अनुपाद जब lift इसी रवस्ता में हो और जब ये एक समान तोरण a से नीचे का तीशील है तीन अनुपाद दो दे रखा है तो lift का तोरण क्या होना चाहिए ठीक है तो बच्चों इस case के अंदर अगर हम देखे हैं जब lift स्विर होती है तो weight जो होता है mg के बराबर होगा और जब lift downward direction में accelerate होती है तो weight जो होता है mg minus a के बराबर होता है और ये ratio आपको दे रखा कितना 3 by 2 तो एक simple सा question हो गया m से m cancel होगा cross multiply करके हम a की value find out कर सकते हैं तो इसका मतलब हम यह लिख सकते हैं आप 2g स्कल्टू हो जाएगा आपका 3g minus 3a के बराबर ठीक है clear तो हमको यहाँ पर a की value find out करनी है तो 3a स्कल्टू हो जाएगा that will be स्कल्टू g तो a की value निकल कर आ जाएगी g by 3 तो यह आपके question का answer आ गया है तो कौन सा option गया बच्चों हमारा यहाँ पर second option हमारा यहाँ पर correct है ठीक है clear next question a body of mass 10 kg आपके body का mass दे रखा 10 kg इस lying on a rough plane of inclination angle 30 degree दे रखा है ठीक है to the horizontal and the coefficient of friction भी आपको दे रखाये पॉइंट फाइप है the minimum force required to pull the body of the plane will be ठीक है यह खुर्द्रे नत समतल का शेतिस से जुकाव को 30 degree है घर्शन गुणां का मान बेटा पॉइंट पांच है द्रहेमान आपको 10 kg दे रखाये पूछा क्या गया इस question में अब वो important देखो नतल पर उपर की ओर वस्तु को ले जाने में आवशक नुंतंबल किता होना ठीक है तो अगर हम बच्चों यहाँ पर inclined plane के बारे में बात करें तो जैसे यह inclined plane बना देता हूं मैं इसका एक basic concept भी हम सीखेंगे यहाँ पर ठीक है तो यह जैसे हमने block लिखा है ठीक है अब इसका weight mg downward direction में लगता है ठीक है इसके दो component होते हैं यह हम सब जानते हैं यह component mg cos theta हो जाता है यह normal reaction force हो जाएगा n ठीक है इस direction में component जो जाता है वो आपका होता है mg sin theta अब इसको आप उपर की तरफ pull करना चाहते हैं तो कितना force हमको यहाँ पर लगाना होगा वो हमको find out करना है अगर यह upward direction में pull होगा तो इसके उपर लगने वाला friction force होगा वो downward direction में चला जाएगा ठीक है तो अगर आपको यहाँ पर minimum force निकालना है F minimum तो यह किसके वराबर होगा mg sin theta अब यहाँ पर friction force होगा इसी direction में जा रहा है तो यह भी plus होगा जो किसके equal होगा mu n के equal होगा और n किसको balance करता है बच्चो mg cost theta को balance करता है ठीक है तो इसमें से आप देख सकते हैं mg हम कॉमल ले सकते हैं ठीक है bracket में आ जाएगा sin theta angle आपको दे रखा एटा question में 30 degree ठीक है mu की value आपको question में 0.5 और यह value दे रखी एटा cost 30 degree ठीक है तो आप आप देखो हैं आपर सारी values रख देते हैं mass भी रख देते हैं mass कित्ता given है 10 kg है ठीक है g की value हमने 9.8 ले ली है ठीक है sin 30 की value 1 by 2 हो जाएगी plus 0.5 into under root 3 by 2 ठीक है अब यह बच्चो एक calculation है ठीक है इस calculation को जब आप solve करेंगे तो यह value आपको nearly मिलेगी 91.4 newton के equal यानि कम से कम उनको इतना force लगाना पड़ेगा ठीक है तो कौनसा option जाएगा आपका second option यहाँ पर आपका correct answer है ठीक है यह एनलम का question हो गया बच्चो यह हमारा next question two springs of spring constant 1500 newton and the three 3000 newton respectively are states with the same force यानि force की value हमने आपर बेटा सेम लगा रखी है ठीक है they will have the potential energy in the ratio यह दो spring जिनका spring नहीं तांग 15 newton per meter और 3000 newton per meter है तो समान बल से कीचा जाता है तो इस्तिती जूर्जाओं का अनुपात क्या होना चाहिए ठीक है तो वेसे तो वेटा हम इस्तिती जूर्जाओं सब्सक्राइब करते हैं अगर यह पूट कर देते हैं तो यह हो जाएगा एटा हाफ के दिस वन स्कॉल टू एफ अपॉन के का सेम ले रखा है ठीक है तो आपको के टू की वेलु किती देदी है 3000 के वन वेलु किती है ठीक है फिप्टीन अंड्रेट इसको हम इससे कट करेंगे तो यह रेश्यों आपके पास किता आ जाएगा टूइस टू बन के एक्वल आएगा ठीक है तो कौनसा आप्शन आएगा आ अप्शन हो जाएगा ठीक है तो यह मैंना आपको फॉम्ला भी डिराइव करके बता दिया नेस्ट कोश्टिन ठीक है देखो आप उसकोश्टिन के अंदर क्या लिखा हुआ है अब बोम आफ दा मास नाइन केजी एक्प्लोट इन दा टू पीसेज ठीक है आफ दा मास सब्सक्राइब कर सकते हैं तो आप सबसे पहले तो देखिए हम यहाँ पर यूज में लेंगे लोग कंजर्वेशन ओफ लिनियार मोमेंटम यानि पी इनिशल इसकल टू पी फाइनल ठीक है तो इनिशल मोमेंटम तो आपका जीरो हो जाएगा ठीक है एक पीस जो है उसका मा माज जो है वेलोसिटी जो है आपको दे रखा 3 kg जो है इसकी स्पीड दे रखिए टा 1.6 ठीक है और दूसरा पीस जो है 6 है और इसकी वेलोसिटी हम कित्ता लिख देंगे वी टू ठीक है तो अगर हम यहाँ पर वी टू का मौड कैलकुलेट करेंगे तो यह वैल्यो हो है और आप से यही पुछाए गया है कि 6 kg के लिए काइंटिक एनर्ची क्या होनी चाहिए ठीक है तो काइंटिक एनर्ची का फॉम्ला हम यहाँ पर एपलाई कर देंगे जो कितना होगा हाफ एम एम टू वी टू स्पार ठीक है यानि वन बाइटू इंटू इंटू पॉइं जाएगा इसको जब आप सॉल करोगे यह वैल्यू 9.2 जूल के एकवल आएगी जो आपके इस कोश्चन का आंसर है तो कौनसा ओक्शन हो गया वेटा हमारा है आपर थार्ड ओक्शन इस करेक्ट आंसर ठीक है नैस्ट कोश्चन पावर का कुश्चन आगया वेटा देखोएं आपर ठीक है क्या लिखावा है पावर ओफ वाटर पंप इस टू किलो वाट ठीक है जी की वैल्यू गीवन है दे अमाउंट आफ दा वाटर इट कैन राइस इन वन मिनिट टू हाइट 10 मिटर ठीक है यानि किसी पानी के पंप की शक्ती 2 किलो वाट है जी का मांद 10 मिटर पर सेकेंट स्वायर हो तो एक मिनिट में 10 मिटर ओचाहिए तक चलने वाले पानी की मातरा की होनी चाहिए ठीक है तो बेटा हम यहाँ पर शक्ती का फॉर्म्ला लगा सकते हैं अब पावर का फॉर्मला अगर पोटेंशल एनरज किलो इसको हम चेंज कर देते हैं 1000 लिग दिया टाइम आपको दे रहा है यटा वन मिनिट दे रहा है इसको हम सेकंड में चेंज करेंगे तो यह 60 हो गया है जी की वैलिव हमने 10 ले लिए है H की value वेटा हम 10 ले लेते हैं तो ये वेटा 2,0 तो cancel होगे आपके पास तो ये value आएगी 1200 kg लेकिन answer अगर आप देखोगे तो लीटर में दे रखा है यानि volume में दे रखा है तो अगर हम volume निकालना चाहेंगे यहाँ पर तो volume is called to क्या होता है बच्चों mass upon density तो change वापस करना पड़ेगा तो एक मीटर क्यूब जो होता है यह 10 की power 3 लीटर के एकवल होता है तो इसी को जब आप यूज मिलेंगे तो इसको 1.2 को आपको 1000 का multiply करेंगे और यह value आजाएगी 1200 लीटर के एकवल जो आपके इस question का answer है तो कौनसा option जाएगा बच्चों इसके अंदर हमारा 4th option हमारा सही है तो क्लियर नेस्ट कोश्चन यह इस क्या लिखा है the moment of inertia of a uniform thin road तो इसको आपके of the length L and the mass M about an axis passing through a point at a distance L by 3 from the one end तो आपके from one of its end and perpendicular to the road तो यहन्हे आपको moment of inertia calculate करना है एक समान पत्ली चड़की लंबाई L है द्रेमान M है इसका फुस अक्ष के परिते जड़तवागून क्या होगा जो एक सिरी से L by 3 दूरी पर इस सीद बिंदू से होकर के लंबद विजड़ती हो तो बच्चों अगर हम चड़की बात करना चाहें यहाँ पर अगर रॉड की बात करेंगे तो यह रॉड हमने ले लिया है ठीक है यह इसका center of mass होगा और यह center of mass से जाने वाली axis होती है एटा जिसको हम क्या लिखते हैं ICM लिखते हैं ठीक है और आपको यहाँ पर एक axis दे रखिए अब L by 2 में से L by 3 को जब आप subtract करेंगे तो यह वाली length आ जाएगी L by 6 की equal ठीक है तो जब हम यहाँ पर parallel axisorum लगाएंगे तो I बराबर क्या लिखते हैं ICM plus MD square ठीक है यह होती है हमारी parallel axisorum तो ICM value जो है यह तो हो जाएगी ML square upon 12 plus D value जो है यह हम लिखेंगे L by 6 ठीक है तो यह हो जाएगा L by 6 और इसका क्या करेंगे whole square कर देंगे अब यह simple सी calculation हो जाएगी तो यह हो जाएगा ML square divided by 12 यह हो जाएगा ML square divided by 36 ठीक है तो इसको लेकर जब हम solve करेंगे वीटा तो आपकी question का answer आजाएगा ML square divided by 9 ठीक है तो कौन सा option चला गया बच्चों इसके अंदर हमारा इसमें हमारा चला जाएगा एटा second option ठीक है clear हो चुका है यहां तक चलो next question हम दिसकेस्टन में लेते हैं समानता रक्षों की प्रम है parallel axis औरम लगी इस question में yes देखते हैं वीटा क्या है यह भी question the solid sphere roll down two different inclined planes of the same height height यानि यह same way रखा है inclination angle change कर रखा है ठीक है but of course different inclination in both the cases आपको बताना है कि क्या सही क्या गलत होगा इसके अंदर ठीक है तो एक ठोज गोला समान हो चाई से दो अलग-अलग नत्तल पर लुड़कता है जिनका नत्कोंड अलग-अलग है तो इन दोनों इस सितियों में क्या होगा चाल एवं नीचे आने में लगने वाला समय समान होगा ठीक है तो अगर आप डिफरंट इंक्लाइन प्लेन लेते हैं इंक्लीनेशन एंगल वाले जैसे एक इंक्लीनेशन एंगल ये थीटा वन ले लिया है एक का इंक्लीनेशन एंगल आपने थीटा टू ले लिया है ठीक है लेकिन यहाँ दोनों के इस के अंदर इटा हाइट क्या है यहाँ पर सेम है अगर height same होगी तो ball की initial energy जो होगी वो potential energy होगी mgh तो जब हम energy conservation लगाएंगे तो यह energy तो किसमें change होगी काईटी का energy में change हो जाएगी यहाँ पर ठीक है तो दोने ही situation में h height क्या यहाँ पर same है ठीक है तो ground पर पहुंचने पर जो speed gain होगी वो दोनों ही situation में क्या होगी सेम होगी लेकिन time की value बेटा different होती है जब आप time calculate करते है तो acceleration जो होता है that will be proportional to g sin theta हो जाता है ठीक है clear तो इसकी situation के अंदर अगर हम देखना चाहें time की बात करेंगे तो time different होगा ठीक है और speed जो होगी वो सेम होगी तो देखते हैं ए करेगा second option में कर रहा है चाल समान होगी परन्तु नीचे आने में लगने वाला समय अलग-अलग होगा ठीक है क्योंकि inclination angle different है ठीक है तो इसके इंदर हमारा option चला जाएगा बच्चो second option clear next question कर लिखा हुआ है, Travis and gravity, the s-cap velocity from the Earth is VE..if a body is projected with a s-cap velocity to VE.. इसका अंतलब बटा definitely जो body है वो अर्थ के gravity फिल साइस के आफ पर के space में चले जाएगी और क्यूंकि यहां पर velocity जो है इसका अतलब जो बॉड़ी है डाट विल भी इन दर इंटर पनेटरी स्पेस यानि बॉड़ी जब वह स्पेस में एंटर होगी तो किसी स्पीट से एंटर होगी वह आपको कैलकुलेट करना है तो प्रत्वी की सते पर प्लायन वेक वी है ठीक है पिंड को टू वी एक से प्रक बी स्पीड चल टू V स्कॉर माइनस V E स्कॉर ठीक है तो प्रोजेक्शन स्पीड जो दे रखे एक टाप ने 2 VE दे रखे है इसका आप स्कॉर करेंगे यहां पर VE का स्कॉर हो जाएगा तो यह वैलिव आयेगी 4 VE स्कॉर माइनस VE स्कॉर ठीक है तो इस बं वैलिव will be called to under root 3 BE यानि जब body space में enter करेगी तब उसकी speed जो होगी ठीक है वो root 3 BE के equal होगी ठीक है तो इसके अंदर वेटा हमारा correct option चला जाएगा option number 3 clear? next question the orbital speed of an artificial satellite very close to the surface of earth is V0 then the orbital speed of another satellite at a height equal to the 3 times the radius of earth will be ठीक है यानि आपको यहाँ पर यह का गया है कि एक satellite है ठीक है हिंदी में भी देखते हैं वीटाइस question प्रत्वी तल के सन्निकट परिक्मा करने वाले करतिम उपगरे की कक्षी चाल V0 दे रखी है प्रत्वी तल से इसकी तरिज्चा की तीन जुनी उचाई पर परिक्रमान करने वाले क्रतिम उपगरे की चाल क्या होने ही चाहिए ठीक है तो यहाँ पर वेटा आप अगर देखोगे देन दा ओर्बिटल स्पीड अफ अनादर आटिफिशल सेटलाइट एट हाइट इकवर तो थी ताम्स ठीक है तो जब यहाँ पर close satellite की बात करेंगे तो small r r के equal हो जाएगा और orbital velocity आपको दे रखिए v0 के equal ठीक है और दूसरे वाले case के अंदर r' that will be equal to r plus h ठीक है तो यह आपको दे रखा है यह value हो जाएगी आपके पास capital r plus h ठीक है तो यह हो जाएगा r plus 3r ठीक है क्योंकि यहाँ पर लिखा हुआ है trija की तीन गुनी उचाई पर ठीक है प्रत्वी तल से तो यह value किसनी हो जाएगी 4r के equal हो जाएगी ठीक है और अब आपको बताना है कि नई speed क्या होनी चाहिए v- value निकाल लिए है ठीक है तो हम relation use में ले लेंगे तो v- upon v-not जो होगा किसके बराबर हो जाएगा यहाँ पर यह लिखेंगे data r upon r- ठीक है तो यह value तो हो जाएगी capital R यह value हो गई है आपकी 4r इसका अंतलब यह value कितनी आएगी 1 by 2 के equal आएगी तो यहाँ से आप देख सकते हैं v- की value जो है यह value v-not by 2 के equal होगी जो आपके इस question का correct answer है ठीक है clear तो clear होगे बच्चों को यह question ठीक है तो इसके अंदर अगर हम answer देखना चाहेंगे ठीक है तो इसको 1 by 2 को आप 0.5 भी लिख सकते है 0.5 v-not ठीक है तो answer अगर हम match करेंगे तो कौनसा option match हो जाएगा आपका third option match हो जाएगा clear तो three times आपको hide दे रखी from earth surface ठीक है from earth surface ठीक है चलो nice question यस देखो क्या है question a wire suspended vertically from one of its end ठीक है stretch by attaching a weight of 200 newton ठीक है to the lower end the weight is stress by 1 mm ठीक है 200 newton का force लग रहा है ठीक है बन एमेमेम और ज़्यादा stretch हो रहा है elastic energy stored in the wire ठीक है एक तार के सिरे से उड़्दवादा लटकाया जाता है दूसरे सिरे पर 200 newton का बहार बार लगा करके लगाया जाता है यदि भार तार को एक एमेम तक हीसा है ठीक है तो संचीत इस प्रत्यासा उर्जाकिती होनी चाहिए ठीक है तो इस case के अंदर रेटा जो store potential energy चली जाएगी use equal to क्या लिखते हैं 1 by 2 F into delta L ठीक है तो यहाँ पर अगर आप देखोगे force किता लग रहा है आपका 200 newton लगा रहा है और यहाँ पर length में जो increment हो रहा है वो 1 mm है ठीक है इसको आप meter के अंदर change करोगे तो यह 1 divided by 1000 हो जाएगा यह 2 0 cancel हो गई इस 2 से यह 2 cancel होगा तो यह value आजाएगी 0.1 joule के equal जो आपके इस question का answer है ठीक है तो कौन्स option गया हमारा correct first option हो गया ठीक है elasticity का question हो गया बच्चो यह next question काफी सारे हमने anxiety based question यहाँ पर लिए है बेटा नीट लेवल के उपर ठीक है और इस type के question जो है आपको CLC की गुरुनिती और फिजी सी को section के अंदर मिलेंगे ठीक है और DCM first के अंदर भी आपको स्टाइब के questions मिलते हैं ठीक है चलो अब हमने यहाँ पर next question discussion में लेते हैं ठीक है तो आलोग आप वुड आप दा मास 120 kg is float in the water ठीक है the weight that can be put on the drop to make it just sink should be density of wood आपको given है यहनि 120 kg द्रहमान का लकडी का एक ब्लोग पानी में तेरा है इस ब्लोग को पानी में डुबोने के लिए इस पर रखे जा सकने वाले भार का मान कितना होना चाहिए आपको लकडी का जो है घनत भी दे रखा है ठीक है यह सुचेशन जाए वेटा आपके बंसिंग फोर्स वाली बन जाएगी जैसे अगर सपोस करो हमने यह बीका ले लिया है अब यहाँ पर एक वुडन ब्लोग है जिसको कम्प्लीटली हमको डिप करना है ठीक है और इसके लिए हमने आपर इसके उपर एक एस्टा मास रख दिया सपोस करो यह मास कितना रख दिया हमने एक्स रख दिया है जिसकी वैल्यू आपको फाइंड आउट करनी है ठीक है तो इस केस के अंदर अगर आप देखेंगे डाउनवर डाइक्षिन के अंदर जो total weight होगा इसका मास हमने लिया जो आपको question में given है 120 ठीक है तो डाउनवर डारेक्षिन में लगने वाला total weight होगा वह एप्थ डारेक्षिन में लगने वाले point force को क्या करेगा balance करेगा ठीक है और volume जो होगा किसके equal, mass upon density के equal, ठीक है, तो g से तो g beta वैसे भी cancel हो जाएगा, तो यह value आपको दे रखी 120, x mass आपको calculate करना है, water की density होती है, eta 1000, ठीक है, यह mass आपको दे रखा है 120, density आपको दे रखी eta wooden की 600, ठीक है, clear, तो अब आप देखो, calculation के अंदर, यह दोनों 0 cancel हो जाएगा, 20 वार, ठीक है, तो यह total value आजाएगा, आपको पास कितनी, 200 के equal, ठीक है, तो अगर x value आप निकालोगे यहाँ पर, यह हो जाएगा, 200 minus 120, ठीक है, तो x mass आजाएगा, यह 80 kg के वराबर आएगा, यहनि हमको यहाँ पर 80 kg का एक additional weight यहाँ पर रखना पड़ेगा, ठ बच्चों, इसके अंदर हमारा first option सही हुआ, ठीक है, चलो बच्चों, next question discuss में लेते हैं, यह आपका, buoyancy force वाला question हमने concept आपको इसके अंदर सिखाया है, ठीक है, 90 number का question, 0.1 meter cube water at 80 degree centigrade is mixed with the 0.3 meter cube water, यानि water को यह water mix कर दे हैं, ठीक है, at 60 degree centigrade, the final temperature of mixture will be 80 degree top per 0.1 meter cube पानी को, 60 degree centigrade top per 0.3 meter cube पानी के साथ मिश्रित के आया, ठीक है, ठीक है, ठीक है, तो अगर हम यहाँ पर concept लगाना चाहिए, ठीक है, M1, S1, T1 minus T mixture, ठीक है, इस कल्टू क्या लिख देता है हम, M2, S2, T mixture minus T2, ठीक है, high temperature वाला liquid जो हीट रिलीस करेगा, और low temperature वाला liquid जो होता है, वो हीट को गेन करता है, ठीक है, ठीक है, तो यहाँ पर, अगर mass लिखोगे, तो mass हो जाएगा, volume into density, water, ठीक है, water की specific heat weight हम यहाँ पर रख देंगे, वैसे तो यह cancel हो जाएगा, क्योंकि दोनों साइड हमने water ही ले रखा है, और यह value हो जाएगा, यह आपकी 80 minus T mixture, ठीक है, इसी तरीके से यहाँ पर 0.1 into 10 की power 3, mass, specific heat of water, और यह हो जाएगा, Tm minus 60 degree, ठीक है, तो दोनों साइड सेम liquid है, इसलिए specific heat, दोनों साइम से ट्रेकी, cancel हो जाएगी, ठीक है, अच्छा, यह वाली value जाएगा, आपको इसके अंदर 0.3 दे रखी है, clear, यह हो जाएगा 0.3, तो अब आप देखो remaining equation क्या बची है, हमारे पास, 0.1 into 80 minus temperature of mixture, is called to 0.3 T mixture minus 60, ठीक है, तो पॉइंट से भी यह point cancel हो गया, यानि 80 minus T mixture, is called to हो जाएगा, 3 Tm minus 180 के equal, ठीक है, तो इसको अगर हम solve करेंगे यहाँ पर, यह value आ जाएगा, आपकी 180, 180 plus 80 हो जाएगा यहाँ पर, ठीक है, तो this one value will be is called to 4 Tm, is called to हो जाएगा, आपका यहाँ पर, 180 plus 80 के equal, ठीक है, तो इसके अंदर अगर आप 4 का divide कर देंगे, तो 2, 6, 0 divided by 4, ठीक है, clear, यह cancel हो जाएगा, 6 बार चले जाएगे, 24, ठीक है, और 2 बज़ेगा 20 यह नहीं, 5 बार cancel हो गया, तो इसका अतलब ता temperature of the mixture will be equal to 65 degree centigrade, ठीक है, clear हो चुका यह question, तो कौन्स option आएगा, एटा मारा इसके अंदर, first option आजाएगा, clear है यहाँ तक, चलो, next question देखते है हम, the molecular, the molecules of a given mass, ठीक है, have a RMS velocity 200 meter per second at 20 degree centigrade and 1.5 newton per meter square pressure, when the temperature and the pressure of gas are respectively 1.27 and 0.005 tanky power 5 newton per meter square, the RMS velocity of molecules will be, ठीक है, यहनि आपको किसी gas की मात, निश्रीत मातरा की 27 degree centigrade ताप पर, जो है, वेग दे रखा है, ताप 200 meter per second, और दाप का मान दे रखा है, अगर ताप 127 कर दे हैं, और दाप को अगर हम वापत change कर दें, तो अनुग का RMS वेक क्या होना चाहिए, ठीक है, पहली बात तो हम इसके अंदर आपको एक concept पता देता हूं, RMS वेक जो है, वो प्रेशर के उपर depend नहीं करता, अगर आप प्रेशर के उपर कम जादा कर रहे हैं, तो उसकी कोई RMS वेक के उपर कोई effect नहीं पड़ता है, ठीक है, RMS वालो सिटी जो होती है, that will be proportional to the VRMS, is proportional to the under root T, लेकिन एक बात याद रखेंगे, यहाँ पर हम temperature जो है, Kelvin के अंदर रखते हैं, ठीक है, तो अगर हम यहाँ पर V dash upon V लिखेंगे, तो सामने हम लिखेंगे, एटा T dash upon T, ठीक है, तो final temperature जो करा गया है, 127 कर दिया, ठीक है, तो यह हो जाएगा, आपका 400 के equal, initial temperature जो है, वो आपका 20 degree centigrade है, तो यह temperature हो जाएगा 300, तो this one value will be equal to 2 divided by root 3, ठीक है, तो V dash value अगर आपको find out करनी है, तो V dash value आजाएगी V into 2 divided by root 3, ठीक है, और initial velocity आपको question में given है, कितनी है 200 है, तो आप यहाँ पर 2 into 200 करोगे, तो यह 400 divided by root 3 निकल करके आएगा, जो आपके इस question का answer है, ठीक है, तो देखो बच्चो, कौनसा answer हमारा है, यहाँ पर correct हो जाएगा, that will be the second option, ठीक है, is it clear, तो चलो बच्चो, हम यहाँ पर next question का solution discuss करते है, ठीक है, क्या लिखा हुआ है, an ideal gas heat engine operate in the Carnot cycle between the temperatures, आपको यहाँ पर temperatures की values given है, ठीक है, it absorbs 6 into 10 की power 4 calorie, ठीक है, of heat at the higher temperature, ठीक है, amount of the heat convert into the work, आपको work done calculate करना है, यानि एक आधर्ष गैस की उच में इंजान, कार्णो चक्र में 227 डिगरी और 117 डिगरी की बीश कार्य रेते हैं, यह उच चिताब पर इतनी calorie उच माप आउशोशीत करता है, तो कार्य में कितना परिवर्दित होगा, ठीक ह ठीक है, तो बच्चों अगर हम यहाँ पर इंजन की दक्षिता की बात करें, तो दक्षिता जो लिखते हैं, एक टा 1- T2 डिवाइड बाई T1 लिखते हैं, जो किसके बराबर होती है, एक आधर कार्य बटा आउशोशीत उचमा के है, ठीक है, तो हमको यहाँ पर किसकी value calculate कर करनी है, कार्य की value calculate करनी है, तो कार्य बराबर जो हो जाएगा, Q into 1- T2 divided by T1, ठीक है, तो इसके अंदर आप देख सकते हैं, T1, T2 temperature हमको degree Celsius में रखकर के Kelvin में रखने होंगे, ठीक है, तो Kelvin की अंदर जब हम इसको change कर देंगे, तो Q की value तो आपके पास यहाँ पर 6 into 10 की power 4, ठ P2 temperature आपका smaller है, जो हो जाएगा, आपका यहाँ पर 400, T1 जो होता है इटा source का temperature होगा, जो किता होगा 500, ठीक है, तो इसको हम यहाँ पर solve कर लेंगे, तो 6 into 10 की power 4, ठीक है, यह 1 minus 4 by 5 हो जाएगा, ठीक है, तो यह value हो जाएगी, 6 into 10 की power 4 into 1 by 5, ठीक है, तो कुल मिला करके हमको value 1.2 into 10 की power 4 calorie, जो आपके इस question का answer है, ठीक है, तो कौनसा option जाएगा बच्चों हमारा इसके अंदर साही, 3rd option हमारा is the correct answer, ठीक है, clear, next question देखते हम इसके अंदर, क्या लिखा है, next question के अंदर, the coefficient of thermal conductivity depends on, ठीक है, यहीं किसी भी धातों की उच में चालकता, किस पर निर्वर करती है, ठीक है, तापांतर पर निर्वर करती है, शेत्रफल में निर्वर करती है, पट्टिका की मोटाई पर निर्वर करती है, धातों के पदार पर निर्वर करत ठीक है, तो थर्मल कंडेक्टिविटी जो हता है, coefficient of thermal conductivity, जिसको हम k से रिनोट करता है, ठीक है, आप यादो, the rate of heat flow, जो हम लिखते है, ठीक है, clear, the rate of heat flow, dqy dt, ठीक है, that will be the proportional to the cross section area and the temperature depends, divide by the length, जब आप proportion का sign अटाते हैं, तो k लगाते है, constant, जिसको हम thermal conductivity coefficient कहते है, ठीक है, और L जो होता है, यहाँ पर length हो जाता है, तो k जो होता है, k is a property of material, किसकी property होती है, material की property होती है, ठीक है, तो that is a property of material, ठीक है, तो इस question के अंदर हमारा जो सही answer बनेगा, that will be the fourth answer is the correct, ठीक है, तो k जो है, thermal conductivity, material पर depend करेगा, different types के materials के लिए, conductivity, thermal conductivity भी different होती है, ठीक है, is it clear, तो next question बेटा, discussion में लेते हैं, ठीक है, क्या लिखा हुआ है, and electing motor of the mass 40 kg, ठीक है, mountain on a vertical spring, each of the having the constant 4000 newton per meter, the period with which the motor vibrates vertically, ठीक है, तो इसके अंदर अगर हम situation अगर देखें, तो जैसे suppose करो, यह एक motor हम बना देते हैं, ठीक है, जिसके चारो कोनों पर, चार spring लगा देते हैं, यहाँ पर इस तरीके से, ठीक है, यह से हमने spring लगा दी, एक spring यहाँ पर भी लग गई, तो एक तरीके से यह चारो spring जो है, आपकी k equivalent जो बन जाएगा, इस case के अंदर, ठीक है, parallel combination में, that will be is called to 4k हो जाएगा, तो k की value आपको question में given है, 4000 है, तो यह total value हो जाएगी, 16,000 newton per meter, ठीक है, तो time period of the oscillation is given as t square to 2 pi under root m upon k equivalent, is it clear, तो यह हो जाएगा, 2 pi, mass आपको दे रखा data, यहाँ पर 40 divided by 16,000, ठीक है, तो यह 0 cancel होगा, 4 question से आप cancel कर सकते है data 400 बार, तो यह value आजाएगी 2 pi, और under root के अंदर बेटा 400 आएगा, जिसका आप root calculate करेंगे, तो यह 20 आजाएगा, 2 से 20, 10 bar cancel हो जाएगा, तो यह value आजाएगी 10 upon pi upon 10, जो किसके एक पल होगा, 0.314 second के एक पल होगा, ठीक है, तो इसके अंदर बेटा हमारा correct option कौन सा आजाएगा, first option is correct, ठीक है, next question, यह देखिए इस question के अंदर क्या है, टॉपलर का question आगया, एन observer is moving away from the source of the sound of the frequency, 100 hertz with the speed of 33 meter per second, if the speed of the sound is 330 meter per second, the observer frequency will be, ठीक है, यहनि 100 hertz आवरती वाले ध्वनी स्वरोग से एक शोता, 33 meter per second के वेक से दूर जा रहा है, ध्यान दीजेगा, यहाँ पर लिखावा है, दूर जा रह आवरती क्या होनी चाहिए, ठीक है, तो इस case के अंदर वेटा, आवासी आवरती जो लिखेंगे, एन डेश स्कल्टू एन हो जाएगा, फॉर्मला वी मानस वी नोट डिवाइड बाई वी, ठीक है, तो वास्वी का आवरती तो 100 है, ध्वनी की चाल आपको 330 देदी है, प्र इस दि यहां पर, electric field, electricity का question आ गया, यहां रही है, तो आपको यहां पर potential difference बताना है, ठीक है, electric field की value given है ठीक है, और coordinates आपको given है, ठीक है, तो अगर हम यहाँ पर electric field लिखेंगे येटा, vb minus va, ठीक है, vb minus va, इसकल्ट हो जाएगा येटा, integration हो जाएगा येटा, ये e vector dot dr vector लेते हैं, ठीक है, जहाँ पर integration चलेगा, initial position से लेके, final position तक, ठीक है, तो इसके अंदर 1 है, जो 5 i cape minus 3 j cape है, ठीक है, और displacement vector वेक्टर हम यहाँ पर dx i cape ले लेते हैं, dy j cape ले लेते हैं, z direction का कोई roll ही नहीं है, आपर electric field, x, y plane के अंदर है, ठीक है, और ये जो moment हो रहा है, ये moment कहां से कहां तक हो रहा है ठीक है, 4, 0, 3 से लेकर के, 10, 3, 0 तक हो रहा है, ठीक है, तो जब आप इसको dot करोगे data यहाँ पर, तो यह integration बन जाएगा, minus integration 5 into dx, कहां से कहां तक, x coordinate vary करेगा, 4, 2, 10, फिर minus, ठीक है, फिर integration minus 3 into dy, और y coordinate जो वेटा vary कर रहा है, वो 0 से 3 तक vary कर रहा है, ठीक है, अब इसको हम solve करेंगे, हमारे question कहां सर आएगा, अच्छा ये value जो है, आपको kilowatt में दे रखिए, clear, तब इस question का solution देखे, एटा, next step में, क्या लिख सकते हैं, 5, minus के 5, x हो जाएगा, कहां से कहां तक, 4 से लेके 10 तक, फिर minus 3, ये y कहां से कहां तक, 0 से लेके 3 तक, ठीक है, इसको हम solve कर लेंगे, अच्छा ये minus minus क्या होगा, हमारे यहाँ पर, plus ब minus 0, ठीक है, तो this one value is called to minus 5 into 6 plus 9, ठीक है, तो this one value will be called to minus के 30 plus 9, ये value आ जाएगी, minus के 21 किलो बोल्ट के equal, ठीक है, यह हमारे इस question का answer निकल करके आ गया है, ठीक है, तो कौनसा option जाएगा, negative में जा रहा है टा, second option is the correct answer, ठीक है, clear है question, चलो, next question discuss में लेता है हम, क्या लिखा है, two positive charges, 12 microcolum and 8 microcolum are 10 cm apart, ठीक है, आपको 10 cm का separation दे रखा है, ठीक है, the work done in bringing the dam, ठीक है, 4 cm closer, दो धनात्मक बिंदु अतावेश, 12 microcolum, 8 microcolum, 10 cm की दुरी पर हैं, तो इन्हें 4 cm तक पास लाने में कितना कार्वे करना पड़ेगा, ठीक है, ठीक है, तो initial separation जो आपको दे रखा है, इसके अंदर 10 cm का दे रखा है, और final separation जो लिया है वेटा हमने आ minus u initial हो जाएगा, तो अगर work done लिखेंगे, तो ये k, q1, q2 बेटा आपके common आ जाएगे, सिर्फ के वर distance separation हो जाएगा, 1 by r2 minus 1 by r1, ठीक है, तो हम सारी values यहाँ पर put कर देंगे, k की value 10 into 9 into 10 की power 9, q1 charge बेटा 12 micro दे दिया, 12 into 10 की power minus 6, दूसरा charge बेटा 8 micro है, 8 into 10 की power minus 6, अब में change करना होगा, ठीक है, तो ये value हो जाएगी, final separation 10 की power minus 2 meter, और this one is equal to 10 into 10 की power minus 2 meter, ठीक है, इसको जब हम solve करेंगे बच्चों यहाँ पर, तो ये joule के अंदर answer calculate हो करके आएगा, तो that will be equal to, ये calculation होगी, जो आप easily solve कर सकते हैं, तो ये answer आएगा, आपका equal to 13 joule, ठीक है, तो third option is the correct answer of this one question, is it clear, go for the next question, चलो बच्चों हम यहाँ पर next question discuss करते हैं, ठीक है, तब potential difference across the capacitance 2 microfarad in the figure will be, यानि चित्र में 2 microfarad धारिता पर विवानतर का मान केता होना चाहिए, ठीक है, अगर आप इस चित्र को देखेंगे, यहाँ पर इस diagram के अंदर ये तीनों capacitor जो है, पैरल में चले जाएंगे, तो इनका अगर हम equivalent निकालना चाहें, तो 6 प्लस 3, 9 और 3, 12 हो जाएगा, 12 microfarad, अब ये दोनों जो हैं, आपके series में चले जाएंगे, तो सबसे पहले तो हम circuit का सी equivalent अगर देखें, तो यह हो जाएगा, 12 into 2 divided by 12 plus 2, यानि ये value हो गया, आपके पास 24 divided by 14 microfarad, तो इस battery से जो total charge अगर हम देखेंगे, कितना move होता है, अगर हम total charge calculate करें, तो total charge की स्कल्टू हो जाएगा, आपका C equivalent into V, तो ये value हो जाएगी, 24 divided by 14 into 70 microfarad, तो पोटेंशल difference अगर आपको देखना है, पोटेंशल difference on 2 microfarad, तो ये potential difference किसके एक पला जाएगा, V is called to charge upon capacitance, तो चार्ज की value हो जाएगा, 24 divided by 14 into 17, और capacitance की value हो जाएगा कितना है, 2, अब इसको हम यहाँ पर completely solve कर लेते हैं, तो 7 की table से ये 10 बार cancel हो जाएगा, ये 2 बार चला जाएगा, 2 into 24 से ये value 6 बार calculate cancel हो जाएगी, तो total answer आजाएगा आपका 60 V, ठीक है, clear, I think ये question clear हो चुका है आपको हम यहाँ पर, तो that is the second option, ठीक है, the total capacitance of the system of the capacitor between the figures A and B, ठीक है, दिएगे चित्र में संधारितरों के निकाए A और B के वीच तुल्य धारिता किती हो नहीं चाहिए, तो आप देख सकते हैं, एटा, ये दो micro और ये दो micro जो हैं, किसमें चले आएंगे, series में, इनका equivalent जो बनेगा, एक micro farad आजाएगा, अब ये वाला 1 micro farad और ये एक micro farad वापास parallel में जाएंगे, तो इनका equivalent 2 micro farad आएगा, ठीके, और ये 2 micro farad फिर 2 micro farad series में चले जाएंगे, ठीके, इनका equivalent 1 micro farad आजाएगा, तो finally ये वाला 1 micro farad और ये वाला 1 micro farad जो है, किसमें जाएंगे, parallel के अंदर हो जाएंगे, ठीके, तो parallel में उनने पर आप यहाँ पर C, A, B की value जो है, ये आपको 2 micro farad के equal मिलेगी, ठीके, जो आपके इस question का second option है, ठीके, next question, क्या लिखा है, a uniform wire of the resistance 36 ohm is bent in the form of a circle, ठीके, the effective resistance between the points A and B, ठीके, 36 ohm प्रतिरोध तार को एक मूलता वरत के रूप में परिवर्तित किया गया है, जैसा कि चित्र में दशाया गया है, तो A और B के बीच, ठीके, आपको ये बताना है, कि तुल लिख प्रतिरोध क्या होना चाहिए, ठीके, तो आपको बेटा ये एंगल दिख रहा है कितना है, 30 डिगरी का है, तो माल लेते हैं कि यहाँ पर एक resistance हो गया, ये resistance R1 है, ये बाकी बचे वायर का resistance कितना ले सकते हैं, तो अगर 36 देखेंगे, तो ये 30 डिगरी जो है, ये पूरे इस circle का कितना पार्ट हो जाएगा, आप 30 के अंदर पूरे circle का divide करोगे, तो ये value जो आ जाएगी, 1 by 12 पार्ट हो जाएगा, तो अगर आप यहाँ पर R1 resistance लिखेंगे, तो total resistance का आप 1 by 12 पार्ट केल्कुलेट कर ल होला resistance हमको 3 हों है, तो इसका अंतलब बच्चा होगा resistance होगा, 36 में से मानस कर देंगे, तो कितना आएगा, 33 हों ठीके, अब R1, R2 बेटा किसमें connect हैं, आपर parallel में connect हैं, आपकर parallel में connect होंगे, तो R equivalent की value हो जाएगी, 33 into 3 divided by 33 plus 3, यह हो जाएगा, 33 into 3 divided by 36, ठीके, इसको जब आ तो इसके अंदर बच्चों हमारा कॉनस option जाएगा, first option is the correct answer, ठीके, clear हो गया question, next question देखते हैं एटाम, circuit diagram question आगया वेटा यह, ठीके, देखते हैं क्या question, the potential difference between the points A and B, ठीके, in the network will be, दशाय के चित्र में A और B के बीच विबानतर क्या होना चाहिए, तो आप देखो हैं आपर यह 5 ohm, यह 5 ohm, और यह 5 ohm, यह 3 जो resistance से किसमें लग गया, series में चले गया, तो इनका total जो बन रहा हो होगा, वो 15 ohm बनेगा, ऐसे नीचे का भी यह, तीनो series में यह 15 ohm हो गया, तो इस पूरे circuit का अगर आप R equivalent देखेंगे, तो यह वाली branch और यह वाली branch पारल मजाएगी, तो R equivalent की value आएगी 15 divided by 2 ohm, ठीके, तो इस circuit से चलने वाली जो main current होगी, ठीके, वो हम देखते हैं कितनी होगी यहाँ पर, अगर main current हम लिखना चाहें यहाँ पर, तो main current वेटा I लिख देते हैं, तो I square 2 क्या लिखा सकता है, एटा V upon R equivalent, ठीके, तो यह value है 2 divided by 15 by 2, तो this one value is called to 4 by 15 ampere, ठीके, अब जब यह current यहाँ पर आएगी, तो यह two equal parts में divide हो जाएगी, यहाँ पे भी current वेटा I by 2 होगा, ठीके, clear, तो अगर A और B के बीच में आपको potential difference देखना है, B, A, B वाली point, ठीके, clear, तो आप देखो कि यहाँ पर total resistance जो है, टैनों हो जाएगा, और इसके अंदर flow होने वाला current है, I by 2 है, यहनि इसका half पर होगे, तो यह 2 by 15 होगा, 5 की table से cut करेंगे, यह 3 bar और य ठीके, ठीके, तो यह हमने potential difference calculate करा है, ठीके, तो इस question के अंदर answer जो है, ऐसा magnitude आपको किता आ जाएगा, 4 by 3 वोल्ड की equal आ जाएगा, ठीके, next question, देखिए इस question में क्या लिखा हुआ है, current I is flowing in a circular arc of wire, whose radius is capital R, ठीके, with subtract an angle 3 by 2 radian, at the center, the magnetic induction B, at the center will be, आर्थ रिजा के वरता का चाप में I धरा प्रवाइट हो रही है, यदि चाप अपने केंदर पे 3 by 2 radian का कौन बनाता है, तो आपको यह बताना है कि center पे चुम्ब की शित का मान क्या होना चाहिए, तो अगर आप center के उपर magnetic field लिखते हैं, तो इसका एक formula लिखते हैं, mu not I divide by 4 pi r into alpha angle, तो यहाँ पर हम alpha angle जो रखेंगे, वो 3 pi by 2 रख देंगे, और हमारे question का answer आजाएगा, तो 20 कल्ट हो जाएगा, mu not I divide by 4 pi r, ठीके, और this one value is called to 3 pi by 2, तो pi से pi cancel होगा, ठीके, यहाँ पर 4 pi r के अंदर, pi cancel हो जाएगा, 2 into 2, 8 हो जाएगा, तो यह answer आजाएगा, 3 mu not I divide by 8 r, जो आपके इस question का answer है, ठीके, तो देखते हैं, चलो बच्चों, कौनसा option match कर रहा है, 4th option यहाँ पर match कर रहा है, ठीके, जो आपके इस question का answer है, clear, next question, if the charge particle projected in a gravity free room, it does not deflected, ठीके, यदि एक आवेशीत कान गुरुत्पु मुक्त कमरे में प्रक्षेपीत किया जाता है, तो यह विक्षेपीत नहीं होगा, ठीके, तो आपको यादो वेटा, अगर एक charge particle चोई, does not defected from its path, ठीके, तो in this situation, we will be equal to the e upon b, ठीके, जैसे हम पढ़ते हैं, यह velocity होगी, यह electric field हो गया, ठीके, और यह हम यहाँ पर magnetic field ले लेता हैं, और तीनों क्या होता हैं, perpendicular to each other होते हैं, ठीके, और जब electric force और magnetic force दोनों ही equal to each other हो जाते हैं, तो particles होता है, that will be moved without any deviation, ठीके, तो इस case के अंदर हम यह कह सकते हैं, आपर, बोथ electric field and magnetic field में भी present, ठीके, दोनों ही present हो सकते हैं, आपर, तो second option है, हमारा question का अंसर जाएगा, theoretical question, a short bar magnet of magnetic moment, आपको magnetic moment given है, ठीके, इस place in the uniform magnetic field, the magnet is in stable equilibrium, कौन सा equilibrium देदे हैं, stable, the potential energy will be, तो एक छोटा चुम्बक जो है, जिसका चुम्बक की आगुन दे रखा है, चुम्बक की शेत का मान दे रखा है, तो इस साही सामय वस्ता में, इसकी सिती उर्जा क्या होनी चाहिए, तो अगर हम stable equilibrium की बात करते हैं, तो stable equilibrium में, उर्जा का formula लिखते है, eta minus k m into b, ठीके, तो magnetic moment आपको दे रखा, eta यहाँ पर कितना 0.4, फिल्ड की value दे रखी 0.16, तो यह multiply करेंगे, तो minus का 0.064, जूल के equal आएगा, जो आपके इस question का answer है, ठीके, तो simple question, कौन सा answer आएगा, बच्चों हमारा इसके अंदर, third option आएगा, clear, next question, इसके अंदर देखते हैं, इटा क्या है, question, the magnetic potential energy stored in an inductor is 20 millijoule, ठीके, when the current is flowing in the inductor is 60 millijoule, ठीके, the inductor is off inductance, यानि एक कुंडली में संचीत उरजा का मान 25 millijoule है, और इसमें बैने वाली धारा आपको कित्ती दे रखी है, साथ मिली एंपेर के बराबर दे रखी है, ठीके, तो आपको ये पूछाए गया है, इसके अंदर की प्रेरख, तो प्रेरण गुणां का मान कितना होना चाहिए, ठीके, तो वेटा, potential energy का हमें एक formula लिखते हैं, ठीके, u square to क्या हता है, half l i square, ठीके, तो u की value आपको given है, 20 millij tool है, ठीके, clear, 1 by 2, l value आपको find out करनी है, और current की value जो है, 60 into 10 की power, minus के 3, इसका हम क्या करेंगे, square करेंगे, ठीके, तो इसके जब आप calculation करोगे एटा, तो calculation करने पर answer आजाएगा, 13.89 henry के equal, ठीके, इसके अंदर आपको जो answer जाएगा, वो fourth option होगा, clear, next question, देखो क्या लिखा हुआ है, transformer का question आगया यह, ठीके, तो primary winding of the transformer has 100 tons, the secondary windry has 200 tons, primary is connected to the AC supply of 120 volt, the current flowing in it is 10 ampere, the voltage and current in the secondary, यहनि आपको यह बताना है कि दित्यकुंडली के अंदर विभाव का मान और धारा का मान क्या होना चाहिए, ठीके, तो बेटा, इसका एक simple सा concept है, अगर हम apply करें, तो V proportional क्या होता है, N, और inversely proportional क्या होता है, current, ठीके, तो अगर secondary का potential divided by primary का potential लिखोगे, तो यहाँ N secondary divided by primary आजाएगा आपका, ठीके, clear, तो आपको number of tons दे रखें, secondary में tons दे दिए 200, primary में tons दे दिए 100, तो यह value आगई 2 के equal, ठीके, तो secondary coil के लिए potential जो बनेग तो यह value हो जाएगी 240V के equal, ठीके, तो यह तो हमने voltage निकाल लिया, ठीके, अगर current की अगर हम बात करेंगे, तो secondary divided by primary, अब यह current जो है, reciprocal हो जाएगा, primary upon secondary number of tons, तो यह हो जाएगा 100 divided by 200, यह ratio आजाएगा, बच्चो, 1 by 2, reverse हो जाता है, ठीके, तो secondary coil के लिए current जोगी, that will be called to 10 divided by 2, क्योंकि primary coil के अंदर 10 ampere flow रही है, तो यह value आजाएगी आपके पास 5 ampere के equal, ठीके, तो देखते हैं बच्चों है, आपर कौनसा option बेटेगा, first option ही correct हो गए है, आपर, ठीके, 240V and 5 ampere, clear, next question, क्या लिखा हुआ है, इन AC's circuit, the reactance of the coil is under root 3 times, the phase difference between the voltage across the coil to the current through the coil will be, ठीके, किसी AC परीपत में कुंडली में प्रतिखा, जो है, प्रतिरोत का under root 3 गुना है, तो कुंडली के सिरोपे विबानतर और इसमें प्रवाई धारा के बीच कलांतर कितना होना चाहिए, ठीके, तो हम अगर कला को निकाले है एटा, तो 10, 5 वराबर क्या लिख देते हैं, एटा हम X upon A लिख देते हैं, ठीके, कुंडली के हम X से लिखते हैं, और ये मान आपको दे रखा है, अंडरोट 3 गुना, ठतिरोट का, ठीके, तो ये कैंसिल हो जाएगा, तो ये मान अंडरोट 3 के बराबर आगया, तो कलांतर कौन जो आएगा, वो आपका निकल कर आजाएगा, 60 डिगरी, जिसको आप पाई बाई 3 रेडियन भी लिख सकते हैं, ठीके, तो कौन सॉप्शन आएगा बच्छों हमारा इसके अंदर, फर्स्ट ऑप्शन इस रेक्ट आंसर, ठीके, नेस्स कोश्चन, ये फोटो एलेक्टिक प्रेट का कोश्चन आगया, ठीके, तो क्या लिखाया है, फोटोन ओफ दा एनर्जी, आपको एक फोटोन की एनर्जी गीवन है, इस इंसिदेंट ऑना मेटा सर्फेस ऑफ दा थ्रेशोल फिक्वेंसी, ठीके, एन दा मैक्सिमम काईटिक एनर्जी ऑफ दा फोटोन विल बी, एक फोटोन दातू की सते पर आपतित होता है, जिसकी लिए डेली आवरती का मान आपको दे रखा है, तो उसरजी फोटोन की एक मी नॉट, ठीके, लेकिन यह आंसर बेटा जूल में होता है, इसको एलेक्ट्रोन वोल्ट में चेंज करने के लिए हम इसमें E का डिवाइट कर देंगे, ठीके, तो H की वैल्यू होगी 6.6, 10 की पावर, माइनस की 34, थ्रेशोल वैवलेन दे दी एक एटा 1.6, 10 की पावर 15, और E की वैल्यू हो जाएगी, एटा 1.6, 10 की पावर, माइनस 19, तो माइनस 19 जब उपर ले जाएगे, प्लस 19 होगा, 19, 15 और माइनस 34 कैंसिल हो जाएगे, इससे यह वैल्यू कैंसिल हो जाएगी, तो यह वैल्यू तो आ जाएगी, आपके पास 6.6 एलेक्ट्रोन वोल्ट, ठीक है, अब हम एक बाद जानता हैं कि फोट्वाटोन की एनर्जी जो होती ही, that will be equal to the work function प्लस kinetic energy, तो the value of the kinetic energy is given as energy of photon minus work function, ठीक है, तो फोट्वाटोन की एनर्जी वैट आपको 8 वोल्ट दे दी है, यह वैल्यू 6.6 है, ठीक है, तो दिस वैल्यू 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 सारे के सारे electron वोल्ट में दे रखे हैं, ठीक है, तो इसके अंदर हमारा correct answer आजाएगा, option number 3, clear, next question, the hydrogen atom that will be related to the atomic physics, ठीक है, if the difference in the energy of the electron n is equal to 2 and n is equal to 3 is e, the ionization energy of the hydrogen atom will be, तो आपको hydrogen परमानों में n बराबर दो और n बराबर 3 कक्षाओं के लिए electronों का अंतर e के फिल्दी दे दिया है, ठीक है, तो आइनन ओड़ जागा मान किता होना चाहिए, तो अगर हम e value calculate करना चाहें, तो e value हो जाएगे आपके पास 13.6 into 1 upon 2 का square minus 1 upon 3 का square, ठीक है, तो यह value हो जाएगे आपके पास 13.6, 1 by 4 minus 1 by 9, ठीक है, n1, n2 value given है, तो e square 2 हो जाएगा 13.6 into 5 by 36, यह हमाए पास एक equation आगी, अब अगर आप hydrogen atom के लिए ionization energy देखते हैं, तो यह ionization energy वेटा 13.6 electron volt के बराबर होती है, फस्ट orbit के लिए, ठीक है, तो अगर आप यहाँ से 13.6 का एक figure निकालेंगे, ठीक है, तो इस figure की value आजाएगे, आपके पास 36 divided by 5 e, और अगर आप 36 में 5 का divide कर देंगे, ठीक है, तो य ठीक है, नेस्ट कुश्चन, और radioactive substance contain the thousand nuclei, ठीक है, and its half life is the 20 days, the number of nuclei present at the end of 10 days, ठीक है, एक रेडियो सक्री तत्प में 1000 आपिक है, इसके अर्दायों आपको 20 दे रखी, तो 10 दिनों बाद शेष नापिकों कि शंक्या कितनी होने ही चाहिए, ठीक है, तो अगर आप रिमेनिंग nucleus निकालेंगे, तो n बराबर n नौ 2 की power n लिखते हैं, अब यहाँ पर n value जो होती है, वो time divided by half life होता है, ठीक है, तो आपको दिन दे दिये वेटा यहाँ पर 10, अर्दायों आपको दे दिये वेटा 20, तो यह value आजाएगी एक बटा दो के equal, ठीक ह तो इसका अतलब n बराबर initial nuclei किते थे 1000 divided by 2 की power 1 by 2, यानि that will be root 2, और अगर root 2 का divide करेंगे, तो आप इसको 0.707 से multiply कर दो, तो यह value निकल कराएगी 707 के equal, यानि इतने nuclei जो हैं, वो remains वे जाएगे, ठीक है, तो इसके अंदर बच्चों हमारा कून सा option आएगा, first option, ठीक है, clear, next question, theoretical question, based on the semiconductor, in the PN junction diode not connected in any circuit, इसी circuit से connected नहीं है, तो क्या क्या option दे रहे हैं, सभी जगे पे विवो समान होगा, एन प्रकार का विवो और एन प्रकार से उच्च होगा, संदी पर एक विद्दुशेतर होगा, जिसकी दिशा एन प्रकार से प्रकार की होगी, संदी पर एक विद्दुशेतर होगा, जिसकी दिशा प्रकार से एन प्रकार होगी, ठीक है, तो बेटा, अगर हम PN junction diode की बात क ते ओंधिर हों कि इस तरीके से ये हमने जंक्षिन बना दिया एंटा ये और यह चंद पर नेगिटिव पार्टिकल सोटे है जो स्क्रेशन्य यहां पर बास्टिव से स्टेश्री होता है ऐसा रियलेक्षों जिसका डिरेक्षन अधी मैनस की एक प्यों रिध्यалог 12 ju जाएगा ठीक है तो इसके अंदर बेटा आपकर थर्ड ओप्शन साही चला जाएगा देर इस अन एलेक्टिक फिल एड़ जंक्शन डिरेक्टेट प्रॉम एंड टाइप साइट तु दा पी टाइप साइट ठीक है यह आपके कोश्चन का सही आंसर हो गया ठीक है नैस आपको यह बताना है यहां पर हमका आउटपूट बन के पॉल चाहिए ठीक है ना इन्पूट्स विल भी ए बीसी तो यह वाला गेट हमारा और गेट है इससे निकलने वाला सिगनल जो होगा ए प्लस बी के बराबर होगा जब यह सिगनल लेदर आएगा यह सी आएगा तो यह जो एंड गेट है इसका फाइनल सिगनल जो बनेगा वो ए प्लस बी डॉट सी के बराबर बनेगा ठीक है और आउटपूट अगर बन चाहिए तो वेटा सी वैल्यू बन के एकपल होनी चाहिए वैसे दिख गया हमको ऑप्शन में है पहले में सी जीरो है इसमें सी जीरो है तो इसका अदला आंसर थाड़ होगा चलो इसको हम चेक भी करके देख लेता है यानि ए प्लस बी डॉट सी इसको बन होना चाहिए तो ए की वैल्यू बन जाएगा तो यह बन इसको बन आ जाएगा ठीक है यह प्रूब भी हो कर दिया हमने आपर तो करेक्ट आंसर इस ठी ठीक है नास्ट कोश्चन विच आफ दा फॉलोविंग वेव हैज अ मैक्सिमाम वैवलेंथ किसकी वैवलेंथ बेटा मैक्सिम होगी तरंग देरे का मान अधिक्तम होगा एक्स रे अल्ट्रा वोलेट रेस इंफ्रा रेडियो एक्टिव और रेडियो वेव तो जो रेडियो अंसर इस पॉर्थ ओप्शन ठीक है ट्रुटिकल वोश्चन है एक्लिया नास्स क्वेश्चन विच रेडियो प्रॉप्टिक्स का कोश्चन है अगे टाई हमारे पास लेंस वाला लेंस हवाला लेंस है फोकल लेंथ एक्ट है अपर्चर अप्टर अप्टर दियमेटर दी इस प्रॉप्ट वाला लेंस का केंदरी भाग को डी वाग व्यास के द्वारा को काला कर दिया जाये तो अब लेंस की फोकस दूरी और प्रतिविम की तीवरिता पर क्या परक पड़ेगा ठीक है तो बच्चों अगर आप इस तरह के से कोई एक लेंस ले लेते हैं और इसका कुछ भाग आप यहां पर काला कर देंगे तो फोकल दूरी पर कोई फरक नहीं परता है क्योंकि वक्रता त्रिचा है यानि रेडियस ऑफ कर वेचा सेम रहते हैं ठीक है तो फोकल लेंद तो अपर्चर के अरिया तो अगर इनिशली आप देखना चाहो अरिया जो था वह पाई ठीक है इसका हमने जो अपर्चर ले रखाए अटार डायमेटर वह डी ले लिया ठीक है तो यह हो जाएगा आपका डी वाइटू का स्पार इसका अंतलब ही हो जाएगा पाई d स्क्वार by 4 ठीक है अगर black polish वाला area दिखा लेंगे हम तिए हो जाएगा pi d y 3 का square ठीक है अच्छा d y 3 कर देंगे हम यहाँ पर तो यह d y 6 हो जाएगा ठीक है तिए हो जाएगा pi d by 6 का square ठीक है तो यह value हो जाएगी pi d square by 36 तो जो remaining area जिसमें से light pass होगी वो कैसे calculate करेंगे r remaining ठीक है तो आप total area में से black polish वाल area को minus कर दोगे तो इनको जब आप separate करोगे तो यह value आ जाएगी 8 pi d square divided by 36 ठीक है तो अगर intensity देखना चाहे हम final intensity i dash divided by initial intensity तो यह final remaining area आ जाएगा ठीक है clear और यहाँ पर i proportional to area बन जाएगा आपका ठीक है i proportional to the area clear और divide by में आपके यहाँ पर आ जाएगा initial area ठीक है तो remaining area जो है यह है आपके पास 8 pi d square divided by 36 और initial area है pi d square divided by 4 तो बच्चों इसके अंदर यह pi d square तो cancel हो जाएगे 4 से यह cancel होगा eta 9 बार तो यह value आ जाएगी 8 by 9 ठीक है तो हमको यही से पता चलिया एटा इसके अंदर पोर्त आंसर आ जाएगा आपका focal length f रहेगा और remaining intensity जो है initial की 8 by 9 ताइम्स हो जाएगी ठीक है clear नेस्ट कॉस्चिन the reflective index of a prism for a monochromatic wave is root 2 ठीक है and the prism angle is 60 degree the minimum deviation angle ठीक है the angle of incidence will be आपको minimum deviation के case के अंदर angle of incidence बताना है एक बढ़नी प्रकाश के लिए प्रिज्म का पवरतानाग दे रखा है प्रिज्म कौन का मान 60 degree है तो नियुंतम विचलंग की सिती में आपको कौन का मान क्या होना चाहिए ठीक है तुम जानते हैं जब minimum division की condition आती है तो म्यू स्कॉल टू क्या लिखते हैं साइन आई अपॉन साइन आर और आर एंगल जो होता है वो एक वाई टू के एकवल होता है ठीक है तो यह वैल्यू आपको पॉश्चन में रूट टू दे गई है ठीक है यहाँ पर आई वैल्यू आपको निकाल ली है और यहाँ पर आप देखोगे तो प्रिज्म का अधा करोगे 60 का अधा कर देंगे तो कितना आएगा 30 डिग्री ठीक है तो अब मैं यहाँ पर साइन आई की वैल्यू अगर कैल्क्लेट करता हूं तो साइन आई हो जाएगा अंडर रूट टू इंटू साइन 30 साइन 30 की अधा करेक्ट आइगा प्रिजवाला की कोश्चन हो गया हमारा कम्प्लीट नेस्ट कोश्चन यह देखें इस कोश्चन के अंदर लिख्या लिखाए यडीसी कोश्चन आगया ठीक है इन दर यडीसी एक्सपरिमेंट इंटन्सिटी अट पाइंट इन पाइड दिफरेंट इस लेंडा बाइट इस इस आई आई नॉट जो दे रहा है डिनोटेट दा मैक्सिम इंटन्सिटी आपको आई अपाउन आई नॉट रिशो फाइंड आफ करना है ठीक है तो हम यहाँ पर अगर आई अपाउन मैक्सिमम तीवरित आई नॉट का रिशो लिखते हैं तो यह रिशो किसके एकवल होता है कॉस्ट इसक्वाइर पाई डेल्टा डिवाइड बाइ लेंडा के डेल्टा जो है यहाँ पर पतांतर हो गया ठीक है यह वैल्यू हो जाएगी कॉस्वाइर पाई पतांतर आपको व वैल्यू निकल कर आएगी थ्री बाइ फॉर्ट एक है तो कॉंसा ओप्शन जाएगा आपका फॉर्ट ओप्शन इस अ करेक्ट आंसर ठीक है क्लियर नेस्ट कॉस्ट्ट नॉट क्या खा गया है फिप्टी केजी पर्सन स्टेंडिंग ऑन दर तो फिफ्टी तॉरी 25 प्लेट अगर आप देखेंगे टोटल फोर्ट हो जाएगा वह त्री एप के एकवल होगा जो डाउनवर्ड डिरेक्शन में लगने वाले टोटल मास को क्या करेगा बैलेंस कर देगा जिसके अंदर प्लेटफों का भी बेटा जाएगा और पर्सन का भी बेटा जाएगा तो इसका अतला एफ वैल्यू जो आ जाएगी इस वन इसको आप इससे कैंसिल कर देंगे यह 25 बार कैंसिल हो गया ठीके तो जो फोर्स बन जाएगा इस वन इसको तो 250 न्यूटन के एक वाला आएगा ठीके तो आइटिंग बच्चों यह कोशन हमको क्लियर हो गया है तो कौनसा अंसर आएगा इसके अंदर सेकेंड ऑप्शन ठीके नेस्स कोश्टन यह देखते हैं इसकोशन के अंदर क्या है टू ट्यूनिंग फोर्क आफ दो फिक्वेंसी टू फिप्टी सिक्सर्स एंड टू फिप्टी एट अर्ट्स आर सांड़े तोगेदर दर टाइम इंटर्वेल बिट्वें दर टू कॉंसेटिव मैक्सिमा हीएट बायदा लिसनर आवरती 256 और 258 की दो सुरितर एक साथ बजाया जाते हैं तो सुरुता द्वारा सुनेगे दो लगातार उचिस्टों के मिद्दे समय अंतराल क्या होना चाहिए ठीक है तो यह टाइम इंटरवेल होता है यह किसके बराबर हो 2.5 सेकंड ठीक है यह आपका समय टाइम निकल करके आ गया है तो यह कौंसा अंसर आएगा आपका पहला अंसर मैक्सिमम से मैक्सिमम वेरिशन के लिए ठीक है नेस्ट कुश्चिन about 5% of the power of 100 watt light ठीक है बल्ब is converted in the visible radiation what is the average intensity of the visible radiation at a distance 10 meter so what शक्ति वाला बल्ब लगबक 5% प्रिवर्टित करता है दस मीटर की दूरी पर औस तीवर्टा का मांकिता होना चाहिए तो हम अगर तीवर्टा देखते है एटा आई तो आई स्कल्टू क्या होता है एटा पी अपॉन एक के बराबर तो पी जो है वो हन्रेट का भी 5% हो जाएगा यह निए 5 डिवाइड बाई 100 इंटू 100 ठीक है और एरिया जो बनेगा एटा यहाँ पर 4 पाई आर स्पार हो जा जब आप सॉल करोगे तो यह वैल्यू आजाएगी 0.004 वाट पर मीटर इस्पार के एकवल ठीक है फ्लेक सिंपल सी कैल्कुलेशन है तो इसकंदर बच्चवा हमारा आंसा जाएगा ठीक है नेस्ट कुश्चन आपको पोटेंशल एनर्जी का एक्स्प्रेशन गिवन है ठीक है यू नॉट और अलफार कॉंस्टेंट एक्स्प्रेशन गिवन है ठीक है तो सबसे पहले तो बेटा हम यहाँ पर कंड के उपर लगने वाला बल निकालेंगे जो किसके बराबर होगा माइनस के डी यू अपाउं डी एक्स के बराबर होगा ठीक है तो सबसे पहले आपको यहाँ पर इस समीकंड को जो है डिफ्रेंशेट करना होगा ठीक है तो कॉंस्टेंट का डिफ्रेंशेशन तो बच् आपका की होता है force constant जिसको हम spring constant भी कहते हैं तो time period जो बनेगा t-scal2 होता है 2 pi under root m upon k ठीक है तो ये value हो जाएगी 2 pi under root m upon k k की value हम किती ही लिख सकते हैं 2 alpha और अगर इस 2 को अंदर ले जाएं तो ये कुछ ऐसे लिख देंगे लिटा pi 4m divide by 2 alpha अगर इसको आप cancel भी करते हैं तो ये answer आजाएगा आपका pi 2m divide by alpha ठीक है जो आपके इस question का answer है और यहाँ पर कौनसा option match होगा है तो आपका third option match कर गगा है ठीक है clear and the last one question of this one test paper yes that is based on the junction diodes in the circuit show containing the two diodes each of forward resistance आपको 50 ohm दे दिया है reverse resistance आपको infinite दे रखा है backward resistance ठीक है if the battery voltage is the 6 volt the current through the 100 ohm resistance will be ठीक है दिये गई परिपत में दो डायोट प्रतेक डायोट का अगर प्रतिरोद जो है पचास ohm है और अनंद जो है पश्य प्रतिरोद है अगर 6 volt की battery लगती है तो 100 ohm में से बेने वाली धारा का मान किता होना चाहिए इसमें से बेने वाला current निकालना है तो सबसे पहले आप देखो ये battery का plus terminal है ये minus है तो D1 जो है ये P जो है plus से जुड़ रहा है ये minus में इसका अंतलब ये forward ये resistance आपको दे रहा है किता पचास हो तो आप देखो के 50 और 150 series में आ जाएंगे 200 हो गया और 500 वापर series में आ जाएगा ठीक है तो ये value जो है आपकी 300 के equal हो जाएगी तो इसका अंतलब इस circuit का R equivalent जो बन जाएगा वो आपका 300 ohm होगा तो circuit में flow होने वाली current जो हो जाएगी that will be equal to 6 divided by 300 इसको अगर आप cancel करोगे 100 ये हो जाएगा 2 तो ये answer आजाएगा 0.02 ampere के equal तो कौन्स option match करेगा एटा हमारा second option is the correct answer तो ये बच्चों हमने इस paper का पूरा solution कर लिया हर question को हमने with theory कवर अप करने की कोशिश करें आपर सारे concept हमने discuss करें है thank you Hello student myself भादादीच team जूलोजी CLC सिखकर मैं आप online platform पर स्वागत करता हूँ हमने देखा कि आपने जो दंगल first आपका paper हुआ उसका आपन solution करने जा रहे हैं इसमें पूरे जितने भी question बने हुए है वो NCRT based बनानी कोशिस की है और वैसे 100% ये NCRT based है NCRT की language को थोड़ा सा modify करके प्रशन को बनाया गया है तो थोड़ा सा आप ध्यान दे कुछ numerical based जो question बनाये हुए है उनमें आपको tricks जो बताई जाएगी उस पर ध्यान दे आप बहुत अच्छे से उस diagram को और दिये हुए conceptual point को आप दिमाग में रखेंगे तो automatic आपको हमेशा के लिए याद रहेगा चलो मैं आसा करता हूँ कि आपको बहुत अच्छे से ये समझ में आएगा और वैसे मुझे ये भी विश्वास है कि आप लोगों का paper बहुत अच्छा गया होगा चलो अपन स्टार्ट करते हैं फस्ट देखो यहाँ पर आया पहला कि निम्द में से कौन सा character ऐसा है जो chordate का नहीं है which of the following is not considered as a chordate character मतलब यहाँ पर important चीज क्या है उसको आपको ध्यान में रखना है important चीज है note जब इस टाइब के प्रशन हमारे पास आते है तो सबसे पहले उसको कैसे soul किया जाता है कि कई बार क्या होता है अपन ये देखते हैं कि उसको हमने पढ़ना था नहीं और पढ़ लिया है तो इससे भी वो गलत हो जाता है तो ध्यान देना है कि जिस प्रशन में आपके सामने note लिखा हुआ है तो उसको पहले आप underline कर ले क्या आया which of the point is not consider as a chordate character इसका मतलब definite ऐसा आपको दिमाग में रखना है कि नहीं वाले point पे आपको उसको underline करना है कि आपको क्या बताना है इसमें अब noto code के लक्षन नहीं है या nerve code के नहीं है या post-renal tail के नहीं है इसमें हम diagram देख लेते हैं कि इनमें से कौन सा character नहीं मिल रहा है तो वो automatic मालूम चल जाएगा तो देखो यहाँ पर आपने देखा कि जैसे अपने एक कोई code का एक टैपिकली code का डाइगराम अपने बनाया यहाँ पर आपके पास आया nerve code यहाँ वाला part आगया noto code इसको आपने कहा है nerve code इस वाले को कहा है noto code यह आप देखते हैं तो यहाँ पर आपके पास gills वाला structure जो pharyngeal gills के रूप में होगा और यह anus वाला part है और इसके पीछे tail है तो इसे post anal tail के नाम से इसको जाना हमने तो देखो क्या है first बता रहा है कि appearance of noto code during all or some stage of life कि यहाँ पर appearance of noto coded noto code during all or some noto code जीवन की कुछ या सभी अवस्ताओं में उत्पन होता है यह तो coded का character है बिल्कुल सही बात है पुछा क्या गया है नहीं दूसरा पुछा है खोकली वा प्रश्ट्री युगमिद्य को paired नाम दे दिया यहाँ पर इसका मतलब dorsal hollow बिल्कुल dorsal side है यह वाला part अमेंसा dorsal होता है और यह वाला part ventral है तो इसका मतलब उपर वाला जो part है dorsal यहाँ तक तो ठीक था कि nerve code वास्ता में dorsal point पे लेकिन यह कह रहा है paired form जबकि यह single embryonic stage के रूप में आपके सामने नजर आता है तो निशित तोर पर आपका answer क्या जा रहा है यह वाला क्योंकि क्या पुछा है नहीं तो इसका मतलब नहीं के हिसाब से यह तो गलत हुआ भ्रोनी अवस्ता में कलोम दरारें या embryonic stage में यहाँ pharyngeal gills present है तो यह भी अपने आप में बिल्कुल 100% सही है और फिर post channel tail तो यहाँ पर post channel tail आप देख रहे हैं तो यह diagram में आपको बताया कि NS के बाद में जो tail आ रही है वो post channel tail के रूप में जानी जाएगी तो यहाँ पर यह भी आपके सामने इसके अनुसार गलत हुआ और यह भी क्यों गलत हो रहे हैं यह वैसे सही है लेकिन पूछा क्या गया है नहीं इसका मतलब आपका answer क्या गया second की कौन सा इसमें से coded का character जो है उसको consider नहीं किया जाएगा तो dorsal hollow nerve code होगा लेकिन यहाँ paired आने से यह answer गलत हो गया मैं समझू बिल्कुल किलियर समझ में आ गया होगा अब चलते हैं next वाले पेवन देखो next क्या कह रहा है नोटो कोट ओपरक्यूलम प्लेकोईड स्केल्स के रुपांतरन से बने दातों से युक्त एक जबड़ा युक्त कसेरू की प्रानी खो जा गया आप उसे किस जन्तु समों में रखना पसंद करेंगे बहुत सिंपल सा है कि ऐसा कोई एनिमल जिसमें स्पेशली आपके सामने एक जॉब्ड वर्टिब्रेई प्रेजेंट है इसका मतलब ये वर्टिब्रा वाला पार्ट है उसके इलावा यहां पर ओसियन विद्दाप्स ओपर्क्यूलम या प्लेकोईड स्कल्स का रुपांतरन बताया गया है लोटो कोड प्रेजेंट है उसके इलावा ओपर्क्यूलम और टीथ मोडिफाई और प्लेकोईड स्कल्स आप अच्छी तरह जानते हैं कि जैसे अपन ने स्कलीर डोन का नाम सुनाये डॉग फिस अब इस डॉग फिस में क्या हम जानते हैं कि इस पर जो स्केल्स परजेंट होती है वो एक इस परकार के रूप में आपके सामने नजर आती है और ये एक तरह से इसको नाम दिया प्लेकोईट स्केल और प्लेकोईट स्केल के साथ आप दूसरा क्या देखते हो ओपरक्यूलम यहां आप जानते हैं गिल्स के साथ ये ओपरक्यूलम वाला पार्ट भी यहां पर आपको दिखाई दे रहा है डॉग फिस जो है वो कौन से गुरूप में रखी जाएगी तो आपको मालूम है यह कॉल्टी लेस वाले पार्ट से रिलेटेड होती है और साइक्लो इस्टॉम्स ऐसा हो नहीं सकता आस्टेंथीस बोनी फिसेज होगी आस्टीको डर्मी यह भी एक अलग टाइप का पार्ट हो गया लेकिन आपके पास क्या है कि इसमें सबसे इंपोर्टेंट चीज आपके पास आ रही है प्लेकोईड स्केल और वो प्लेकोईड स्केल दापतों के बने हुए या उसका रुपांतरन बताया गया है और वो पार्ट एक तरह से कौंडेंट थीस के रूप में जाना जाता है इसका मतलब इसका अंसर जला गया आपके पास सेकिंड कि प्लेकोईड स्केल के आधार पे और कौटिलेस की नेचर के आधार पे कौंडेंट थीस इसका अंसर राइट है इहां पर आया पेरी प्लेनेटा अमेरिकाना में जो डव्लप्मेंट होता है वो डविलप्मेंट या परिवर्दन किस परकार का होता है यह NCRT में जो KOKRISH है उस KOKRISH में पायजने वाले डफलपमेंट के बारे में पूचा जा रहा है कि पेरी प्लेंटा अमेरिकाना में ये जो डफलपमेंट हुआ है ये डफलपमेंट किस परकार का होता है तो आप जानते हैं कि जो larval stage आती है तो इसका मतलब indirect development है इसमें क्या होता है एक semi type का character बनता है और वो character एक तरह से pera metabolas क्या गिलाएगा पेरा या poro metabolas के रूप में जाना जाएगा क्या गहेंगे poro metabolas ये बहुत important है ध्यान रखे NCRT based है आपने देखा निम्न में से कौन सी सरचना जिसमें incomplete cartilage support करते हैं इन में से कौन कौन सी सरचनाएं है जिनमें incomplete cartilage जुपाइट है वो यहाँ पर आपको नजर आएगा हम जानते हैं कि respiratory system में आप trachea branchioles जब इस पार्ट को आप divide करते हुए आगे देखते हैं तो इसमें CR कार के आपको मालूम है छले परजेंट होते हैं अब यहाँ पूछा गया कि कौन कौन सी सरचना में और यह अपूर्ण क्यों है incomplete क्योंकि dorsal side से यह dorsal side से क्या होते हैं absent होते हैं dorsal side में अब जब dorsal side में absent है तो आप मान के चलो यह incomplete UA तो यहाँ पर simple सा आपके कौन कौन से example आ सकते हैं देखो trachea हो गया यहाँ से primary या bronchioles जोगी divide हो रहा है आपको मालूम है T5 पर यह dividation आ जाता है उसके बाद secondary वाली structure में third में फिर initiating bronchioles में भी यह मिलता है NCRT में बिलकुल spasht लिखा हुआ है आपने देखा होगा इसलिए NCRT की line है trachea सही है bronchioles सही है secondary tertiary और initiating अब इसमें कौन कौन से answer ऐसे हैं जिसमें ABCD आ रहा हो तो देखो ABCDE इसका मज़ा आगे पढ़ने की जरती नहीं है इसका answer आपने यहां से कर लिया है बिलकुल किलियर हो गया होगा फिर देखते है next आपके पास आया कैस्टरल इंट्रेंसिक फेक्टर इज concerned with the internal absorption of कि जो कैस्टरल इंट्रेंसिक फेक्टर होता है वो किसकी आंत्रिक आउशोर्षन से सम्मंदित होता है आप पहले तो यह देखो कि यह कैस्टरल फेक्टर जो होता है उसका relation कौन से पार्ट से या डाइजेशन से बन रहा है हमने देखा कि जो ऑग्जेंटिक सेल होती है उस ऑग्जेंटिक सेल से एक पार्ट तो SCL का formation होता है और एक होता है कौन सा कैस्टरल इंट्रेंसिक फेक्टर का अब देखो यह कैस्टरल इंट्रेंसिक फेक्टर या कारक जो होता है यह especially एक तरह से ब्लड जो होता है उस ब्लड के साथ संबंद रखने वाला होता है आपने देखा होगा नीठ में एक इंट्रेंसिक जो फेक्टर था उससे प्रशन आया था तो उसमें पूछा गया कि इसमें इमोपोईसिस पले में कौन सा पाइट काम कर रहा है तो आपने क्या देखा कैस्टल फेक्टर और उसका रिलेशन यहां से और इसका रिलेशन बलड से बनाया जाता है बिल्कुल किलिए रो गया होगा आंसर गया आपका और नेक्स देखो आपसे पूछा गया कि यहां पर कुछ पार्ट जो है छोड़े गए हैं या रिक्तिस्तान हैं उन पर क्या पार्ट आएगा जब इस टाइब के प्रशना आते हैं तो मैं आपको बता दूँ एक ट्रिक बता रहा हूँ देखो उससे आपको याद रहे जाएगा कि जैसे मालो हमने ये टेबल यहाँ पर अपन ने बनाई आपको इस्पेशली यहाँ पर एट्मॉस्पिक फ्रेशर के लिए याट पार्ट आ गया यहाँ पर रेस्पाइरेट्री गेसेस का नाम आ गया यहाँ पर आप देखते हैं एर सेक आ गया यहाँ वाले पार्ट पे है तो ब्लड जो है वो डी ओक्सी वाला पार्ट आ गया यहाँ पर देखते हैं तो ब्लड का ओक्सीजनेटेट पार्ट आ गया और यहाँ वाले पे आपके टीशू वाला पार्ट आ गया यही मैंने यही बनाया है इसलिए आपको यहाँ पर यह वाला टेबुल बनाना था देखो क्या करना है इसमें सबसे पहले O2 हैर उसके लिए A वाला जो पाइट है वो पार्शियल फ्रेशर निकालना है और आप जानते हैं कि किसी भी गेस का पार्शियल फ्रेशर जो निकलता है उसका मतलब होता है कि the percentage of gas into atmospheric फ्रेशर upon 100 As we know that the percentage of oxygen 21% and partial फ्रेशर के लिए यहाँ पर जो फ्रेशर यूजली या 760 upon यहाँ से 100 आप देखते हैं कि यहाँ 159.6 mmHg यहाँ आपके पास मिलता है इसका मतलब यह पका हो चुका कि A वाले में आपके पास 159.6 mmHg वाली वेल्यू यहाँ पर आती है जब यह वेल्यू आपके सामने आती है तो हम देखेंगे कि ज़्यादा अपने को टाइम बेस दी करना है ऐसे प्रश्णों में ज़्यादा सोचने की जूरत नहीं है तो यहाँ आपने देखा केवल इसी में ही आपके पास क्या आ रहा है 159 159 से आपको मालूम चल गया फिर 40, 95, 40 तो इसका मतलब यह आंसर गया मैं अगर इसी टाइप का प्रश्णा आपको बताऊं तो ध्यान रखना यहां से, यहां से, यहां से और यहां से आपको यह ट्रिक्स है जिससे की टेवल याद नहीं करनी पड़ेगी इससे आंसर निकल जाएगा आप जानते हैं यह 40 है यहां पर 40, इस डोट वाले पार्ट पर 40, यहां वाले पर 40 और यहां वाले पर 40, यह 40-40 डिख दे रहे हैं और यहां पर जो 45 है तो यहां पर भी 45 और 45-45 के ज़स्ट डबल करोगे तो 90, यहां आ रहा है तो 90 के आसपास जो रेंज होती है वहां पर 95 इससे अपने कोई स्टेबल को याद कर लेंगे है बहुत इजी तरीका है क्योंकि हम बहुत बार पढ़ते हैं याद नहीं होती है तो इससे आपको यह लाइन इस तरीके से बता दे रही है कि यह जो जिग जैप सेप में आ रहा है वहां तो 40-40-40 होगा और जो यह पार्ट है इन दोनों का 8 जैसे 45 तो 45-45, 90 होता है 90 कोई वेल्यू नहीं है यहापर 95 तो वह यह आइडिया लग जाता है इससे ही आंसर भी निकल जाता है नेक्स देखो यहाँ पर आपने देखा विच अप दा फॉइंग सिरीज रिपर्जेंट दा करेक्ट पैथ आप ब्लड सर्कुलेशन कि ब्लड सर्कुलेशन के लिए सही मार्ग क्या होगा आप अच्छी तरह जानते हैं कि ऐसे प्रश्ण को सोल करने के लिए हमने क्या बनाया जैसे मालो यह हर्ट है इस हर्ट वाले पार्ट से आप जानते हैं यह उपर आपके पास आए यह लंग्स वाला इस्टेक्चर हमारे पास परजेंट है यहां कॉडिक नौच में यह हर्ट परजेंट है यहां वाला पार्ट से यह इंटरेक्ट हुआ यहां से blood निकल के यहां आया फिर body के पास पहुंचा फिर body से यह वापिस से impure blood फिर यहां से वापिस से होता हुआ इस वाले part में पहुंच गया तो circulation किस परकार से हुरा है तो देखो क्या कह रहा है कि बाया आलिंद बाया निले बाया आलिंद बाया निले मतलब left atrium से left ventricle left atrium से ventricle ऐसा दोड़ी होता है देखो कैसे हुआ आप यहीं से ही वो trick से answer निकाले कि सबसे पहले blood कहां को कहां आया आपके पास जैसे मालो यह यहां पर blood आया left वाले part में तो यह हुआ कौन सा यह right atrium यह हुआ आपका right ventricle यह left atrium और यह left ventricle चारों position आपके पास है तो यहां से किस किस तरब जायागा पहले पहला पार्ट जो है जिसे अपन कहें कि यहां पर जो answer बनना है वो कौन सा है दाएं आलिंद से दाएं निले में दाएं आलिंद से दाएं निले में जो पार्ट बना क्यों क्यों कि यहां से यहां को आया तो right से right में आया फिर यहां से निकल कर तो देखो यहां दाएं आलिंद से दाएं निले में आ गया और फिर यह lungs में आ गया और फिर lungs से डाइरेक्ट आप देखते हो बाएं या लेट साइड के अट्रियल पार्ट में आया फिर यहां से आपने देखा लेट के वेंट्रिकल पार्ट में आया और फिर ये बोडी के अंदर चला गया तो जब इस टाइब का प्रश्णा आता है तो ये जो डाइगराम दिया हुआ है ये आप पहले ही बना लें और उसके अकोर्डिंग देखें तो अपने को मालूम चला ये वाला अंसर इसका राइट है चले आगए देखते हैं यहां पर जब इस टाइब के प्रश्णा आता हो मेच वाला तो इसको इस तरीके से नहीं करना चीए कि ये जो पाइट है ये इससे मेच कर गयार ये वाला भाग है वो इस वाले पाइट से मेच कर दिया कई बार गलतिया हो जाती है ऐसे प्रश्णों को करने के लिए हमेंसा आपको इसके सामने आंसर लिखना चीए अगला म तो इसका मतलब आपके सामने फर्स्ट में आपने लिखा थर्ड फिर प्लास्मा तो हमारे को मालूम है प्लास्मा कितना 55% है तो इसका मतलब यहां पर आगया फाइप नंबर फिर हैं सिस्टोल और डास्टोलिक तो यह आपके बलड जो फ्रेशर होता है वी पी जिसमें सिस्टोलिक और डास्टोलिक की रेंज होती है इसमें आप देखते हैं कि जो सिस्टोलिक होता है उसका रेंज होता है 120 और डास्टोलिक का सी तो यहां पर आपके पास यह वाला उप्सन आ रहा है तो second number जाया है यहाँ पर फिर हीमोगलोवीन तो हीमोगलोवीन की मात्रा आपको मालूम है 12-16 ग्राम यह वाला आ रहा है तो यहाँ पर आपने किया यह वाला और फिर heart beat तो यह तो हम जानते ही हैं हमारे पास बचाई एक है तो देखो क्या जिस option में 3, 5, 2, 4, 1 3, 5, 2, 4, 1 तो इसमें ही आ रहा है इसके आधार पर आंसर यह चला जाएगा मतलब ऐसे प्रश्णू को करने के लिए कभी भी क्रोश नहीं करवाना चाहिए simple सा मेश करवा के आंसर दे आप जैसे cardiac cycle वाली स्टेक जहे इस cardiac cycle में आपने देखा कि 0.8 है तो कई बच्चे क्या करते हैं यहां से इसके साथ मेश करवाया तो वो गलत हो सकता है इससे बढ़िया इसके सामने लिखे और फिर आंसर निकाले फिर देखे इसमें 3, 4, 2, 2, और और फस तो इसमें यह वाला आंसर करेक्ट होगा नेक्स देखते हैं उसके बाद आप देखते हैं यहां से आपने पूछा कि इसमें ECG वाला प्रस्न बना हुआ है यह पूछ रहा एक सिंपल सी बात है कि यहां पर एक complete जो part बनता है वो किस रूप से जाना जाएगा तो देखो ECG में आपने देखा P क्या होता है यहां पर ventricle से related part जो होगा वो तो होगा आपका यह atrial part से related part होगा यह तो यहां पर आपने देखा कि दिया हुआ इस्टेक्चर ECG है इसमें कौन सा एक पूरी व्याक्चा गरता है कौन सा correct interpreted part बता रहा है आपको पक्का मालूम है यहां पर पीक पी एंड पीक आर्ट टुगेदर सिस्टोल एंड डायस्टोलिक ब्लड फ्रेसर देखो क्या कह रहा है पी एंड जो आर का सीर्स जो है वो यहां डायस्टोलिक और सिस्टोलिक रखदाप को दर्साता है ऐसा नहीं है पी जो एंड टुगेदर फ्रेसर है वो इसको दर्सा रहा है यह वेंट्रिकल सिस्टोल को दर्सा रहा है और यहां पर रिपोलिराईज़शन को दर्सा रहा है तो इसका मतलब यहां यह पहला तो हो नहीं सकता फिर उसके बाद में दूसरा कह रहा है P is initiating left atrial contraction तो मैं हाली में बोल के गया हूँ कि P केवल left atrial का contraction करता है क्या नहीं यहां left right का मतलब नहीं है contraction या systole of बहुत parts से related होता है तो इसका मतलब ये भी अदूरासा शो किया हुआ है फिर अगला बंदा कह रहा है complex QRS 1 complete pulse कि QRS complex जो है वो QRS एक complete pulse को शो करता है बिल्कुल ये सही बात है NCRT में साप साप लिखा हुआ अगर आपने पढ़ा होगा तो तो इससे अपना answer निकाल सकते हैं सेस यहां पर कह रहा है कि P T initiating total cardiac contraction ऐसा नहीं है क्योंकि T में यहां पर जस्ट आप देखते हैं Repolyization की stage बनती है तो इसका मतलब इसका answer अमारे पास थर्ड चला जाता है चलो next आपने देखा हमने यहां पर फिर वो इस type से आया कि इसने पूछाया कि respiratory capacity और volume आपके सामने यहां पर है और इसमें क्या पूछाया है कि एक ऐसा कोई एक normal प्रशन है जिसमें या वेक्ती जिसमें आपको यहां volume और capacity दी हुई है इसमें आपको क्या करना है दो सम्ताएं और आयतनू के मद्दे सही मेच करना है दो सम्ताएं तो देखो यहां पर अगर मालों में देखो कि यह वाला part जो है वो वास्त में यहां पर क्या हो गया 3000 प्लेस 500 इट मेंस आप अच्छी तरह जानते हो यह IC वाला point बनता है इसमें 500 TV हो गया यह वाला part TV और यह वाला IRV और जब TV प्लेस IRV बनता है तो उसे बोलते है पन IC यहां पर inspire capacity का value था इसका मतलब जो inspire capacity है वो आपके पास यह वाला point शो कर रही है अब इस option में आपने देखा क्योंकि साब दिया हुआ है दो समताओं के रूप में ता इतनू के मद्दे सही मेच करना है तो यह कह रहा है fourth point बिलकुल यह IC है और इसके लिए जो मान है या value है वो कितना है 350 ml और उसके अलावा दूसरा जो है first number RV और RV की value आप अच्छी तरह जानते है 1200 के रूप में आपके सामने आ रही है तो इसका मतलब यह वाला आंसर चला जाएगा confused होने की जूरत नहीं है कि इतना time नहीं दे हम इस प्रश्ण में जो hint बिड़ा हुआ इसके according आप आंसर निकालने की कोसिस करे और जिन बच्चों को अगर मालो confused हो रहा होता है तो फिर यह method है उसको निकालने का आप जानते हैं कि यहाँ पर TV प्लस IRB बराबर IC कहा TV प्लस ERB बराबर EC कहा प्लस TV प्लस IRB प्लस ERB जिसको आपने VC या vital capacity कहा और उसके बाद TV IRB प्लस ERB प्लस यहाँ पर आपके पास बच गया RV तो इसे total lungs capacity कहा इसके आधार पे थोड़ टाइम लग जाएगा लेकिन answer definite निकल जाएगा तो लेकिन हम इस प्रशन में hint मिल रहा है तो क्यू टाइम अपन जादा यूज करें मैं समझू साइद बिल्कुल किलियर हो गया होगा next देखो यहाँ आपके पास simple सा point पूछा है bycaspid and tricapsid ball open when bycapsid or tricapsid ball कब open होते हैं आप अच्छी तरह जानते हैं circulatory system से related प्रशन है यहाँ वाला और यहाँ वाला यह तीन और यहाँ पर आप देखते हैं यह दो वाला point है यह left side यह right side है यह कब open होते हैं आपको मालूम करना है यह कब open हो रहे हैं देखो open जब होंगे जब आपको मालूम है कि इसमें आपके पास ये ब्लरड आएड ट्राइकेपसीड और बाइकेपसीड बॉल कपाट खुलते हैं तो क्या होता है तो यहाँ पर पॉल्वनेरी सीरा ता महा सीरा से रक्त करमशे बाएं में दाएं निले में प्रवावित होता है अगर आप देखते हैं कि इस तरफ पार्ट जो ला रहा है और यहां से आप जानते हैं कि जो ये ब्लरड आया है इस वाले पॉल्वनेरी वेंस की द्वारा ये पार्ट बना है और इस वाले पार्ट से अगर मालो आप देखते हैं तो ये दाए निले वाला पहाग प्रवाइत हो रहा है सिंपल जा है हम क्लोस तो नॉर्मली देखते हैं लेकिन ओपन पूछ लिया जाए तो तो आप जानते हो बाइकेपसिड और ट्राइकेपसिड वोल जब बंद होते हैं तो फस्ट साउंड की स्टेज आपके सामने आती है लब और जब सेमी नूलर की वाली स्टेज आती है तो उसमें आता है तब तो यहाँ पर नॉर्मली क्या होगा बलड फॉर्म, पॉल्मोनेरी वेन, एंड वेना केवा जब इसमें मालूमी चल रहा है तो यह बाकी के अपने टाइम बचाएं पन नेक्स देखो यहाँ से आपसे पूछा गया क्या कि यहाँ पर contraction of muscles जो बताए गई है कि इसमें sliding filament जो हो रहा होता है यह sliding filament मतलब sliding filament में पेशियों में संकूचन कितने समय तक रहता है simple जा point बताया कि जैसे मालूम आपको मालूम है कि यह मालूम मोटा एक myosin पतला actin है यह एक दूसरे पर क्या करेगा मोटा वाला एक जगरेगा यह इसके उपर just क्या करेगा slide करेगा क्योंकि पतला होगा वो slide करेगा मोटा होगा वो एक जगरेगा वो कह रहा है कि sliding method में पेशियों में contraction कितने समय तक यहां पर चलता चला जाएगा simple सी बात है जब हम देखते हैं इस type से तो कौन-कौन से रूप पनेंगे contraction का नाम आ जाए तो निश्चित माने के चलना कि calcium से related point है energy से related आए तो आप जानते हो ATP से related है ज़्यादा सोचने की जरती नहीं है कितने समय तक रहेगा कि यह जो प्लास्म है till calcium present in psychoplasm क्योंकि सार्को प्लास्मा जो नाम दिया है वो सार्को जो नाम दिया गया है यह सार्को है सार्को प्लास्मा में calcium की उपस्तिती तक क्या है यह सार्को प्लास्मा क्यों कहां क्योंकि endoplasmic reticulum को सार्को नाम देते हैं सार्कोप्लाजम की रेटिकूलम ऐसे परजेंट प्लाजम का नाम क्या होगा सार्कोप्लाजम इस कारण से जहां केल्सियम होगा तब तक उस समय तक उसमें कॉंट्रक्शन होगा इंपोर्टेंट है ध्यान रखे ये भी इसमें पूछा है इसमें क्रेक्ट और रॉंग दोनु ढूंडने हैं आपको पहला कहा है कि हुमंस में स्केलेडन सिस्टम में 206 बोन होती है बिल्कुल सही बात है दूसरा गया ये भी बिल्कुल सही बात है टोटल 24 होती है लेकिन पेर्स में आपके सामने बाइस होती है इस्टरनम इस पर्जेंट ऑन दा डॉर्सल साइट और दा बोडी देखो ये चीज आप अच्छी तरह जानते हैं कि यहाँ पर आप देखते हैं ये वाला पार्ट और ये बेक बोन ये डॉर्सल साइड है ये बेंटरल साइड है और ये वाला पार्ट कुन सा हो गया इसका स्टरनम तो इसका मतलब ये स्टेटमेंट तो सही नहीं हुआ सर क्यों नहीं हुआ क्योंकि यहाँ पर ये स्टरनम इस पर्जेंट ऑन डॉर्सल साइड नहीं, sternum आपके ventral side पे present है फिर उसके बाद में all mammals as a top few have 8 cervical vertebrae इसका मतलब ये वाला भी यहाँ पर set नहीं हुआ क्योंकि आप जानते हो कुछ ही ऐसे हैं जिनमें 8 होती है, बाकी तो normally 7 ही होती है आपने मालूम है C7 जो लिखते हैं हम अब इसमें कौन-कौन से सी काउ है उसमें आप देखेंगे 6 मिल जाएगी, brady परस उसमें आप देखेंगे, 8 ये नो मिल जाएगी लेकिन आप धान रखे कि इसमें ये भी रॉंग हुआ है और ribs क्या होती है by sephelic, क्योंकि हम जानते है ज्रिप्स में दो जिसे आप देखते हैं ये वाला पार्ट और ये वाला पार्ट तो by sephelic रूप से होता है तो इसका मतलब यहां सही कौन-कौन से आए पहला सही आया यहां A, B और E सही है C और D रॉंग है तो A, B, E सही और C और D रॉंग तो इसका मतलब यहां पर आंसर कौन सा गया A, B, E और C और D रॉंग मतलब थर्ड आंसर चला जाता है देखो नेक्स वाले पॉइंट में हम देखते हैं यहां पुछा गया इप दा PCT लाइन बाइदा सिंपल क्यूबोईडल ब्रस बोडर एपिथिलियल जब हम वामन्स कैपसूल से नीचे की तरफ आप देखते हो नेक और यहां पर आप देखते हैं तो PCT वाला स्ट्रिक्ट्टर आता है वामन्स कैपसूल में आप देखते हो तो यहाँ इसक्यूमस एपिथिलियल टिशू परसेंट होते है वर्मन कैपसूल में लेकि नेफरोन में हैले के लूब वाले पार्ट पर आप देखते हैं और इस वर्मन कैपसूल पर तो यहां इसक्यमस परकार का टीशू होता है जबकि यहां PCT जो है इसमें पूछा गया कि PCT में किस परकार का है क्यूबोईडल ब्रस बोडर एपितीलिय टीशू परजेंट है बिलकुल सही बात है अगर यह इठा दिये जाए तो क्या होगा आप अच्छी तरह मालूम हैं कि PCT से आपने देखा क्या अकोडिंग टू NCRT कि 80 से 85 परसेंट जो इलेक्ट्रोलाइटिक होते हैं कई जगह आप देखेंगे 75 से 80 है वो कोई बात नहीं हैं बस यह है कि यहां से आप जानते हैं कि बहुत से जो निट्रिंट फिल्टर की स्टेप से होकर आते तो इनको रियॉब्जर्व कर लिया जाता है अब रियॉब्जर्व करेंगे यह वाला पार्ट ये अटा दिया गया तो यहां पर क्या होगा जो यूरी यहां से प्राइड भी हो रहा है पैसी फोम में इसके लाव आप जानते है गुलकोज भी हो रहा है एक्टी फोम में तो ये सब चीज़े हमने देखी तो ये वालब आगी अठा देंगे तो इसका मतलब जो बनने वाला यूरीन है वो खास तोर से यहां पर किस रूप से कहलायागा कि इसमें एक डाइलूइशन वाली स्टेज बन जाएगी है यूरीन फॉर्मड बिल बी मोर डाइलूट नीचे जाने की जुरती नहीं रही क्यों क्योंकि अगला कह रहा है नीचे वाला सोडियम ब जलका विकल्प पूर्णा उस्वसंद नहीं होगा ठीक है सोडियम ब जलका पूर्णा उस्वसंद नहीं हो क्या फैसिलिटेट रियॉब्जरवेशन ऑफ सोडियम एंड वाटर विल नौट टेक प्लेस ठीक है मानते हैं लेकिन ये सब फिर कह रहा है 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 इट्रोजन वा सोडियम अमोनिया का चैना आत्मक रुख जाएगा काउंटर करेंट मेकेनी मे दो नौक जाएगी लेकिन मौर एफेक्टि जो आपके सामने है यही है तो यहां से पानी की मातरा जो है वहा से आ रही है तो ये वाले पार्ट जो है क्योंकि ये तो एक तरह से facilitated stage में भी आ सकता है क्योंकि वहाँ पर diffuse भी हो सकता है लेकिन यहाँ पर अगर यह मातरा वहाँ से अठाई दी गई हो तो इसका मतलर re-observe की step नहीं आएगी और नहीं आएगी तो वहाँ पर urine एक तरह से dilute stage में आ जाता है देखो next अगला बंदा यहाँ पर देखो क्या person कह रहा है यह दी रक्त में ANF factor का इस तरह बढ़ता है क्या rising ANF factor यह वाला factor बंदा है तो यहाँ पर क्या होगा कि ANF factor जो है वो कारेक्स सभी कारिये करेगा छोड़ कर आपको अच्छी तरह मालूम है कि ANF जो antagonistic stage पर आता है वो आपके LD-Sterone और hypothalamic parts से related होता है इसका मतलब यह हुआ कि यहाँ रेनीन angiotensin जो परकिरिया है आप जानते ना रास जिसे अपन कहते हैं रास जिसे अपन ने कहा यह और ANF factor दोनों एक दूसरे का पोजिट है आपको बालों में यह BP को increase करता है तो यह BP को क्या करेगा decrease करेगा इसका मतलब क्या हुआ रेनीन angiotensinogen LD-Sterone system तो उसको एक कारक को छोड़ कर कि यह वाला point बोल रहा है यहाँ पर ANF factor का इस तरह यह जो part है इसको छोड़ कर क्या हो सकता है तो इसका मतलब यह रेनीन अंगियो टेंसीन पर किरिया को प्रेरित करेगा इसको छोड़ कर बाकी जो किरिया हैं यह आप देख रहे हैं तो automatic आपके सामने अलग हो जाएगी बिल्कुल किलियर सा हो गया होगा कोई दिक्कत नहीं है नेक्स्ट अप देखते हैं फाइंड आउट दा करेक्ट ओडर अप नंबर आप बान्स इन दा पार्ट आप इसकल सच एज क्रेनियल बान फेसियल बान हाइड बान और मिडिल यह जैसे हम जानते हैं कि मिडिल यह वाले पार्ट पर बोंस से जो है उसकी संख्या आपके पास तीन है तो इसका मतलब तीन वाला आंसर इसमें जाने के चांस जदा है लास्ट में तीन या तो यह जाएगा यह यह वाला जाएगा अब इसमें क्या है फर्स जो पूछा गया इसमें क्रेनियल पार्ट रूला पार्ट है इसमें कितनी होगी इसके लावब फेषियल तो फेषियल में कितनी हुए चोगडा तो निस्शी थैस दो नुम्बर पे आपके पास 14 आ रहा है 3 पे last पे आपकी यह आ रहा है यह आपका answer हो गया कौन-कौन से हो यह 8 आपके पास cranial है 14 आपके पास facial, hyoid आपके पास 1 है और middle ear आपके पास 3 है, यह भी NCRT से ही आपने देखा होगा कि इसमें साब-साब इतनी संक्याएं लिखी हुई है इसके according यह वाला answer चला जाएगा Next यहाँ आपने देखा कि counter current mechanism से ही पूछा गया DCT और collecting duct का concentration कि जो filter होता है 300 से last में 1200 moss पार्ट वाला आता है जैसे आपने देखा कि यह जो यहाँ वाले पार्ट पर आते आते 300 से यह 1200 वाले पार्ट पर जलक के लिए जो selection की उत्तम किरिया भी दी है इस mechanism को जो नाम दिया गया वो especially counter current के रूप में इसको आपने जाना और यह चीज counter current के रूप में जाना तो क्या हुआ देखो यहाँ पर पहला ही पहला पार्ट है mammals have the ability to produce concentrate urine आप अच्छी तरह जानते हैं कि यहाँ पर यह जैसे हैनले लूप बनाया है दरसे अपन ने यह वासा रेक्टा वाला पार्ट लिया अब आपको मालूम है उपर नीचे यहाँ से चलना होता है जिसकी जुरत होती है उसको दे दिया उसको ले लिया तो यह जो 300 से लेकर 1200 जो मौस पार्ट आया है यहाँ पर यह जलके सेरेक्शन की उत्तम किरिया भी दी है और इसमें mechanism क्या होती है किसके बीच में counter current हो रहा है तो यहाँ पर आप देखो कि जब पूरी किरियाएं चल रही है अगला बंदा यहाँ पर पूँच रहा है कौनसा ऐसा ते बाई counter current mechanism तो है बिल्कुल सही बात है कि यह counter current mechanism है लेकिन यह counter current mechanism है बे अगले ने पूचा क्या है एक ऐसा option पूच लिया जो incorrect stage में है और incorrect stage क्या कह रहा है mammals have the ability to produce concentration of urine vasa recta and lube of henle play the significance for all in this इस्तंदारी सांद्र मुत उत्पादन की शमता रखते है vasa recta henle पास मैत्पूर्ण भूमीका का निर्वा करते है ये especially जो part है जज़े आपने 22 में incorrect step थी तो सारे के सारे देखो जल selection के लिए परतिजाराया counter current एक उत्तम की लिए है बिल्कुल सही बात है हेले लूब पासा recta की बीच नस्दी की तताब यहां medullary, interstacial, osmorty करता है बिल्कुल सही बात है ये परवन्ता especially कि इसमें sodium वा यूरिया के कारण होती है ये भी सही बात है लेकिन पूछा गया इसने incorrect statement तो इसमें आपके पास in state के लिए ये वाला part चला जाएगा अगला पूछ रहा है कि कंकाल अत्वा, कंकाल तंतर की विशिष्टे नियमिताओं के संबन्द में सही कतन का चैन कि select the correct statement regarding the specific disorder of muscular or skeleton system अब simple सा identification देखो यहां पर myasthenia gravis, genetic disorder यह यहीं पर ही गलत हो गया NCRD के coding यहां पर क्या आएगा autoimmune disorder इसका मतलब पहला तो wrong हो गया दूसरा के रहा है gout disease इसमें आपको मालूम है deposition of the uric acid तो यह भी आपके सामने गलत हो गया क्योंकि यहां पर calcium deposit कर रखा है तीसरा यहां पर के रहा है muscular जो यहां विरुपता आती है या muscles में वो एक तरह से age related sorting है अब इसने पूछा skeleton system से तो वैसे तो दिमाग में आई जाना चाहिए कि osteoporesis है तो skeleton system से related है decrease in the bone mass and the higher chance of factor with a advancing age जैसे जैसे यहां आप देखते हैं उमर बढ़ती है तो osteoporesis अस्ती में दर्वमान की कमी बढ़ती हुई आयू के साथ factor में होने की संभावने शो करता है इसका मतलब आपके पास answer यह वाला चला जाएगा next फिर यहां आपके पास आया निम्न में से कितने खतन सकते है how many statements are correct very simple nerve system formed in the lower invertebrates सही बात है बेटा कि यहां पर यह जो part है simple part जो है वो मिलना start होता है जैसे nerve net आपने देखा वो आपके कहां से start हो जाती है nerve net nerve net हो जाती है आपके hydra से और वो आपके पास इसमें lower animal में आता है neural system first time arise system arise from the hell one thies फिर अगला के रहा है excellent test nerve system is composed a network of neurons मेरे हाली में ही बताया है आपको उपर insect brain is composed of many ganglionic parts अब इसमें कितने ऐसे हैं जो सत्ते हैं लेकिन इनको सबको ध्यान में रखते हुए क्योंकि ऐसा option आपके पास नीचे आ चुका तो यहां पर आपने देखा कि simple सा जो है कि यहां निम्ड कासेरो की प्राणियों में सरल परकार का तंत्र का तंत्र तंत्र की अवस्ता तो मिली ही नहीं सकती system जो है वो आपके पास जिसमें organ और organ system की stage आई नर्वनेट आई है hydra में लेकिन अलग से यहां पर एक प्रसंदे रखा है यहां option इस कारण से इसको investment ओल कर लिया यह सही हो गया यह सही हो गया यहां पर आपके पास जो है वो especially कितने statement सही आ रहे हैं तो आपके पास इसमें आपने देखा second, third और fourth जो है वो statement यहां सही आए है मतलब दो वाले में answer आपके पास तीन options सही आ रहे हैं यह सही हो गया फिर next देखो कितना easy है इसमें आपको जो retina होता है उसमें directional impulse retina की रूप में याद रखना है इसमें 100 tips बता जेता हूँ मैं आपको यह त्रीक याद करके जाना PUBG इससे आपका answer चला जाएगा जहां retina का नाम आए वहां PUBG याद रखना है कैसे कि first जो step आई जिसमें अपन ने कहा कैसे इस अंचरन हुआ तो इस PUBG में आप नोट करते हैं कि जैसे मालो simple सा है कि यहां पर photo वाला part आ गया यहां पर bipolar वाला आ गया यहां जी मतलब ganglion का आ गया तो यहां PUBG में आपको सिरफ इसी में ही दिखाई दे रहा है आप देख लो कि यहां पर क्योंकि change हो रहा है तो इसका मतलब first option बस इसको trick के रूप में आप निकालने में time waste नहीं होगा फिर next देखो यहां next point बना आपके पास कि विश्राम कला के विवाव किससे बना होता है कि resting membrane potential is maintained by किसके द्वारा यह maintained होती है सबसे पहले आपको मालूम होना चाहिए कि जैसे आपने देखा minus 70 millivolt यह resting membrane face के रूप में होती है यहां पर आप जानते है कि जैसे ही activational part आएगा फिर यहां से depolarization stage फिर repolarization फिर यहां पर refractory period आता है यह simple चाप उच रहा है कि इस कला पर जो किरियाएं है उसको किस परकार से identify या विश्राम कला विवाव किस से बना होता है तो आप जानते हैं कि जैसे मालो यह positive charge और यह negative charge यह वाला part यहां पर आपके सामने आता है तो इसमें क्या answer होगा sodium, potassium, pump या voltage-gated sodium जो part है वो x-plus channel के रूप में voltage-gated sodium x-plus के रूप में voltage-gated potassium channel के रूप में सिंपल सा आया यहाँ sodium, potassium, pump जो है वो अपने आप में interact करता है और यही आपने पड़ा है तो कि यहाँ पर क्या देखते हैं कि sodium जो part है वो आपके यहाँ पर है potassium यहाँ पर है लेकिन negative charge किस कारण से है तो यहाँ पर negative वाली जो protein है या अदर जो particle है chloride है वो यहाँ पर present होते है तो answer चला गया आपका second फिर उसके बाद में देखो next आया the roof of scale media is formed scale media की रूप जो बनी होती है आप अच्छी तरह जानते हैं कि जैसे अपने देखा यह एक internal structure के रूप में आया यह यहाँ पर आपने देखा scale media इसको कहा इसके उपर और नीचे यह आप PMT की जगे VMT रखें याद यह vestibular media और यह टिमपेनी पार्ट हो गया यहाँ पर अगला केरा इसकी चछत पर नीचे आप चलते तो vessel membrane होती उपर चल रहे हैं तो आपके पास दूसरी membrane यहाँ आ जाती है तो आप देखते हैं यहाँ पर कि उपर वाली जो membrane ती जिसका नाम क्या है तो यहाँ पर reasoners जो membrane है वो reasoners membrane तो यहाँ होगी और by chance नीचे वाला पूछ लेता तो यहाँ पर vessel membrane की रूप में इसको जान लेते चल इसका आदार पर याद से इसका चला जाता है फिर next अगले ने simple सा ही यहाँ पर देखो प्रश्न बना कि cornea के लिए गलत क्या होगा या सही क्या होगा तो यहाँ पर पूछ रहा है कि what is the incorrect statement for the cornea देखो क्या कह रहा है it is an anterior portion of sclera बिल्कुल सही बात है यहाँ यह कह रहा है this is part of eyeball it is easily transplant यही एक ऐसा part है कोई भी doctor बन गया रहा और अपना पहला operation करेगा न तो यह supple operation इसका ही होगा क्योंकि इसमें दिक्कत ही नहीं है क्योंकि इसमें blood vessels का relation होता ही नहीं है तो यहाँ पर यह कह रहा है it is the highly vascular structure सिमाल लो इसमें यह कहा तो यहाँ पर simple सा क्या पूछा गलत वाला person पूछा गया है तो यहाँ गलत क्या आदार पर आपने क्या देखा यहाँ पर especially कि यह highly अतिदिक सवनिय सरश्णाओं की रूप में जाने जाती है यह गलत हो गया इसका next देखो यहाँ पर पूछा गया कि given the diagram present the reflex action showing knee jerk reflex हम जानते हैं यह NCR TKI diagram है आपको मालूम है इसमें आप से पूछा गया है कि यह label किया गया है इसमें correct जो option है उसको identify करना है कि किसको क्या नाम दिया गया है भाई इसमें मालो क्या नाम है तो ऐसे प्रश्णों को sort में करने के लिए हम देखते हैं क्या कि यहाँ पर देखो A क्या है B क्या है C क्या है D क्या है तो बहुत time लगता है तो इसमें से एक दो को अपन पैचान लेए जिससे आंसर निकल जाए तुरन्थ फट से कि इसमें क्या एक step बन जाता है, जैसे आपने देखा मालो ये जो पाइट है affront निश्चित रूप में आपने देखा, ये जो पाइट है यहाँ से affront है, नीचे जो पाइट आ रहा है व बस यह ढूंड लो इसमें efferent जो part है, वो किसमें दिया हुआ है, इसका मतलब A की option है, ऐसा आपने पास, कि efferent A हो गयार C, अपने आप एक बार ठेक कर ले, muscular spindles की रूप में, तो muscular spindles की रूप में आपके साथ दिख रहा है, तो आगे time waste करने की जूरत नहीं, यह बाकी सारा label आपको याद होना चाहिए, पता रही कौन सा किस रूप से मेच करवाले, बागी इसमें तो आपन यह answer निकाल लेते हैं, next देखो, यहां से पूछा गया, कौन से दो हार्मोन, neuro-hypophysis से मुक्त होते हैं, आप अच्छी दर जानते हो, putatory gland जो है, इसमें आपके पास anterior और posterior part ह जैसे मानलो, hypothalamic part से जो control or coordinate structure होता है, या neurons वाला part जो होता है, उससे relation पूछा गया, तो इसमें क्या होता है, इसको अपन याद करेंगे, जैसे पावा के रूप में, P for posterior, O for oxytocin, और A for ADH anti-diuretic hormone, इसका मतलब यह neuro-harmony ही है, तो यहां पर अपन देखते हैं, पहला ही option है, जिसमें अपने को मालूम चल रहा है, oxytocin और anti-diuretic hormone, जो की special इसमें मालूम चलता है, कि neuro-hypophysis related होता है, first answer इसका चला जाएगा, next देखो, अगले ने बूचा, कि यदि FSH अंडासे से संबन्दित है, LH carpus luteum से, तब निमल में से कौन सा hypothelemic hormone से संबन्दित है, simple सा बात है, कि ये FSH अंडासे से है, LH है, तो मैंने अभी हाली में ही putitric gland आपको समझाई थी, इसके बारे में तो मैंने आपको कहा कि इसको sort tricks क्या है, POA, P4 posterior, O4 oxytocin and ADH, ये नाम हमने याद कर लिए, क्योंकि exam time में कम समय होता है, तो tricks से अपने काम निकालते हैं, और इ PMT, अब देखो, ये anterior part से मिला, सबका सब, F, L, A, G, P, M, T, ये सारे हार्मोन इससे निकलेंगे, इसका मतलब ये पूछ रहा है कि अगर अंडासे से, या कार्पस-luteum से relation नहीं हो, तो हाइपो तेली भी कार्मोन का अगर रूप हो, तो किसे चला जाएगा, तो आपको सी बात है, यहाँ पर आपके पास answer चला जाता है, क्या चला गया, спiritual gland के रूप में, आप देखते हैं इसको, जिसका आधार पास answer निकल सकते है, तो इसका मतलब, Pious, अमत्गरणती, जिसे आप बोलते है, trigland answer चला जाता है, next, फिर देखो, इसमें आया है कॉलम फस्ट और सेकंड से मेच करवाना, मैंने कहा था क्रोस करवा के मेच बिल्कुल ही नहीं करवाना है, ऐसे प्रश्णों को आप पहले ध्यान दें और उनके सामने आंसर लिखें, देखो इसको आपने कहा ANF अब देखो ANF एक्टर करता क्या है आपको मालूम है कि ये BP को कम करने का काम करता है ANF factor के लिए आपने देखा ये तीन की stage यहाँ पर मिलती है फिर दिया Colecystokinin तो निश्चित है ये Bile Juice से related होता है फिर आपने देखा Gastein तो निश्चित है कि ये Pepsinogen से related part हो गया और last में नाम आया Erythropoiesis जो की formation of RBC होता है तो देखो यहाँ पर फिर यहाँ क्या क्या हो गया Colecystokinin किस में आ रहा है यहाँ especially secretine जो part है वो एक में आया तो यहाँ पर 3,1,4,2 वाले तो यहाँ पर कौन सा option है 3,1,4,2 यह वाले रूप में हमने इसको identify कर लिया तो ऐसे आप इसके साम नहीं लिखे ना कि ऐसे क्रोज कराए A and F factor का relation जैसे माल लो इससे हो गया Colecystokinin का इससे हो गया Gastrine वाला part है वो इससे हो गया Immopasis वाला इससे तो कई बार इससे गरबड भी हो जाती है Next देखो यहाँ से फिर मेच वाला आया इसमें पूछा कौन सी सेल किस से मेच कर रहा है या किस में परजेंट होती है देखो Coindrocyte Cells तो निश्चित है इसमें आपके सामने Porifer अवाला आ गया Nidoblast Cells इसमें आपके पास Nidaria से रिलेटेड हो गया फिर आया Flame Cells Very Most है यह एक तरह से Excretory सिस्टम में काम करता है फिर आया Complete तो इसमें आपके पास Complete का Relation टीनोफ औरा से हो जाता है क्योंकि 8 Complete वहीं पर नजर आती है अब क्या आया 3, 4, 1, 2 तो 3, 4, 1, 2 वाला आंसर कौन सा हुआ देखो Third, Fourth, One, Two इसका मतलब आंसर आपका यह चला जाएगा Next यहां पूछा गया Which of the falling is the incorrect देखो जब भी आपके सामने Correct और incorrect आये तो उसको सबसे पहले आपको Lining करनी है Which of the falling is incorrect Regarding the Harmon कि यहां पर Harmon के संबन में गलत कौन सा है यह जान रखना है कौन सा होता है आप अच्छी तरह जानते हो कि यह duct lace है दूसरा आपने देखा NCRT में साब साब लिखा हुआ है Non-Nutritive Dature वाला होता है Metabolic Regulation में help करी रहा होता है बचा आपके पास एक की Secret by the Intracellular Secreation इसके लिए यह गलत हो जाएगा राण से चला जाएगा इसका दो Next देखो अगला पूछा है Find the incorrect statement कौन सा इसमें incorrect statement है फिर गलत जान निमाग में रखना है देखो पहला कि जो Testis sick है Testis का तापमान 2 से 2.5 कम होता है जो की Spermetogenesis में आवश्यक है यह भी बिल्कुल Each testis has 250 testicular level फिर कहरा Transfer of sperm female Genital tract is a sinimination Insemeny paris tube Open in the reti testis Through the vasa Referencia कितना simple पूछा गया है 130 में आपने देखा कि यहाँ पर उल्टा पूछ लिया गया बागी तो आपको लगी रहा था यह भी सही है यह भी सही है यह भी सही है incorrect है तो इसका मतलब यह वाला incorrect रूप में पहचान लिया जाता है कैसे याद रखेंगे देखो Simple सा यहाँ आपने देखा Seminiferous tubes में आपने देखा सबसे पहले यहाँ पर seminiferous tube आई Tubile recti आई फिर recti testis आई फिर vasa efference आया फिर epitidymus फिर vasa difference वासा इफ्रेंस और वासा डिफ्रेंस में बहुत डिफ्रेंस है यह पहले आती है यह बाद आती है तो इसका मतलब इससे यह wrong वाले structure के रूप में पैचान लिया जाता है Next देखो अगला बंदा यहाँ पर पूछ रहा है सिंपल सा आपको पैचानना है ABC के आधार पे कितनी सेल बनती है आप अच्छी तरह जानते हो कि यहाँ पर फर्स जो ग्रोथ है जिसमें हमने क्या देखा कि यहाँ पर जो पार्ट बनने जा रहा है जिसको पनने का है माइटोटिक हुआ फिर उसके बाद में मियोटिक वाली स्ट्रिक्चर बनती है तो संग्या इसकी आधी हो जाती है तो अगला केरा यहाँ ABCD नाम दिये हुए है जिसमें B और C अवस्ताओं में गुनसुत्रू का रूप आप देख रहे है क्या B और C अवस्ताओं में आपको देखना है कि क्या हुआ निश्चित है यहाँ पर आपके पास जैसे मालो 46 वाली स्ट्रिक्चर के रूप में है जस्ट पर्थम और सुत्री विवाजन हुआ फिर्स्ट मियोटिक डिविजन हुआ तो 46 से डाइरेक्टी 23 वाली स्ट्रिक्चर के रूप में जान लिया जाता है सिंपल सा है और वो एक रूप पैचान लिया जाएगा किस ग्रोथ फेज में किस रूप से जाना जाएगा तो यहाँ पर आपके पास जो यह पार्ट बन रहा है कि इसमें क्या 46 और सेकेंडरी में 23 तो आपके पास सेकिन आप्शन के रूप में इसका अंसर आ जाता है फिर नेक्स देखो यहाँ आपने देखा अगला बंदा गह रहा है कि यह एक मेंसुएशन साइकल दिया हुआ है जिसका टाइम पीरिड आपके पास 24 डेज है दियान रगना ऐसे परशन को आप ट्रिक्स के द्वारा निकाले बेटा आपको मालूम है हाप स्टेज जो है यहाँ पर कितना 24 का स्टेज आपके पास दिया हुआ है जब भी आपको मालूम चल गया कि जो यहाँ पर especially ovulation structure है वो किस रूप से जान लिया जाएगा किस रूप से इसको पहचाना जाएगा जब हम देखते हैं कि यहाँ यह तीन दिन के रूप में हो गया यह साथ दिन के रूप में और आपके पास यह चोवदा दिन तो साथ और तीन दस और चोवदा कितने होगे चोवीस बस सिंपल सा ध्यान रखना है कि वो टाइम पिरिड वैसे कम होगा फिर उससे वो कम हो जाएगा फिर बात का टाइम पिरिड आपके पास यह पूरा डवलप्मेंट उसमें चाहिए ही चाहिए क्योंकि आपको मालूम है कि यहाँ पर जस्ट टाइम पिरिड कम होगा यह क्योंकि सिंपल सा अगर यह 20 मालू 8 डेस या 29 डेस पे होता तो आपको मालूम है कि आप एक से लेकर 4 या 5 दिन लेते हैं फिर उसके बाद में आप 14 लेते हैं फिर उसके बाद में सर नजर आई रहा है बताने की जुरत ही नहीं है फिर देगा नेक्स्ट अब अगला यह इसमें कह रहा है दिया हुआ डाइगराम इसमें ABCD के सारे नाम दिये हुए है इसमें इस्पेशली आपको क्या बताना है कि मिल्क का जो सेक्रेशन सेल्स है वो कौन सी है आप अच्छी जानते हैं यहाँ पर यह फॉलिकर्श बन रहे हैं यहां पर यह वाले जो पाइट है यह स्पेशली क्या होंगे एक मिमेकरी गिलेंड के रूप में ये सरशना होगी और यह निस्छी तोर पर आपको एक के रूप में नजर आ रही है च्छी बी देख रहे हो तो यह यहाँ पर दूसरा हो गया, सी देख रहे हो, तो यहां पर पुला वाला लेफिर ऐलेक्टिफेरस ट्यूब, तो इनमें तो होना नहीं है, और वहां सेक्रेशन के लिए किस रूप से जाना जा रहा है, तो सेक्रेशन आपके सामने जो आ रहा है, वो कौन सा पाइट है, जो क्या करता ह इनमें से दूद सरावित कोशिकाओं का गुच्छा जो नजर आता है या उसमें नजर आ रहा है तो वो कौन सा फायट है तो इसमें सिंपल सी बताने की जुरत ही नहीं है आंसर आपके सामने बिल्कुल इस परश्ट नजर आ रहा है जिसमें आपने क्या क्या दिया एवाला आ ध्यान रखना वेटा ऐसाद्दे है इलाज ये रोग में एच एच और एच याद रखना एंसी आर्टी में सोट ट्रिक से ये भी एच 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 आप अच्छ आप अच्छी तरह जानते हो एच आईवी हैपेटाइटिस और हरपीज ये डिजीज ऐसाद्दे हैं और ज गलत हो गया इसमें फिर से ये आ गया तो ये गलत हो गया तो आपके पास बचा गोंसा कि जिसका मालूम चलते हैं तुरंत इलाज हो जाए तो आपके पास इसमें आपके पास सेकींड ऑपस नहीं बच पा रहा है तो आप जानते हैं इसमें कि हमारे पास इसमें कौंसा अंस कि यहां से यह डिजीज जो है उसका इलाज यहां पर नहीं हो पा रहा है तो इसका कारण यह है क्योंकि यहां पर HIV आ रहा है इसमें आपके पास आ रहा है इसके पास आपके पास अरपीज आ रहा है तो बचा आपके पास यह वाला इसका इलाज हो सकता है नेक्स्ट देखो फिर यह आपके रिप्रोडेक्टिव हेल्थ से रिलेटेट वाला पॉइंट है सेम बहुत इंपोर्टेंट है आ सकता है ये भी क्या कहा गया यहां पर कि यह प्रस्टन दिये हुए है इन्हें मेच करवाना है आप कॉलम फर्स से सेकिंट यहां पर किस रूप से क्या होगा आप अच्छी तरह जानते हैं कि हमने इसको मेच करवाया अगला के रहा है collect gamit are the made from the zygote in laboratory इसका मतलब in vitro fertilization वाला रूप बनता है फिर उसके बाद में कह रहा है जाइगोट और अर्ली एम्ब्रेयो एट ब्लास्टोमिय ट्रास्पर इंटु दा ओवी डक्ट तो इसका मतलब इसमें आपके पास यह gift बाला structure जाइगोट ट्रांसफर के रूप में जाना जा रहा है यह uterus का नाम आ रहा है इसमें ट्रांसपर के लिए तो इसका मतलब intra-uternal device के रूप में जाना जा रहा है और यह कह रहा है fusion of gametes within the female तो in vivo fertilization के रूप में जाना जा रहा है तो इसका मतलब fourth में D आ रहा है इसका मतलब आपके पास यह और यह क्योंकि यह तो मालुमी है fertilization के लिए तो यह first में आ रहा है C तो first में C आपके पास किस में आ रहा है आपके पास first में C आ रहा है फिर यहां पर के रहा है यह ove duct में तो A तो आपके पास A किसमें आ रहा है इस वाले second में A यह वाला बाट आ गया फिर थर्ड में क्या आ रहा है यहाँ पर आपको मालूम है B क्योंकि उट्रस के रूप में जाना जा रहा है और फिर लास्ट में आपके पास D बसता है तो आंसर C, A, B, D किसमें है C, A, B, D इसका मतलब आपका आंसर फिर्स चला जाएगा इस वाले आंसर में यह चला जाएगा फिर उसके बाद में आपके पास नेक्स वाला क्या आता है देखो यहाँ पर दिया गया select one word of the statement यह जनेटिक से है आपको मालूमें जब हम प्रश्ण को पढ़ते हैं उसी दोरान आंसर लिख दे तो बेटर है select one word from the statement if abban responsible for the parents केड़ा है यदि abban पेत्रक दोनु क्या हो समानता दर्साते हो निश्चित तोर पे है बेटा कि यहाँ पर समानता दर्साएगा तो वहाँ पर co-dominance आंसर बनेगा इसमें को dominance वाला बन जाएगा दूसरा कह रहा है यह दि abban generation है और वो especially पेत्रकों से समानता नहीं रख रही है उसकी बीच में कोई character आ गया है यह suppose raid है और यहाँ से abban में मालो pink मिल गया तो incomplete domancy का या four o cloak plant का example दे सकते हैं यहाँ पर तो यह especially कौन सा हो गया यहाँ भी में incomplete domancy और फिर उसके बाद में third देरा है कि यहाँ यदि abban दोनों पेत्रकों में एक रूप से समानता दरसाते हो इब्दा abban generation appear to the true form इसका मतलब दोनों का 50-50% आ रहा है वहाँ पर तो यहाँ पर simple सी बात है कि यह परभाविक्ता के रूप में दोनों character में से एक समानता रखता हो capital T, capital T, small T, small T के बाद यहाँ capital T, small T आ रहा है तो dominant stage नजर आ रही है इसका मतलब यहाँ C में हो गया dominant तो देखो क्या answer आया C में तो dominant इसमें नजर आ रहा है A में co-dominance, C, B में incomplete यहाँ नजर आ रहा है तो निश्चित answer आपका 4 चला गया कि first co-dominance, first co-dominance, co-dominance यहाँ पर C में और फिर A में फिर B में अलग-अलग आपको पैचानना था और फिर करना था कबराने की जूरत नहीं है, simple सा है, बस आप cross करवा के देख लें और फिर answer ढूंडें, ऐसे प्रश्णों को हमेशा वहीं पर solve करने ना चीए और फिर देखना चीए कि A वाले में यह है, B में यह है, C में यह है, कैसे लिखा हुआ है, उससे answer चला जाएगा नेक्स्ट, आप देखो यह कह रहा है, which all the falling is not recessive trade in the ideal peak, खादे मतर में कौन सा एपरबावी विशेशक नहीं है, आप जानते हो, terminal नाम आ गया, इसका मतलब यह recessive है, contrast जो fully especially contract प्रकार की पोड है, इसका मतलब यह भी है, yellow pod, yellow seed color, यह जो दिया जा रहा है, कि यहाँ पर protein की मातरा है, और seed पीला, इसका मतलब आपको मालूम है, अपने देखा, round और yellow में, आप cross करवाते हैं, गोल और पीले में तो यह बीच का आवरण है, तो dominant character था, तो यह पूछ रहा है, कौन सा dominant यहाँ पर नहीं है, कौन सा यहाँ पर recessive नहीं है, तो यह देखो recessive है, recessive है, recessive है, केवल यह वाला आपके पास dominance के character show करता है, इसलिए यहाँ सा जला गया yellow seed color, very simple, next देखो, यह भी अपने आप में important है, अगला केरा है, कि जो bandles आप थे, उन्हों ने जो experiment किया था, वो किस रूप, कितने साल तक और, कितने साल तक चला, आपको अच्छी तरह मालों में बेटा, कि यहाँ पर साथ साल के लिए, उन्होंने अपने किरियाओं को बताया था, तो पहली चीज तो देखो, 53-67 ऐसा है नहीं, 56-63 जो आ रहा है, इसका मदद साथ साल के लिए, इंपोर्टेंट है, NCRT में दिया हुआ, इसलिए याद रखना जरूरी है, यह data है, इसमे 180 seeds, मालो इतने seed मिलें, यह वाला point, during the hybridization, आप अच्छी तरह जानती हो, hybridization है, तो इसका मतलब, 2 की power N, 3 की power N, और 4 की power N, इनसे हम, इससे अपन गेमिट गयाद करते हैं, इससे हम, मालो में, जीनो टाइप गयाद करते हैं, और इससे अपन जाइगोट गयाद करते हैं, अब अपने पास डाइबरिड है, तो जैसे मालो यह मालो प्लांट था अपने पास ऐसा, डाइबरिड में हिट्रोजाइगस condition यह है, अब इसमें selfing करवाई आपने, अब इसमें selfing के दोरान आपने देखा, कि अपने को 1280 प्लांट प्राप्त हुए हैं, आप अच्छी तरह जा जूरीदार और पीले बीज, इसका मतलब कितने मिले हैं, आपको total ratio आपके साब ने आया कितना 16, तो 16 में से यह कितने प्लांट हैं, तो आप जानते हो 9 तो आपको एक जैसे मिल गए तेर, 3 एक जैसेर, 3 एक जैसेर, 1 एक जैसेर, एक जाप, तो 2 तो आपको पक्का मालुम ह कि वो थे जिसमें पीले और गोल थे इसका मतलब वो dominant थे लेकिन तीन ऐसे हैं जो कि पीले तो है dominant तो है लेकिन recessive condition के द्वारा जाने जा रहे तो इसका मतलब तीन ही मिले अपने को तो तीन बटा सोला इंटू यहां पर कितना हो गया बारा सो हस्सी आप जानते हैं कि जब हमने इसको काटा या देखा तो कितना आया तो देखो इसको अपन ने काट दिया हमारे पास यहां पर इससे यह कट गया अस्सी इंटू तीन इसका मतलब यहां पर जो पहला पॉइंट है कौन सा रिंकल्ड और यलो यार राउंड येलो रिंकल्ड ग्रीन ये रिंकल्ड और ग्रीन तो हमारे पास एक ही मिलेगा इसमेн और इस्पेशली ये राउंड और येलो यहां पर नो मिल रहे हैं और यह आपके पास तीन ही मिल रहे हैं तो देखो 3 into 80 यहाँ पर इसको इससे multiply किया यह वाला आ गया फिर 9 into 80 यहाँ पर आपके पास कितना आ गया 720 और ऐसा आपको मालूमें एक ही मिला है तो आपको मालूमें इससे आप काटोगे इसको तो आपके पास आ जाएगा तो इसमें आंसर आपके पास कौन सा हुआ यह वाला वेरी सिंपल ऐसे प्रश्णों को NCRT बेस दी माना जाएगा आप ध्यान रखे उसमें संख्या जो दी हुई है कितने ऐसे प्लांट बनते हैं उसके आधार पे आप आंसर निकालने कौसिस करे बाइस 16 डाया इबरीड में जाएगोट बनेंगे क्यों क्यों क्योंकि यहां पर टूकी पावर एन आया तो देखो इसमें माल लो अपन ने देखा यह माल ले अपन माल लो यह माल ले तो टूक में इसमें दो हिट्रो जाएगा से तो टूकी पावर टू बराबर फोर इसमें गेमिट बन सकते फिनोटाइप बन सकते जीनोटाइप इसमें आपको मालो में 9 बन जाएंगे और जाइगोट इसमें 16 बन जाएंगे तो जब इसमें जाइगोट ही तो प्लांट है कि 1280 बने हैं तो ये इसमें कौन-कौन से कितनी-कितनी संक्या में बनेंगे तो इस परकार से इसको अपन निकाल देंगे Very simple है गबराने की जुरत नहीं है आपको बहुत अच्छी तरीके से ट्रिक में बता दिया है Next हम देखते हैं यहाँ पर जब इस टाइब का प्रशना आए हम देख के गबरा आजाते हैं आप देखो अगला कह रहा है Cross Drosopila the heterogigus member Gray body B plus और G यहाँ पर plus दे रहा है इसको पूरा पड़े ही नहीं मैं तो यह कह रहा हूँ आप यह देख लो कि Crossing over छोटी संक्या के बीच होना है और body में linkage रहना है तो आपके सामने यहाँ पर देखो क्या क्या आ रहा है 24 plus 26 तो यह तो recombinant stage आगी आपके पास total मिलागे 50 और अब क्या करते हैं यहाँ पर total prosini total prosini में कितनी होई यहाँ पर तो इनको सब को total करनेंगे देखो कितना पहला आगया 24 फिर आगया 126 फिर आगया 26 और फिर 124 अब देखो यहाँ पर आपके पास यह और यहाँ पर आपके पास यह वाला structure बना हुआ है इसका मतलब पचास से तीन सो और सो यह देखा अब आपके पास पचास आ रहा है अब पचास में आप तीन का डिवाइड देंगे तो आंसर आपके सामने आ जाएगा तो देखो इसमें आस पास देख लेते हैं पूरा करने की जुरुत नहीं है क्योंकि मेतामेटिक्स के जह नहीं बायों के हैं इतना एडिया लगी रहा है कि जैसे 16,3,48 पॉइंट सम्थिक तो 16 इसमें एक यांसर आपको नजर आ रहा है इससे हम आंसर निकाल लेंगे गबराने की जुरुत नहीं है जो कम हो उन दोनों को आप एड करे फिर सब की संक्या को एड कर ले फिर अंड्रेट से मल्टिप्लाई कर दे और फिर उसकी परसंटेज निकाल के बता दे रही कॉम्मिनेशन स्टेज में है परेरी सिंपल नेक्स देखो अब देखो आपको मालूम है कि यह डिजीज है तो यहां पर अगर और के राया है की क्या शो कर राया है यह दिया हुआ चाइट प्डिगरी एनलाइसिस जो है इस एनलाइसिस में आपको सेलेक्ट करना है Correct option आपको मालूम है कि generation first, generation second, generation third इसका मतलब यहाँ पर आपको मालूम है कि यह dominant तो नहीं हो सकता सर्व तोकि dominant होता तो इसमें भी आपके पास disease होती इसमें आपके पास कोई disease नहीं है फर्स generation में लेकिन second में या third में इसका मतलब यह recessive है अब आपको according to NCRT मालूम होना चाहिए बेटा dominant तो है नहीं तो पहला तो आप cross कर दो और recessive में देखो autosomal recessive और autosomal recessive का example भी है सिक्किल से लेनीमिया तो इसका मतलब आपका fourth आंसा चला गया very simple और important भी यह ध्यान रखे है फिन डेक्स देखो यह आगया आपके evaluation वाले पार्ट से आप देखते हैं कि जब मीलर का प्रियोग हुआ था उसमें आपको मालूम है कि harmful gas जो थी ammonia उसके बाद methane और जैसे water लिया तो harmful stage में ammonia को लिया और जो जहरी लिये तो इसके अनुपात को पहले याद रखना है आप NCRT में देखेंगे तो यहाँ पर देखो two ratio one ratio two लिखा हुआ है ना यहाँ पर आपको यह नहीं करना हूँ आपको यहाँ द्यान रखना पड़ेगा कि ammonia methane और water यह वेपर से है उनका ratio आपके पास ammonia का एक होता है रिंदो का दो होता है तो इसमें एक option देख लो जिसमें one ratio two ratio two ratio two ratio हा रहा हो तो आपके पास ये वाला आरा है अमोनिया है तो आपके पास एक है मिथेन है दो है और वाटर बे हाइट्रोजन वाले पार्ट में आपके पास दो है इसका मतलब हाइट्रोजन आपके पास दो मिथेन दो और अमोनिया एक क्योंकि harmful है ऐसे याद रख लेना ammonia harmful form में होती है इसलिए एक इसलिए यहाँ one ratio two ratio two वाल आंसर चला जाएगा मतलब यह वाल आंसर इसमें आ जाएगा बिल्कुल clear next फिर उसके बाद में आप देखते हैं यह भी अपने आप में बहुत important है बिल्कुल यह मानलों की neat based paper बनाया हुआ है अगर तरीके से आप देखेंगे तो एक भी क्यूशन गलत नहीं हो सकता आप देख रहे हैं कि यहाँ पर यह जो hardy winberg reaction जो है उसके आधार पे आपके सामने प्रशन बनाया है हम जानते हैं कि p plus q equal 1 आपको इसमें क्या याद करना है 2p q इसका मतलब आपको मालूम होना चीए कि हमने क्या निकाल रखा है यहाँ यहाँ p और q निकालना था तो यहाँ पर आपके पास देखो यह जो part था p और q जिसको अपन कह रहे हैं कि यह निकला आया कैसे तो यहाँ नाम आ गया तो इसका मतलब यह q दे रखा है अगले ने और यह दे रखा है अपने पास कितना 36% इसका आप रूट निकालते तो 0.6 आ जाता है अब आप देखो भाई 1 में से 0.6 गए तो आपके पास बचगे 0.4 तो इसका मतलब यहाँ पर आपको 2p q ग्याद करना है यह p ह और यह q है अब आपको क्या करना है 2p q ग्याद करना है तो 2 into p कितना आया 0.6 और q कितना आया 0.4 तो यहाँ पर 2, 6, 4 जात देखा आपने कितना हुआ और फिट 2 मल्टिप्लाई कर दिया तो इसका मतलब 48% वाली यहाँ पर 6, 24 होगे और 24 को 2 से मल्टिप्लाई किया तो 48 तो यहाँ पर 6, 24 होगे और 24, 2 तो यहाँ पर 48 और यह percentage के आधार पर आपके पास answer निकल पा रहा है very simple आपको जो दिया गया है उसमें से आपको निकाल लेना है और फिर आप यह देख लो ना यह दिया जाए तो निश्चीत है इसका square निकाल कि आप answer निकाले फिर minus 1 में कर दे यह फॉर बोला आप दिमाग में रखें एटोमेटिक सारे answer निकलेंगे देखो next LCRD में साफ साफ इसपस निका हुआ है कि डार्वीन बाद की दो परमुखदार नाएं आप बिल्कुल 100% जानते हैं कि डार्वीन ने ब्रांचिंग डिसेंड और नेचुरल सेलेक्शन वाले पॉइंट पर जोर दिया वेरी वेरी मॉस्ट ये भी अपने आप में है ज्यान रखें फिर उसके बाद next यहां आया होमो इरेक्टस के लिए कौन सा स्टेट्मेंट सही है देखो करेक्ट स्टेट्मेंट फॉर दा होमो इरेक्टस यहां पर पूछा गया कि इसको आपको मैं 130 बता रहा हूं बेटा थोड़ा सा इसको आप अपनी कोपी में लिखे जिससे क्या है कि स्रीज आये तो आप गलत नहीं करके आए यह बहुत ही आपकी इफ्रिक्टी होगी क्या प्लीज डू रिमेंबर एपल हैज एसेंसियल नूट्रियंट फोर होमो सेपियंस यह सारे आगे देखो यहाँ पर क्या है यह लाइनी भी अच्छी तरह याद होगी और यह चीज भी हम जानते भी है कि प्लीज डू रिमेंबर एपल हैज इसेंसियल नूट्रियंट फोर दा होमो सेपियंस यहाँ पर पेलियोपेटिकस डायोपेटिकस रामापेटिकस पहले पहले वर्ड को यूज लेना है बस जिससे क्या है बीच की कडियां हर साल एक पुछा जाता है तो कड़ी गलत नहीं हो तो आपको मालूम रहे तो देखो पेलियोपेटिकस डायोपेटिकस रामापेटिकस औस्टेलियोपेटिकस एच लग गया तो यहाँ से होमो स्टार्ट कर देंगे होमो हीबिलस, होमो इरेक्टस यहाँ होमो नियंडर्थल यहाँ फ्यूचरी और लास्ट में होमो सेपियंस, क्या पोइंट था प्लीज डू, रिमेंबर एपल, हैज इसेंसियल, नूट्रेंट फोर, होमो सेपियंस, इसमें से माललो आप से पूछ लिया जाए, कि बताईए सही करम कौन सा है, यह चार दे दिये माललोक स्रीस से, रामापेटिकस और इरेक्टस तो यह यहाँ से चला गया ना, तो एक चीज तो यह याद रखनी है जिसे की प्रशन सोलो सके जिसे अपनी कोईजी पढ़ जाया और यह आराम से हम कर सकें तो देखो क्या था, इसमें कौन सा होमो इरेक्टस के लिए सही है यहाँ पर कह रहा है सिंपल सा आपको मालूम है कि इसके पास 9 CC, 900 CC जो है, वो cranial capacity मिली है बिल्कुल सही बात यहाँ पर यह मीट का उप्योग करने लग गए थे यह 15MY का रूप था यह होमो हिबिलस के रूप में आइडेंटिफाई हुए है इसका मतलब इसमें होमो हिबिलस में आपने देखा 650 से 800 800 के आस पास जा रहा है फिर उसके बाद में वो फलारी थे फिर उसके बाद मानसारी बने है फिर उसके बाद में इरेक्टरस में जावा अगेर आते हैं यह सब तो यहां से यह सारे ही करेक्टर सही नजर आ रहे हैं इंपोर्टेंट है ध्यान रखे इसमें आपको A B सही, B B सही, C B सही और D B सही इसका मतलब आंसर आपका ये चला जाता है Next ये आ गया आपका disease वाले से यहां से पूछा गया है the select the correct statement according to the modern concept of the health the modern concept of the health क्या अधार पर इसको identify करना है कि स्वास्ते के लिए आधुनिक देखो क्या कह रहा है हो सकता है आपको सारी सही लगे लेकि नाम देखो यहां modern concept के आधार पर चेंड करना है और modern concept पर देखे तो देखो यहां पर कह रहा है health is maintained due to the good balance of body यह जरूरी नहीं है जैसे आपको मालूम है यह NCRT का पहला रूप ही यहां पर है कि वहां black bile है present है तो वहां पर फिर बाद में इपोक्रेटस ने इसको change किया कि नहीं ऐसा नहीं है तो इसका मतलब हमारा स्वास्ते शरीर दर्वा अच्छे सत्तूलन के कारण विवस्तित होते हैं मानते हैं लेकिन modern concept को ध्यानें बें रखते हैं आगे स्वास्ते से तात् praी के वोब रोग से अनुपस्तित होता सारे दिक योग्यता नहीं है स्वास्ते से तास पर एक कि health is not mean only absence of disease और physical fitness कि जो health है उसका relation स्वास्ते से तात परिय के वोल रोग की अनुपस्तितिया, सारे रिक योग्यता ही नहीं है, वो mentally, socially, सब से साउंड होना जरूरी है, physically, mentally, socially, reproductively part जो है, सारे के सारे क्या है, सारे, तो सवास्ते का तात्विय क्यों रोग की एपसेंट्स नहीं है, या फिजिकल फिटनेस से ही, यहां पर नहीं है, तो यह modern थ दूसरा कह रहा है, health is the complete physical, mental, and social, अभी हाल ही नहीं कहा है, इसका हमना 100% रही हुआ, फिर तीशरा क्या कह रहा है, कि यहां पर health is increased of the work efficiency and longevity of the life, बिलकुल, अगर सही वेक्ती रहेगा, जैसे योगा बगेरा है, या अधर जो मालो, यह जो चीजिन लिया जा रहा है, अपनी cells क तो अच्छी तरह oxygen की मात्रा बराबर मिल रही है, तो निश्चित रूप से वो वेक्ती स्वस्त रहेगा, और उसके कारिये करने की शमता भी जादा रहेगी, और जिंदा भी बहुत अधिक रहेगा, तो निश्चित तीन concept तो बिलकुल इसमें साप साप बहुत चांदार त बता है, next देखो, अगला यह ads वाले से है, simple सा आप से पूछा गया, कि यहाँ पर identify करना है जो diagram दिया है, A, B, C और D में, तो यहाँ पर आपको पैचानना है, कि A में क्या कह रहा है, B में क्या कह रहा है, C में क्या कह रहा है, D में क्या कह रहा है, तो देखो A में यहाँ पर और B में यहाँ पर वो एक DNA, वाइरल DNA के रूप में जाना जा रहा है तो इसका मतलब पैचानने की रूप में हमारे सामने क्या क्या बनेगा सिंपल सा आपने देखा कि यहाँ पर जैसे मालो में यू कहूं कि सबसे पहले मैंने यह कहा कि वाइरल DNA इंटोडूज इंटो दा सैल सही बात है यह वाला कॉंसेप्ट इसके साथ एड है दूसरा कहा B वाइरल DNA यह जो आया है वो वाइरल DNA के रूप में आया है फिर C जो है वाइरल DNA जो है वो क्या कर रहा है incorporate in the horse cells बिल्कुल यह जा चुका है इस horse cell में है और फिर D जो है वो new colony के रूप में new viral RNA produced यह भी एक structure बन रहा चला जा रहा है इसका मतलब आपके पास यह अंसर चला जा रहा है यह NCRT से ही आपको मालू में diagram है और इसमें आपको ABCD के नाम याद रखने है next देखो यह आपके lymphatic system से related है ABCD को पैचारना था तो ऐसे प्रस्टनों को सबसे पहले आप लिखे लिखे इसमें आप क्या जानते है यह lymph node हुआ यह वाला पार्ट इसका thymus हुआ यह वाला पार्ट इसका spleen हुआ और यह वाला पार्ट इसका bone marrow हुआ तो इसका मतलब A में lymph node किसमें आ रहा है हाँ यह भी है इसमें primary organ कौन से है आप अची तरह जानते है thymus और bone marrow B और D में primary लिखा हुआ होना चाहिए B और D में primary लिखा हुआ होना चाहिए अब आप देखो यहाँ पर lymph primary गलत हो गया lymph primary यहाँ पर फिर गलत हो गया यहाँ पर lymph secondary और thymus primary spleen secondary और bone marrow primary नाम से ही मालुम चल रहा है इसके गारण आपने देखा कि यहाँ पर आपके पास answer तीन चला जाएगा ऐसे दिये हुए प्रश्टों को डाइगराम में अपने नाम लिखके आप solve करने की कोशिश करे फिर उसके बाद में यह फिर देखते हो डीसिस वाले में आपसे पूछा गया कि यहाँ पर common call differ from the pneumonia in that सामानने सर्दी जुखाम और pneumonia में क्या अंतर होता है बिल्कुल NCRT की line उठाई हुई है आप अच्छी तरह जानते हैं और मुझे पक्का यह आपको लगी गया होगा जब पर दिया होगा कि बिल्कुल NCRT best है यह तो यहाँ पर आप देखते हैं common call और pneumonia में जो इसमे difference आया है वो किस रूप से इसको पैचाना जा रहा है तो आप देखो नीमोनिया पैथोजन इंफेक्ट बाइदा अल्वुलरी वेल दा common call इंफेक्ट नौस और रेस्पाइरेट्री पास बट नॉट इन लंग्स सही बात है सर यह तो सही हुआ लेकिन यह तीन गलत क्यों है यह बताओ यहाँ पर देखो क्या है pneumonia caused by virus आप जानते हो इस्ट्रिप्टो कॉकस नीमोनी से होता है फिर यहाँ पर यह कह रहा है common call जो वाइरस से होता है जो वेक्टीरिया से बता रहा है इसका मतलब यह तो wrong है दूसरा कह रहा है pneumonia is communicable disease where the common call is nutritional जबकि आपको मालूम है common call communicable structure के रूप में होती है यह भी गलत हो गया इसके साब से pneumonia can be prevent by the life यहाँ देखो क्या गह रहा है bacterial vaccine where is the common call has no effect vaccine pneumonia एक जीवित चंड के रूप में किया bacterial vaccine से रोका जा सकता है जबकि सामाने कोई परभावी कारिक vaccine नहीं है जबकि आप जानते हो viral के लिए vaccine का रूप बनाया जा रहा है आप के पास यह भी गलत हुआ तो इसका मतलब आरे पास answer क्या आ गया कि pneumonia में NCRT में साप साप है pneumonia में वायू कोस जो होते हैं वो इस पे संगर्मी तवस्ताओं के रूप में जबकि common cold जो होता है वो especially nose और respiratory track के रूप में यहां पर पहचाना जा रहा है ना कि फैरपड़े के रूप में और आप जानते हो यह जैसे मालो oxygen की कमी होती है तो आपके nail अगेरा जो होते हैं वो नीले पड़ जाते हैं यह भी अपने आप में गुण होता है तो वो भी आपको character मालूम होना चाहिए यह भी आपका clear अब उसके बाद देखते हैं यह आपका food production वाले से देखते हैं कि M.O.T. के लिए सत्ते नहीं है M.O.T. मतलब आप अच्छी तरह समझ गयोंगे यह multi-ovulatory embryo transfer के रूप में जाना जाता है यह वाला part क्या गहना है which is the following is not true जब भी प्रशन में आएं तो उसको underline करें और फिर उसको देखें तो क्या है super ovulation is due to the admission of the estrol and LH यह यहीं पर ही गलत हो गया बाई super ovulation के लिए estriol और LH देते हैं जबकि आप अच्छी तरह जानते हैं FSH वाली structure जो आप देखते हैं follicle stimulating जो रेव देना है वो वहाँ NCRT में साप साप लिखा हुआ है आगे ज़्यादा जाने की जुरती नहीं रही है क्यों time based करें इसका मतलब यही इसमें गलत है incorrect पूछा है ना सही नहीं है तो यही सही नहीं है बाकी देखो इसमें एक अंडे के बजाएट 6-8 अंडे तो बिलकुल यह सही बात थी super ovulation मादा के करतीम वीरिये session में है अत्वा उप्युक्त सांट के संगम से बिलकुल सही बात है निशेचन में 8-32 कोसी काओं के ब्रौन को प्रत इमादा के रूप में सलिच किसा के रूप में किये जाता है तो यहां पर भी अपने हो मालुम चला कि super ovulation के लिए यहां पर main FSS का योगदान हुआ यहां पर यह गलत हो गया क्योंकि यहां पर यह है नहीं इसका मतलब यही अंसर चला गया जबकि यह सही है बिल्कुल यह वाला बिल्कुल सही हुआ यह वाला बिल्कुल सही हुआ इसने गलत पूछा इसलिए आपका अंसर यह चला गया तो इसका रूप देखते हैं आपको मालुम चला जैसे हमने ये पूरे प्रश्ण की हैं according to NCRT बिटा जो अगर मालो आपको गलती से नहीं आया हो कि बही सर मुझे दुबारा समझना पड़ेगा कोई तो उसमें आप दुबारा इस वीडियो को देखेंगे तो definite आपको बालूब चल जाएगा क्योंकि मैंने हिंट जरूर दिये हैं आप एक बार नहीं उसको दो तीन बार देखेंगे definite समझ में आ जाएगा genetics के जो आपके प्रशन दिये हुए हैं उनको भी आप अच्छी तरह बार-बार करके देखेंगे तो solo हो जाएगा और मुझे बिलकुल आसा है कि आपको इस समझ में आ गया होगा ओके थैंक यू